हलो गाइज माइसल दोक्टर कुल्दीब गर मैं आप सब का स्वागत करता हूं अकेडमी के इस यूटुब चैनल पर गाइज जैसे कि मैंने एक स्रीज चला रखी है केमेञान के ओंडिंग रखैमिकल भॉन्टिंग के आपको लेक्षा नमबर वान याक्षा नमबर टो मख़ते हुए। यहां पर आपको प्रोवाइड कर रहा हूं तो पहले एक छोटा सा इंटोड़क्शन माई सब्सक्राइब कुल्दीब गर्राइब एडूकेटर ओंडिस प्लैट्फॉर्म सिन्स फर्वरी कॉंटी-कॉंटी फ्रवरी केमिकल साइंस फार्म सीसर एंपियल एंट्यकिन मॉलिकुलर इंजिनिर फॉर्वर मैं इसके सब्सक्राइब क्लास में और इकोणिक विलास में आपने टुटी टोपिक किये खुब अराम से आप 150 प्लस मार्स आप लेकर करके आ सकते हों माईदिग स्टुडेंस लाए भी हमारे प्लैट्फों पर अभी में आपको पीछे रिजल्ट भी दिखाए हैं ओके तो अभी इस कड़ी में हम सबसे पहले हमारा जब टोपिक चला है वह बोन्डिंग टोपिक चला है यहाँ पर यूटूप पर भी हम यह सेशनस ले रहे है ं कि १ो tail ऑग के अजहिए लेक्शन नू questi को लेए हमने स्रिफ चीव से भी एकर रहे हां से कर लेते हैं अले सिंट्जर का सारा कम्प्लीट किया था क्यक्त सबस्दित निया इसामने लेक्श नमबर न पर हमने बताया था कि कैसे थर्मो डाइनामिक स्टेबल था कौन हमारा कायनेटिक ली स्टेबल था किसकों कायनेटिकली स्टेबल बहुते हैं कि से बात करें लिक्टर में तो मैंने आपको सिगमा और कैसे बनता है पायबंट कैसे किस एकसिस पर आपका कौन सा बॉन बनेगा यह सारी की सारी चीज़ें भीॉस तो ऑफर किसी का इस ट्रेंथ क्या है साइज नेचर इंक्लाइन नेचर डारेक्शिनल्टी के बेस पर हमने स्ट्रेंथ ली थी ओवर्लैपिंग की कौन सा जो ओर्बिटल होगा वो मजबूत बॉंड बनाएगा जिसकी स्ट्रेंथ जादा होगी उसके बाद हमने बाद किती कि लेक्षर नंबर तीन में हैब डाजे सब्सक्राइब निकालने का तरीका क्या था वह भी मैंने आप लोगों को बताया है उन्हीं दोनों मेथट से आपको यह सारे के सारे सोल्व करने हैं बहुत ही अच्छे एक्जामपल है एक्जाम में इससे बहार ही कोई एक्जामपल देखने को मिलता है मुस्टली एक्जामपल मैंने कवर कर रहा है एवन मैंने आपको सोट ट्रिक्स भी बताई है यहां पर वी जितने सिलीकेट्स होंगे जितने ओक्साइसिड होंगे एक दो ऑक्साइसिड को छोड़के बाटी जो पाए जाते मुस्टली सब्सक्राइब जाते हैं फिर हमने बात कि कुछ ऐसे भी का स्पिसीज आएंगे जिनमें और इलेक्ट्रोन होगा तो और इलेक्ट्रोन की स्पिसीज को भी हम आगे पढ़ेंगे कैसे उनका पता पता लगाया जाता है कि यह हाईडरिड और्विटल में है या नहीं है अगर हम बात करें तो हाब डाजेशन अभी जो हमारा मैं चल्ला है केमिकल बोलनी इस बैसिकली मैं मैं और दा मैं गृूप मैं गृूप या के लिए हम इसको मुष्ट्री पढ़ते हैं लेकि क्योंकि जब हमारा ट्रांजिशन अलिमेंट की यह जा जाते हैं तो अगर ट्रांजिशन मेंटल आ जाते हैं तो तब हमारे डी और वीटल भी हमारा पूरा रोल पर ले करता है तो उसके बेस पर पॉसिबल्टी बताए गई है अगर किसी का इस्टेरिक नंबर यहां पर दो आ गया तो उसका हाब डाजेशन की पॉसिबल्टी क्या क्या होगी उसका ह पीके तो यह ड्रैगोज में पाए जाते हैं क्लिए एकदम जहां पर एस और्बिटल पार्टिपेट नहीं ज़रता ड्रैगोज क्या होते हैं हम बिद्टी डिसकस लेटर तो जैसे चार नंबर है तो चार नंबर में क्या-क्या पोसिबरिटी होगी है अगर हमें पढ़ना स्रील लोग के लिए तो पीव लोग के लिए तो हमारा यही सफीचियंत है के लिए अलगे अगर हम बात करें 5 की तो 5 के लिए हम क्या हो सकता है sp3D हो सकता है । भी फूर भी हो सकता है च्छे के लिए हम बात करें तो SD5, SP3D2, P3D3 यह वो hybridization है जो compound के अंदर पाए गए और भी possibility में तो बन सकती है बट यह वो hybridization मैंने लिखे हैं जो किसी compound के अंदर पाए गए किसी molecule के अंदर पाए गए 7, 7, SP3D3, P3D4 यह hybridization आपके possible हो सकते है एट पर SP3D4, SP3D3F, P3D5 यह hybridization आपके possible है तो मैंने possible hybridization बच्चे ने पूछे थे मुझसे किसी ने तो मैंने उसकी भी एक list यहाँ पर लगा देती जैसे BF2 है तो BF2 का hybridization बड़ा easy है निकालना कि एक electron यहाँ से यहाँ excite हुआ, एक electron आपका यहाँ से यहाँ excite हुआ, क्योंकि यहाँ पर S orbital को participate करना बहुत जरूरी होता है, अगर आप चाहते कि strengthful overlapping हो, एक strengthful compound बने तो S orbital को जरूर पार्सिपेट किया जाता है, क्योंकि S orbital nearby nucleus होता है, nucleus के सबसे ज्यादे पास होता है S orbital, तो अब जब हम इस orbital को हम participate कराते है hybridization में, तो hybridization की component stability होती है, वो बुत higher होती है, तो हमने क्या किया कि एक electron को उठा करके, यहाँ से यह excitation का भी एक rule होता है, इस rule को हम अभी आप से discuss करने वाले हैं, just अभी next lecture में, पिक कहां पर compound excite होगा, कहां पर compound excite नहीं होगा, तो इसका क्या rule है, तो इस rule को भी हम आपके साथ में discuss करेंगे, कि इसका क्या rule होगा, अभी हम खिलाल माल जेते हैं, कि एक electron यहाँ से गया, यहाँ पर जा करके excite हुआ, तो यह दो unprade electron बने हैं, दो unprade electron बने हैं, एक S और एक P orbital, उसका अंतलब यह नहीं कि सारे के सारे P orbital hybrid होगे, तो जहां पर ही electron पाया जा रहा है, कि यह वो orbital आपके hybrid होगे, तो S और P, तो that hybridization is the S P hybridization, I hope you are getting my point, उसके बादा जैसे transition metal है, B O 2 पिलस है, तो खुश मेने example transition metal के भी डाल द plus 5 oxidation में हो गया, क्योंकि oxygen minus का 2 दिखाएगा, तो 2 oxygen है minus का 2 और plus का charge उसके already है, तो that is plus 5 oxidation, plus 5 oxidation का मतलब है, that is D 0, क्योंकि vanadium का जो होता है, D 3, 4S 2 होता है, और यह plus 5 oxidation में आ गया, तो यह D 0 हो गया, जब D 0 हो गया, तो अब देखो, 4S orbital भी आपका vacant हो गया, 4S orbital भी आपका vacant हो तो अब जब भी hybridization होता है, तो comparable energy की orbital में hybridization होता है, क्योंकि 2 लीगेंड आ रहे हैं तो दो लीगेंड़ों का दो ही ओर्विटल चाहिए तो एक और दूसरा और्विटल अब रही होर इन दोनों में क्या रहिए ऑक्सिजिन का लीगेंड आ यह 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 अपने लोन पर लोन पेoff दोनों को प्रोवाइड करा आ दिया है यह पी के साथ नहीं होगा क्योंकि पी 4S के साथ में कंपरेबल नहीं है 4S के बाद में जो कंपरेबल होता है वो 3D होता जैसे कि हम आप बाव प्रिंसिपल में पढ़ते हैं कि 4S के बाद में 3D आता है ऐसे ही BEF2 BEF2 तो आपने उपड़ी देखा SP होगा अब मालो सपोज F- आपका आने लगा तो यह तो BEF2 आपका होई गया था SP तो अब हमको इस F- को लाने के लिए एक और्बिटल की और नीड पड़ेगी तो हम इस वाले और्बिटल को भी hybridization में include करेंगे तो that hybridization is the SP2 के लिए रिख दम that hybridization का SP2 ऐसी CRO3, CRO3 क्या हो गया? CRO3, O-2, O-2, O-2 that is plus 6 बनाएगा तो plus 6 होगा तो CR plus 6 oxidation state में होगा तब ही 3 oxygen होपन लेगा तो that is आपन लेगा तो D0 अब D0 में क्या होगा? कि 3 ligand आ रहे हैं तो 3 orbital चाहिए है तो अभी तो अब हमने बताया आपको कि 4S किसके साथ में hybrid करेगा? 3D के साथ में hybrid करेगा ना कि 4P के साथ में 3D के साथ में करेगा तो एक S का orbital यह की यह की उज़ोगा और 2D की orbital युज़ोगा that hybridization is the HD2 hybridization आपके यवार कॉशना आप बिच ओव दा पूछा, according to our principle, 4s और 3d खाली है, तो 4s को अंदर रखा जाता है, 3d को बहार रखा जाता है, ठीक है, 4s को अंदर, जब अगर दोनों खाली है, तो 4s को पहले अंदर रखा जाएगा, 3d को बहार रखा जाएगा, लेकिन जब इलेक्ट्रोन भर जाते हैं, तो 3d को हम बहार अगर हम निखना हो, तो CR का configuration का correct way क्या है, तो बहुत से बच्चे कहेंगे, यह होगा कि 4s की energy कम होती है, तो इसलिए यह होगा, तो भी मैंने आपको तीशे discuss किया, जब इलेक्ट्रोन भर जाता है, तो 3d अंदर की तरफ रहता है, 4s आपका बहार की तरफ रहता है, तो that correct way that one, जब इलेक्ट्रोन नहीं रहता है, तो 4s अंदर रहता है, 3d बहार रहता है, कमनो 4 का configuration भी आप निकाल सकते हो, like कमनो 4 या के 2, CR2, 7, तो कमनो 4 के यहाँ पर देख लेते हैं, के पिलस M, के पिलस, सोरी मारकर नहीं चलना है अपकर, के पिलस M, NO4 माइनस, तो के पिलस M, NO का उपर ही चला गया, इट मीज माइनस के 7 चार्ज होंगे, जिसको M, N ने सैटिस्फाई किया होगा, तो M, N ने कब सैटिस्फाई किया होगा, जब M, N पिलस 7 में रहा होगा, तो M, N इसदा पिलस 7, इट मीज बहार दिजी रहता है, 3d, 5, 4s, 2, और 7 के साथ, इलेक्ट्रो यहां पर इसको मैसे कर देंगे, क्योंकि D2 तो आपने पढ़ाई है, SD2, तो एक एलेक्ट्रोन और आ जाएगा, यहां पर, that is called SD3, क्लियर रेखदा, हाँ, PCL5, very good, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप सब लोग, ऐसे करते हो, PCL5 से ट्राइगोनल बाइप्रामिडल, अब यह तो बढ़ने के लिए, कुछ तियोरी हमको पढ़नी पढ़ेगी यह बिल्कुल पढ़नी पढ़ेगी, कुछ थियोरी हमको पढ़नी पढ़ेगी, वो थियोरी क्या है, इधर हम पढ़ेंगे penetration effect, shielding effect और contraction effect, जब आप यह तीन चीजों को समझोगे, तब आप समझ पाओगे बहुत सारे questions के answer, like pcl5 बनता है, ncl5 नी बनता, pi5 नी बनता, ph5 नी बनता, तो इन सब चीजों को पढ़ना, यह penetration effect पढ़ना क्यों जरूर है, यह भी समझो, जब कभी energy level का समंदर मंथन हुआ था, मतलब जब कभी उनका बटवारा हुआ था, तो n के basis पर हुआ था, जिसका n है energy level है, जो आप principle quantum number बोलते हो, उसका एक level होगा, दूसरे वाले का दूसरा होगा, तो यह theory यह कहती है, कि जब दूसरे वाले का बटवारा होगा, तो 2S और 2P को यह की level पर रखा गया होगा, जहां पर 2S होगा, वहीं पर 2P होगा, लेकिन जब अब अब बटवारा किस पर हो energy कम होती है, then 3P की होती है, then 3D की होती है, यह आपने बहुत अच्छे से पढ़ा, तो यह बटवारा किस बेस पर हो गया, जब सब को NK बेस पर डिवाइड किया गया था, तो बेटा जी एक चीजाज तक आपको, मैं आपको बता दू, जैसे hydrogen molecule होता है, तो आप बाव प्रि energy label के orbital की energy को define करने को बोले, तो hydrogen orbital जो one electron system होता है, तो उसके लिए energy label यह ही होता है, साइन उल्टा बनाना था मेरे को, यह सब से कम, then 2s is equal to 2p, then 3s is equal to 3p, is equal to 3d, अगर किसी और के लिए one से ज़्यादा electron system के लिए हम बात करेंगे, जैसे helium के लिए बात करेंगे, तो अब यह भी change हो जाएगे, अब यहां पर आप बाव principle वाली बात आ जाएगी, अब यह वाली बात आ जाएगी, यह भी आपस में थार्ड लेबल जो होगा, वो भी separate हो जाएगा, जो second level होगा, वो भी separate हो जाएगा, मैं बतारों कोई सब जो आप बहु प्रिंसिपल नहीं लिखा साथ नहीं, मैंने just label को separate करके दिखाए, यहां पर 4s आएगा वज से, तो यहां पर helium के third energy level की orbital के energy को डिफाइन करना, third energy level की energy को डिफाइन करना, that is 3s, 3p, and the 3d, जबकि इसके third energy level की energy को डिफाइन करेंगे, that is 3s is equal to 3p is equal to 3p, तो यह दोनों चीज़ यहां पर अलग-अलग हो गई है, हलाकि helium का जो third energy level आएगा, वो 2p आएगा, यह भी ध्यान लखना है, वो उन्होंने n के base पर में define कर दिया, क्योंकि इसका तो पहला energy level, दूसरा energy level, तीसरा energy level, इसका पहला energy level, दूसरा energy level, तीसरा energy level, तो आप यहां पर answer पर कर सकते हो 2p, क्योंकि questions थोड़ा सा different तरीके से पुछा हुआ है, तो ठीक है, helium के third energy level, तो third energy level का मतलब, वो n की value के base पनी पुछा हुआ, तो इसका best answer यहां पर 2p हो जाएगा, कि orbital की energy को define करो, थर्ड energy level की orbital energy, helium के 2p होगी, क्योंकि यहां पर क्या है, 2 electron system है यह वाला, और उपर वाला system क्या है, 1 electron system है, that is 1 electron system, that is 2 electron system, 1 electron, अब हमारे दिमाग में आता है, कि जब 2 की बात हो रही है, तो उसी में s होना चाहिए, उसी में p होना चाहिए, जब एस ऑर्विटल की कोई डार्यक्स नहीं है और जब इल्यक्ट्रों गया तो हर डार्यक्शन में इक्वली गया तो नुकुलियस भी हर डार्यक्शन में एक्वली फोर्स लगाएगा जबकि पी और्विटल की सेप ऐसी नहीं थी, पी और्विटल का जो सेड़िड एरिया था, इसमें आपके इलेक्ट्रोन की पाए जाने की संभा बना है, तो अब जो निकलियस का जो फोर्स लगेगा, वो इस एरिया में ज्यादा लगेगा, जबकि अगर इसको स्पैरिकल करत यह 2s और्विटल स्रिंग हो गया, जो आप देख रहे होगी, जब 2s और्विटल में एलेक्ट्रोन आएगा, तो निकलियस के फोर्स से वो भी स्रिंग हो जाएगा, यह भी स्रिंग हो गया, चलो रिपरजेंटिटेंट वाई रेड डोटिट, वाई यह यह यहाँ से यहां करते हैं, देखो इसका रीजन पहले यह था, अब इसका रीजन यह हो गया, इसका रीजन पहले यह था, इसका रीजन यह हो गया, बिफोर इलेक्ट्रोन जो रीजन 1s का था, आफ्टर इलेक्ट्रोन वो 2s के अंदर आ गया, आफ्टर इलेक्ट्रोन वो 2s के अंदर आ गया 2S penetrate कर गया 1S के अंदर, यही रीजन है, penetration effect कम से कम poly orbital पे लगता है, poly electron पे लगता है, कभी भी single electron पे नहीं लगता है, मतलब अगर किसी भी compound में एक electron है और एक orbital होगा, तो वहाँ पर penetration effect नहीं लगेगा, इसलिए question चोधे के case में, हमें penetration effect नहीं लगता था, जबकि जो अगला question था, उसमें penetration effect लग रहा था, अब यही चीज़ sliding बन जाती है, किसी चीज़ का side छोटा हो गया, अब electron density उसके बढ़ ग लाइगा, जर एक्दम तो वही चीज़ है, जर लाइग यहां पर समझाए गई है, कि before electron तो 2s और 2p यह थे,ot और जब electron आ गया, तो 2s अंदर की तरफ चला गया, 2p, और यहां से अंदर की तरफ आ रहा है कि आपका शूटा होने से आपकी क्या when बढ़ जाती है इलेक्टोन डेंसिटी बढ़ जाए जब 2s का इस पे इलेक्टोन डेंसिटी अब होने को तो पी और विटल भी आना चाहरा था सिंपल की बात है 2S अंदर गया तो पीवी चाहिए कि पीवी अंदर है बद 2S और विटल सेल्डिंग एफेक्ट के जिसे 2P को अंदर आने की जगा बहार रखेंगा है क्योंकि अब उस पे रिपल्सिव फोर्ट बढ़ गया पहले यहां से यहां आगया अब वह क्या कर रहा है वह उसको माले हैं पर 2S और 2P थे यह बिचारे दोनों यहां बैठे हुए थे यह तो अंदर चला गया अंदर जाने का यह भी अंदर आना चाहिए लेक्ट्रों डेंसिटी इतनी बढ़ गी कि अब इसको इलेक्ट्रों के जैसे बहार रिपैल कर रहा है तो इनके बीच का ग सेम चीज यहां भी समझाए गई है कि पहले यह दोनों एक साथ थे जब यह इंदर की तरफ आया तो यह इलेक्ट्रों इसके पास आ गया जिसकी वज़े से इलेक्ट्रों इक रिपल्शन हुआ इलेक्ट्रों के रिपल्शन के जो साइज पहले इसका था अब इसको अपने स आतर हो इसमें उक्तर होगा तो इसमें नाइन और्वीटल होगे और सेमचेजह है है कि वह हाव मैंनी नमबर ओव डी जनरेट ओर्बिटल ओधार एनरजी लेबल एच माइनस और एच्छी पिला देको भाई याटोजन की बात नहीं है एच्छी पिलस का मतलब वन एलेक्ट्रोन सिस्टम तो वन एलेक्ट्रोन सिस्टम का क्या हो गया 1s is less than 2s is equal to 2p is less than 3s is equal to 3p is equal to 3p third energy level helium के लिए ये हो जाएगा इसमें number of orbital आपके कितने आजाएगे helium के 9 आजाएगे 9 का option आपको ये दे रखता है H e minus हाँ H e minus that is the 2 electron system 2 electron system के लिए हो जाएगा 1s is less than 2s than 2p तो 2p आएगा 1st second second third energy level third energy level में 3 orbital आजाएगा that is the answer बहुत अच्छा questions है आप इस questions को जरूर देखे एक बार ठीक है हाँ अब बात आती है कारवन का कारवन के 2s और 2p के बीच में energy gap कम होता है तो कुछ चीज होती है excitation ये अपका फिरी अब जब चाहो जब खूद के उसके घर चलेगा permission लेनी नहीं पड़ेगी नीचे डोर पजा करके कि यार हमें तुमारे घर आना है जब मन करा खूद के चलेगे परोसी की छत पे तो सेम चीज है यहां पर that is free excitation जब energy gap बहुत जादे कम होता है तो s orbital को involve करने के लिए free excitation होता है हमें कोई भी उतको promote नहीं करना पड़ता है electron को अलग से force excitation नहीं करना पड़ता है तो इसको हम बोलता है excitation को free excitation अभी हमने पर पहले penetration theory पड़ी then हमने shading theory पड़ी अब हम आप फिर क्या पढ़ रहे है इसकी अभी होता है फिरी को पड़ते हैं तो रूम टेमपरेचर पर यह जो एक्साइटेशन होते हैं यह आपके क्या होते हैं अब एक होता forcefully excitation जैसे कि आप फोस्फोरस का case आगया आप फोस्फोरस का case में यह 3S यह 3 PA यह 3D है अब electron को तो यहां से यहां एक्साइट कराना पड़ा बताओ बीच में मतलब एक घर बीच में आ रहा है अब तुम कोई शक्तिवान तो हो नहीं कि बीच में घर आ रहा आ पूद के एक दम चले जाओ और पॉटीवेशन कुछ ना घर अपको पूद करेंगा कि आपूस में को उड़के आप तीसरे में में सीधा डारट होजा है इलेक्ट और अब ऐसको क्या मोटीवेशन मिलता है एक आदमी बैचार अब हसरा है कूद रहा है नुकलिस के पास बैठ के उसके दोनों इक्तरन आ तो अब इसको क्या मोटिवेशन ऐसा देना पड़ेगा अभी कुछ तो फोर्स लगाना पड़ेगा तो इसको हम कहते हैं कि ऐसे पी में अगर कोई को चिजवेशन होता है तो उसको फोर्स यह रहते हैं इन में कुछ चीजशन होती है उंक कंडिशन को फोलो करेंगे तो पहली कंडिशन क्या है सेम सेल में सेम सेल रूप पोर एक्साइटेशन चाहे खिरी हो चाहे पोर्स हो देर मुस्ट भी यह वेकेंट टोर्बिटल होना चाहिए कि आप यहां से ओठके गए यहां पर बैठ के तो है वह एक्साइट करवा देगा अपने एलेक्ट्रॉन एन की हिम्मत नहीं कि वह दे दे क्योंकि एन के पास में सेम सेल बेक्टेंड और्बिल खाली नहीं है आप क्या हो जब किने इस थी कैसे बनता था एस सीम्पल एस और पिक की मिक्सिंग होती है वहाँ पर कोई भी एकशाइटेशन नहीं होता है लिए तो अपनी इसलिए कभी भी आपको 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 न इन Аन्जफाइब न फाइब एकसी ल फाइब कभी नी मिलेगा कि मैकसमां तीन बॉन्ड ही बना सकता है nitrogen यही रीजन है कि NCl5 का ना मिलना जबकि इसकी नीचे वाली फैमिली PCl5 का मिलना possible होता है जो पी के पास में उसी सेम एनरजी लेबल में 3D orbital खाली होता है excitation की must condition of back end orbital इसी भी excitation हम करते हैं उसको उसके compound में sulfur के compound में क्योंकि वहापकर उसको D orbital मिल जाता है ठीक है यही रीजन है कि XE के complex भी क्यों बनते हैं XE में octate होने के बाद भी back end orbital होते हैं इसलिए Gnone के भी compound आपको पाए जाते हैं वहाभी हम excitation करा देते हैं NS3 में excitation नहीं होता सिर्फ mixing होती है यह बात हम कर चुके हैं जहां electron को excitation हो orbital में उनकी energy low होनी चाहिए ठीक है अब इतनी आसानी से low energy होती नहीं है अब यह term introduce होता है यहाँ पर charge contraction हालेकि जो atom contraction होता हूँ जो टाइप का होता है एक periodic contraction चार्ज contraction ठीक है प्रियोडिक नाइट्रोजन और ऑक्सिजन फ्लोरीन के हम बात करते हैं तो एक ही पीजेड में तूस और टूपी के बीच के बढ़ता चला जाता है ठीक है जैसे कि मोट भी पढ़ता है तो एसो टूपी के बीच के बढ़ता चली यही रही जाने कि फ्लोरीन के केस में हम एकसाइट नहीं करभा पाते हैं और ऑक्सिजन पर तो हमारा खाली भी नहीं है अब पोजेटिव चार्ज की वज़े से आप देखो हुआ कि यह कोई स्पीसी थी एकस स्पीसी थी डाइग्राम कर समझ देख करते हैं इसको यह कोई स्पीसी थी कोई एक मैटल था इसका थिरी पी यह था थिरी दिये था इस एकम के साथ में आपने कोई लेक्ट्रो इसको अपनी तरफ कीचेगा तो इसने थी एस को यहां से खीचना शुरू गिया एकदम तो थी एस आपका थो लेकिन जो थी एस और लेडी बहुत पहले अंदर आया हुआ तो यह इतना अंदर नहीं आएगा थी थोड़ा जादे अंदर आएगा अब 3D सब शादे डिफ्य सब्सक्राइब करते हैं एक हजा एक हम पॉजेटिव चार जाता है तो इस और विटल तो जादे शिंक होता है कि और श्रींख हुए बैटा यादम कपहले सी पर भराह तो आपके न खाना किलावे भूकआ पूंता पहले बाहर बेज भी आगया पैनेटरेशन शेटलिक फिर्सक्राइब उस पर चैसी चार्ज आई तो अब पी और्विटल भी अंदर जाता है एस-विटल तो बहुत नाम-मात्र के लिए अंदर आता है पी और्विटल थोड़ा जाद दोगा सबसे जाद़ डी-ओर्विटल अमें जाता इस चार्ज क्यां की वगले से यहीं चीज़ यहां पर लिखा है इसी की वज़े से अब क्या होता है कि हम हमारा क्या compound बनता है कि ये electron जब ये अंदर आ जाता है तो अब ये electron है ट्रांसफर हो जाता है और पांच orbital हमारे खाली मिल जाते है तो यहां पर PF5 बन जाता है या CL5 बन जाता है अब लेकि यह charge अच्छा अच्छा हमाहीं यह काई है कि coat है या की यह करना पाता है तो हमें देखने को भीएपड बन प देखने को मिलते हैं या तो चापने से इस को संजंगा हो सबसे पहले वाले रिजन की वज़े से बी आर-3 एकजिस्ट करता है जैसे वह यह वाली चीछ सबसे पहला रिजन दिया हमने बी आर-3 एकजिस्ट करता है क्यों हाइली एक्टर निगेटिव न चुटबाएए इस पर बनेता जब की इस पर पोजिटिव नहीं बन पाएक य आपए सेवन करें गया कि लिए तो भी रुख जया कि लिए एक दम जो हएर वेलेंसी में अग्जिस्ट करें और जो लोवर वैलेंसी में ग्जिस्ट करेंगा और जो जरूरी निकी हाई है तो आपने लेक्टर नमर फॉर को बहुत अच्छे से समझा बहुत अच्छे से इसको ब्रीफ में लेकर के आए तो हम चलते हैं लेक्टर नमर फाइब की पर लेक्टर नमर फाइब हमने यहां अपहों सीज़टा पर पर लोट होता हिए तो जितना सेहीड होता जाएगा उतना इसका ग्याप आपके हां बढ़ता जाएगा तो 2S और 2P का गैप आपके ये हो गया, 2S 2P का गैप ये हो गया, तो इसी को हम भोलते हैं अपना periodic contraction, तो ये MOT का आपके बच्छे से हमने पढ़ा हुआ, भी MOT में पढ़ते हैं, कि N2 को 2PZ को रखते हैं, 2PX को 2PY को लोवर एनरजी पर रखते हैं, जहां पर आप C2 का भी bond निकालता है और जब MOT O2 का बनाते हैं तो 2PZ को लोवर एनरजी पर रखते हैं 2PX को हायर निवर दिस इस ड्यू टू तब पिजोडिक कॉंट्रक्शन का है ठीक है जब हम PNP डेल की बात कर रहे हैं तो चार्ज कॉंट्रक्शन को तो वहाँ पर इलेक्ट्रोन कॉंस्टेंट लेकिन जब हम कारवन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में परियोडिक कॉंट्रक्शन की बात करते हैं तो इलेक्ट्रोन का काउंट बढ़ता जा रहा है तूपी आउट और बढ़ने की वज़े से यह इलेक्ट्रोन भी रिपेल करने शुरू कर देते हैं 2S के लेक्ट्रोन को बढ़े अंदर यह इंदर लेकिन होता क्या है कि यह से जादे कर देता है अंदर जाकर और से यह इंटलेक्ट्रोन के बढ़े गाए था जिसके लिए से 2S के बीच बढ़ता चला जाता है तो इसी जो मैंना आपको भी ही आपको पर बताईए है शुरू कि प्रेयोडिक कॉं यह वाला लोन के डोनेट नहीं होता यह अभी हमने थियोरी के बेस्ट पढ़ लिए है अलाकि इसको में और भी बहुत अच्छे से समझेंगे कि भी क्या होता है कहां से लेक्ट हों तो यह हम बोल सकते हैं कि बोडर लाइन होती है कि यहां से यहां तक करा सकते हो किसी भी है तो वहां से यह निकल करके आ रहा है यह कंपॉंड जो है कि जिसके पास तो डी ओर्बिटल वेक्ट नहीं है इसलिए यह अजिस नहीं करेंगे इसलिए भी अजिस नहीं करेंगे यह ठीक है वाई पी एच फाइव दू नोट अजिस्ट पीएच फाइव अच्छा खासा ऐस श्रिंक नहीं होते हैं वी केना डिफाइट बाई सिक्स क्यों नहीं बनता ऐस तो यह यह तो है बट कॉंट्रक्शन के लिए फोर्ट नहीं लगा पार है इतना पैसा नहीं दे पार है कि भी यह काम को रहो फोर्स मिलना ही रहा है मोटिवेशन है नहीं वैसे सब्सक्राइब नहीं हो रहा है इसलिए यह आपका नहीं बन रहा है इसलिए आपका नहीं बन रहा है बिल्कुल XC F के साथ ही आपने mostly compound देखे होंगे तो XC तभी compound बनाता है Stability of any compound also depend on the bond angle यह एस करेक्टर तो बहुत सरे compound भी जो stability depend होती है वो आपकी bond angle और S करेक्टर पर भी होती है यह point SP mixing के लिए पढ़ रहे है यह point हम किसके लिए पटने है वीटा SP mixing के लिए कि SP mixing का मतलब क्या है कि मालों कोई bond है इसमें कितना S percentage करेक्टर है इसमें कितना P percentage करेक्टर है तो यह चीज़ भी define करती है compound की stability को, compound के angle को, compound के bond order को, यह सारी चीज़ हाँ पर define करती है कि SP mixing कितनी है कितनी है जहाँ S and P orbital mix होंगे वहाँ भी stability की बात करेगी कौन सा compound stable होगा, कौन सा नहीं हमारा question आता है कि compound क्यों बनता है, क्यों अपना electron configuration पूरा करने के लिए, S का orbital एक छोड़े बच्चे की तरह होता है, मतलब बिल्कुल एकदम nucleus के पास होता है, जो छोड़ा बच्चा माता जी के सीगे से एकदम लगा रहता है, तो वही एकदम S orbital होता है, बिल्कुल एकदम nucleus बिल्कुल इसाओ बच्चा, इस दिमाग का नाम है direction, मैंने का ना, इस दिमाग का नाम क्या है direction, मा छोटे बच्चे को अपने पास रखती है, तो बड़े बच्चे को लगता है कि उसे मा का प्यार चुन गया, तो S चीज है, एक के पास में direction है, इस के पास में p orbital के पास में direction है और S orbital के पास में माँ है तो इन दोनों के combination के लिए S orbital चाहता है कि मेरे अंदर दिमाग आए P orbital चाहता है मुझे माँ का प्यार मिले ऐसा इसलिए क्योंकि अगर CH4 बनेगा बिना रही है तो एक CH S orbital के पास रहे बागी के तीन एस्पी और दूसरी कहाने का में यह तैन के पास नहीं के उसके पास में nuclear का force नहीं है clear एकदम इतनी बात हम बोल सकते हैं तो ये तीनो एच रिपैल करेंगे तो जो तीनो एच होंगे क्योंगे 90 डिग्री पा जाएंगे ये तीनो एच 90 डिग्री पर होने के लिए से रिपैल करेंगे हाला कि ये विपैल नहीं करेगा लेकिन इसके पास में कोई direction नहीं होगी directionality भी जरूरी होती है clear एकदम तो एस ये अपने इस repulsion को दूर करने के लिए ये कहेंगे कि तुम अपना S करेक्टर हमको दो हम तुमें अपना P करेक्टर देते हैं तुम हमें कून दो हम तुमें आजादी देंगे वह वाली concept यहां पर आगया कि तुम हमें S करेक्टर दो हम तुमें P करेक्टर देंगे और S करेक्टर आने के ज़िए से ये bone angle बढ़ जाएगा bone angle जो 3H के बीच में जैसे कि मैं आपको यहां पर देड़ी के इनगे खाली जगह बिलेंगे लिखने के लिए कि यहां पर जैसे हम carbon की बात करें तो CH4 की बात करते हैं तो CH4 में यह carbon का 2S orbital होता है यह 2P होता है चलो electron excite ओपर के यहां चलागे यह electron excite ओपर के यहां चलागे यह 1H के साथ में 2S 1H 2S 1H 2P तो यह क्या होगा highly overlapping होगी इनकी overlapping अच्छी होगी इसकी overlapping कम होगी बट अगर clear 2P और 1H की overlapping अच्छी होगी हमने आपको overlapping में पढ़ाया लेकिन इन 3 bond के बीच में जो इनके orbitals का वह था और 3 orbital में 90 degree का एंगल पाया जाता bond बन रहा है इसकी कोई direction कहीं नहीं पता होगा लेकिन इतना पता है इन 3H में 90 degree का bond होगा तो जब इन 3H में 90 degree का bond होगा तो यह 90 degree पे इक दूसरे को repel करेंगे कि जब यह इक दूसरे को repel करेंगे जब यह दूसरे को repel करेंगे तो यह कहिए इस से कि तुम हमें अठना स करेक्टर दे दो हमएं अपना स्कुर्टर के तुम तुम्हें अब फी करें देते हैं तुमारे अंदर डारेक्षन आएगी और हमारे आदर बॉंड वंड वंड सब्सक्राइब While सब्सक्राइब इЭтоरेल आपको इस त्रे सब्सक्राइब の जो करता है कन पाउंड वह करता है डियूटु हाइवình ही इस के हैं इसेबल होता है जब सबस्क्राइब तो दो लोग बड़े होने की उजए से इस्टकली जब होता है तो बिदार निक्स हो जाता है तो यह बी पोजिटिव फेस के साथ हुआ होगा वह पोजिटिव फेस वाला यह बड़ा हो गया तो जब यह दो बड़े हो गया तो इनके बीच में अब रिपल्चन बढ़ जाए रिपल्चन बढ़ जाएक तो इन यह चाहिए थोड़ा दूर जाओ तो यह ठीख है अब राओच्ट अब करने के बाद में रिदिस्टिवृशन नहीं हो गई बेढ़ एक तो एक सो नो डिगरी के आसपास बहा करके इस्टिवल होता है पहले में पहले इन इन compound का hybridization पढ़ रहे हैं जैसे कि हमने H2O का hybridization पढ़ा कि भी H2O का hybridization होता वो SP3 होता जगो अब निकाल के भी दिखा लिए आपको H2O का hybridization क्या होता है H2O अगर इस central atom की बात करेंगे that is SP3 hybridization Are you getting my point or not? H2O का hybridization SP3 hybridization यह ठीक है आप किसीने question कर दिया कि भाई सब यह तो ठीक है तो total एक आपका combined आ गया हमें तो इस bond में बताओ इस bond में कितने percent S है कितने percent P है क्या इस bond के अंदर भी 25 percent S और 75 percent P है तभी तो SP3 बनेगा या इस lone pair के अंदर बताओ कितने percent S है कितने percent P है तो अगर देखा जाए तो lone pair का bond pair का कहीं ना कहीं hybridization ना अंतर आएगा अगर वो ideal नहीं है तो अभी ideal की भी बात करेंगे क्या होता ideal क्यों कहीं ना कि non-ideal होगा hybridization तो उसके orbitals में उसके जो lone pair होंगे और जो bond pair होंगे उनमें hybridization का percentage अलग-अलग होगा SP3 तो अब total bond देते हो तो हम यहां पर lone pair का और bond pair का भी hybridization निकालेंगे उसी को हम कहते है percentage S करेक्टर percentage P करेक्टर ठीक है तो हाला कि S और P percentage स्टेज करेक्टर मिलके total 100% होना यह बात ही बॉन तो पूरा बना हुआ है तो अगर किसी भी बॉन में बात करेंगे तो दोनों मिला करके 100% होंगे अगर यह घटेगा तो यह बड़ेगा यह बड़ेगा तो यह घटेगा सिंपल जी बात है तो यहां पर सिंपल आप एक फोर्मूला में आपको बताता हूं आपको ज्यादे चक्रमेंट पूरा है सिंपल percentage S करेक्टर आप निकालो डैक्ट percentage S करेक्टर का यह फोर्मूला होता है percentage S करेक्टर कोस θẹ Crystal उस्पा टंच dit कि अन्या उस्पा Sakya होता कि अन्यापा निकाल खेकतुरoup हैm कितना बड़ेंगल है जिनके बीच का आप निकालो डोका यह फोर्मूला के यहां से निकल के आज़ाए तो percentage P के लिए 100 minus S कर दो तो आपका यह P करेक्टर निकल किया जाएगा सिर्फ आपको यह formula आपको रखन रखना है बाकी और कुछ नहीं जैसे कि हम नहीं यहाँ पर आपसे question पूछा question number 17 को आप ध्यान दो what is the actual hybridization of the OH bond in the H2 यह question आपसे पूछा गया जो SP3 hybridization है वो theoretical hybridization है ठीक है वो एक central metal hybridization theoretical तो हैं ही सारे hybridization वो भी एक central hybridization तो यह भी theoretical है बड़ जो actual hybridization है मतलब actual का मतलब है यहाँ पर bond का जो hybridization है that is called SP4 अगर bond का hybridization आपसे पूछ लिए तो bond का hybridization आएगा SP4 के लिए रेक्दम वो कैसे अब एश्टो का bond अंगल होता लगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवण नोट 4 5 minute तो 104 degree 5 minute is equal to तो कितना हो गया minus i upon आप आप आले कि इसको percentage s character से भी निकाल सकते हो आप यहाँ पर वह वाला percentage s character आएगा तो percentage p character मिल जाएगा तो इस वाले फॉर्मुले से percentage s character आपका 20% आएगा आप यह भी ना लगाओ तो आप यह भी लगा सकते हो तो हलक आसा बच्चा confused हो जाता है तो आप simple उसी formula से निकालो 20% आपका s character आया तो उस पी माइनस कर दो तो असी माइनस अब आप simple आपका mathematics बहुत अच्छा है कि आपका 20% आपका s character आया उस formula से और आपका 80% p character आया तो 20 को 80 को 20 से divide कर दो integer 4 हो गया it means 4 pk orbital के बराबर एक s का orbital है इसको लगम sp4 clear रखदां तो sp4 आना चाहिए इसके जो bond का hybridization होता है ऐसे हम lion pair का hybridization निकाल तकते हैं तो uses of angle तो इससे हमें यह पता लगता है कि कौन सी hybridization ideal अब ideal hybridization की बात करते हैं कि ideal hybridization क्या होती है ideal hybridization वह जो central atom का hybridization आया भल्लो कोई central atom का hybridization है वही उसके loan pair या जो भी उसमें bond pair है उनका hybridization हो हाला कि जो आपके ideal hybridization होता है उनका होता ही नहीं है तो central atom का hybridization होता है वही उसके bond का hybridization होता है उसको ideal hybridization कहता है वही उसके bond का hybridization आजाए उसमें loan pair हो गाही नहीं टो प멋ण पैर के संट कुछ पर नु के सब सिभी हो फिद का जा liberté इस के लिए क्या क्या संब होती है इस काम के लिए काम के लिए दो कंडीशन होती है एक तो सेंटल एंटम पे कोई लोण पियर ना बाचा हो और उसके जो साइट एकम हो यो सबके सब सेम हों अगर यह condition बनती है तो इसी को हम ideal hybridization कहते हैं जैसे like CH4 कोई loan pair नहीं है that is CH4 CCL4 कोई loan pair नहीं है that is ideal hybridization side atom सारे के सारे सेम है और central atom पर कोई loan pair नहीं है के लिए एक तब BF3 ठीक है हाँ अगर आपने CSCL3 ले लिया होने को तो यह भी टेटराइड अलगा इसमें परसेंटेज करेक्टर रहा होगा उसको परसेंटेज पी करेक्टर रहा होगा और यहां पर यह फर्क आता है hybridization दोनों का सेम आएगा आप्डेशन CSCL3 का भी SP3 आएगा CSCL4 का भी SP3 आगा लेकिन मोंड का hybridization डिफरेंट होगा तो इसको आइडियल हविदेशन भी पर लेंगे क्लियर एकदम आई यहां पर क्या आगया यह सारे के सारे पॉंट आपको दिये हुए यह पॉंट आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो आप जैसे कोई 107 दे रखा तो आप परसंटेज आपके पास मिल गया तो इसको 100 मैंस कर दो परसंटेज पी करेक्टर आ जाएगा इन दोनों का निकालना के इक इतने पी की वेल्यू तो सतेत्ता दसमलब चार को 20.6 डिवाइड को पी की वेल्यू आ जाएगी एस की वेल्यू को वन माल लो तो यह आपका आपरसंट आ जाएगा चाहल जितना हम स्ट्रेग्लेंट थोतना ऐस करेक्टर इनॉल्व हो गार फॉर एक्जम्ड ऐ 150 पे बिल्कूल भी स्ट्रेग्लियू तो 25 धी हो गया तो यह 75% हो गया अगया enc nicht अगर देखा जैसे-जैसे एंस क्रेक्टर रहूं सुन करेक्टर कम अब इंगल तुमयारा यह को बना रखा, समुन्द में बना रखा है कि लियर एकदम तो इन सब चीजों को ही ध्यान में रखके सारी आपको पढ़ाईए अब यहां इसे पूछा हुआ कि सब दिमार तो यह बिल्कुल नीचे का हईड्राइड हो गया यह बिल्कुल एक नोन आइडियल हो गया एक्टो के पास में कोई लोन पेर नहीं होना चाहिए और देखो हमने बहुत ही अच्छे तरीके से लेक्चन नमर चार और लेक्चन नमर पांच को क्वूच्ख यहां पर किया है आप बढ़ते हैं लेक्ट नुमर पहरें लेक्ट नुमर 6 की तरफ लेक्ट नुमर 6 में हम वही चीज कोष्ट टीटा जो मुने आपको पीचे फॉर्मुला बताया पर्सेंटेज एस करेक्टर वही फॉर्मुला है अप जैसे यहाँ पर भी एक कोष्टन यहाँ से पूछ लिया है इसको भी मैं आपको कवर कराता हूं बहुत तेजी से तो आपको आई होप के आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा हुगा तो यही चीज आपसे पूछ सक यह ज trif P вой two 딱 गया पॉच्छ रहा है इस वाले बॉन्ड में कितने पर्सेंट एस करेक्टर है कितने पर्सेंट करेक्टर है अब जिल्bern मभी त्वन्टी पर्सेंट करेक्टर हैं थुल्टी पर्सेंट एसक्रक्टर एकष्टर वां और एकसका देटाना थिका ही लिया चलो में हमて थीक करना पड़ेगा तो इसको देखते कैसे तो 20 परसेंट ये 20 परसेंट hing 5 इस क्रेक्टर बचले तो 60 परशा में 20 परसेंट यें 30 परसेंट यहां 30 परसेंट यहां पी का करेक्टर निकालने के लिए इसको डिवाइड कर दो तीज दुनी साथ बच्छे सो 2.33 तो हम बोल सकते हैं कि लोन पिर का जो है वह एस पी 2.33 है कि इसका sp4 आया था आपको ध्यान हो तो sp4 क्या स्पास आया और दोनों को कमबाइन करके जो आपका हवड़ेशन आता है वह आता आपका sp3 यहां पर इन्होंने एक नई प्रोब्लम दे दिया है वह कह रहा है कि परसंटेज और गर्वड्स का यहां पर दोनों को मैंने जैड मान करके बताया था टाभ यहां पर उसने दी जो टैरहा हूं इस वह प्रोब्लम मैंने लोगों को दे रहा हूं कि जो प्रोब्लम अन पैbek है बने इसके percentage S और इसके percentage S का जो ratio है वो 3 है एक्स जैड अपॉन इतना ratio 3 है तो आपको find करना है xy ratio percentage xy ratio ठीक है हम पर जो बाई है xy ratio percentage xz ratio percentage p loan pair में परसेट है तो यह questions है आप लोगों के लिए बिल्कुल जैसा मैंने आपको बताया है बिल्कुल उसी तरीके से पढ़ना है आपको आप जैसे कि यहां पर हमने आपको बता दिया कि इन दोनों bond में मिला करके percentage S करेक्टर कितना आ जाए आपको सोचे इन दोनों बाई पर देखो इसको भी मैं ही सोल करके आपको इंड देता हूँ इसमें 20% था इसमें 20% था जब दोनों जैड जैड के मतलब दोनों में मिला के percentage S करेक्टर 40% हुआ 40% का मतलब 1 by 3 गरा है तो आप थोड़ा सा हिसाब लगा सकते हो कि अगर एक का 30 हुआ दूसरे का 10 हुआ मतलब कह सकते हैं कि इन दोनों का तो X, Z में जादा है X, Z में 30% S करेक्टर है इसमें 10% S करेक्टर है दोनों का मिला के 40 आना तब कहते हैं X प्लस Y की value 40 के बराबर है और इन दोनों का ratio यहाँ पर दे रखा है तो यह कितना हो जागा 10, Y, 3 तो 3 आगया के नहीं आगया तो यहाँ पर 30% है यहाँ पर 10% S करेक्टर है जब जी simple H2O molecule था तो दोनों में 20-20 था तो ratio 1 था तो यही 30% S करेक्टर है तो percentage P करेक्टर कितना होगा 70% percentage P करेक्टर कितना होगा 9 तो इसका जो vibration आएगा इसका vibration आएगा SP9 आगया तो यही चीज यहाँ पर देखो नीचे बताई गई है और जब आपने 30% इसका निकाल ले 10% उपर उसका निकाल ले तो उपर आप लोन पेर का भी निकाल सकते हो ठीक है तो यही चीज यहाँ पर आपको बताई गई है कि देखो 90% S Y में P करेक्टर 90% उसमें 10% आप एक पीका बताई है उसमें तो आपका कितना हो जाएगा 70% हो जाएगा क्योंकि एक लोन पेर में 30% परसेंटेज असका रेक्टर निकाल लोन पेर 30% आगा एक में ठीक है तो एक में कितना हो जाएगा 70% और एक क्लियर रिंग दाव तो आई हो आपने यहाँ पर बहुत अच कॉद्ध नॉंस स्लॉंसौडoma का और समया प्लियुत प्रावस करता है उस्यचुन की पेण स्विल्थ ज में मत्यचना हो जो जिए मादि हमने पेल्ठ नॉड़े यह सारी चीजे हमने बहुत अच्छे से पढ़ी थी चल अब नीचे आ जाते हैं अब हमारा से कि ओवर लैपिंग के लिए थर्ड लेक्टर आपने देखा था उसके लेक्टर में था ओवर लैपिंग और थर्ड लेक्टर में आपका हाइग्डाजेशन आप रख्डाजेशन के लिए पूरी स्रीज मैं आपको यहां भी बना करके दिये लास्ट लेक्टर में आपको यह सब कवर कराया था के लिए रख्डम आप देखो ड्रागों मोलीक्वल सेंटर एटम लाज होना चाहिए साइड एटम इसमल होना चाहिए लोन पेर भी क्या रख दम परसंटेज्ज सब्सक्राइब तो यह सारी चीज नहीं आपको इसलिए बना करके दे रहा हूं ठीक है तो सोटमोग्स की बहुत ही इंपोर्टेंस है हमारे साथ बने रहे यह हमारे साथ पढ़ते रहे है आगे और वी जो लेक्चर्स है मैं बहुत जल्दिन को भ को भी प्रोग्लम अगर आपको आए तो आप कमेंट चक्षन में आपको कमेंट कर सकते हैं को भी डाउट अगर आपको है तो आई विल रिप्लाई है इंटोडेक्शन में भी आप लोगवाव को अपना दे देता हूं myself Dr. कुलदीब गर्ग I am the educator on this platform मैं इस platform पर educator हूं 2020 से chemical science के लिए CSR NPL से मैंने PhD किया है और उसके बाद मेरे Mtech Molecular Engineering में IIT Delhi से की है और उसके बाद मैंने उससे पहले मैंने MSC CCS University पहले मैंने MSC किया उसके बाद मैंने MSC किया उसके बाद मैंने PhD किया अगर मैं बात करूं तो मैंने यह 20 टोपिक्स यहां पर कराये हुए है मैंने टोटल यह 20 टोपिक्स यहां पर पढ़ाये हुए है Chemical Bonding with MOT, Coordination Chemistry with Reaction Mechanism, Stereo Chemistry, Man Group Chemistry, Inorganic Spectra, Organometallic Chemistry with Catalyst, Bio-Inorganic Chemistry, Group Theory, Classical Thermodynamics, Holy Street Chemistry, Nuclear Chemistry, GEOC, General Organic Chemistry या Ruling Organic Chemistry, ROC भी बोलते हैं उसको Reaction Mechanism, Paricyclic Chemistry, Name Reaction में, Inolate Chemistry में ने पढ़ा हुए है, Reagent मेरी विल्कुल फिरी है Special Class में, आप स्रीफ Unacademy याप डाउनलोड करो, Special Class में जाओ, मेरे को Dr. कुल्दीब कर को follow करो, और आपको Special Class में मेरे Reagent के सभी लेक्षर साप लोगों के लिए फिर है, Spectroscopy, Spectroscopy में ने NMR पूरा कराया हुआ है, Biomolecules, Chemical Canary, Electromagnetic Topic, सभी के सभी टोपिक पूरे Detail में पढ़ाये हुए है, कोई भी टोपिक ऐसे नहीं की उपर उपर से आपको पढ़ा दिया है, इन्हीं टोपिकों में आप देख सकते होगी सबसे पहला टोपिक में Chemical Warning of YouTube चैनल पर भी पढ़ा रहा हूँ, YouTube चैनल के आप अब तक साथ लेक्चर पढ़ चुके हो, साथ लेक्चर के वीडियोज है, आप फिर लेक्चर है, सेकिंड थर्ड लेक्चर एक साथ है, फोर फाइव लेक्चर एक साथ है, तो आज फिर यहां पर हम लेक्चर नमबर एट, लेक्चर नमबर लेक्चर बोंडिंग पार्ट वन का अज हम कवर करने वाले हैं, इसके बाद फिर हम MOT की तरफ मूब करेंगे, नेस्ट मन्थ मेरी जो वीडियो जाएंगी, वो MOT से आएंगी, यहां पर मैं आपको कंप्लीट नोट्स भी प्रोवाइड करना हूँ, आपक से समझे होगी, अब चलते हैं अपने लेक्चर नमबर आठ की तरफ, लेक्चर नमबर आठ में हमने आपको एक कुश्चन दिया था सबसे पहले, कि भी आप यह जो ओडर है, इनको आप ओडर में लगा दो, यहां पर बहुत आराम से, आपको कुछ बच्चों ने कहाता है, और ओडियो थोड़ी सी कम आ रही है, इसे वार आज ओडियो पूरी आपको complete जाएगी, मैं थोड़ा सा तेज बोलने की पूरी कोशिच कर रहा हूँ, arrange the given compound in the correct order of the bond angle, इनको bond angle के correct order में आपको लगाना है, भी किसका bond angle ज़्याद है, किसका bond angle कम है, तो कल हमने आपको एक तरीका बताया था, कि भी सबसे पहले आप जो चेक करोगे, सबसे पहले आप hybridization को पाया जाया, तो आप hybridization के base पे सारे molecule को अलग-अलग कर लो, तो सबसे पहले हमने देखा CH4, CH4 is the SP3 hybridization, BF4 is also SP3, NH4 is also SP3, PH4 plus that is also SP3, BH4 minus that is called also SP3, और ये सब के सव जो हैं आपके, ये आपके सभी के सभी regular SP3 है, है, regular SP3 में हमने आपको क्या बताया था, कि ideal SP3 में हमने आपको क्या बताया था, ideal SP3 में हमने आपको एक चीज़ बतायी थी भी, अगर समका किसी पे कोई loan pair होना, loan pair तो present हो नहीं, और side ligand same हो, तो उनको ideal में रखा जाता है, तो देखो ये भी यहाँ भी कोई loan pair ने, यहाँ यहाँ भी कोई loan pair ने, यहाँ भी कोई loan pair ने, SIF4 ये भी आपका कैसा है, tetrahedral है, SICL4 ये भी आपका tetrahedral है, CF4 ये भी tetrahedral है, CCL4 ये भी tetrahedral है, SNCL4 ये भी tetrahedral, ये तो सब regular tetrahedral के दे दिये, तो यहाँ तो कोई bond angle में कोई difference ही नहीं आएगा, अगर आप देखा जाए, CH4 से देखे, PO4 3- तक, all are tetrahedral, और all are ideal tetrahedral, because side ligand सब के पास same है, आप किसी भी molecule का, अगर आपको doubt भी हो, तो हम आपको इसको करके दिखा देते, SO4, बचकुछ बच्चे को यहाँ पर doubt हो रहा होगा, कि वे SO4 को गुरु जी ने कैसे बोल दिया, तो SO4 को आप ऐसे देखो, S के पा 2 minus के electron आगे, 2 minus करना है, यहाँ पर 3 minus नहीं करना है, और यहाँ पर 4 ligand आपके oxygen के जोड़े हो है, 4 ligand आप oxygen के जोड़े हो, that is SO4 2 minus, हम यहाँ पर देख रहे हैं, 4 sigma bond है, 4 sigma bond is the SP3, और regular, PO4 3 minus होगा बिल्कुल एकदम, PO4 पर 5 electron है, 5 electron में 3 minus है, तो 3 electron आप extra जोड़ तो 3 minus के, और 4 oxygen है, 4 oxygen divalent होता है, divalent को जोड़ दो, अब यहाँ पर number of sigma bond के लो, number of sigma bond 4 है, इस टैरिफरक्टर 4 है, देख जालतो, SP3 है, और all are, कोई loan pair नहीं बचा है वहाँ पर, और all are, हम यहाँ पर क्या गोल सकते हैं, सब के सब कैसे हैं, एकदम, regular है, चारो लीगेंड से मैं, सब के सब क्या हैं यहाँ पर बच्चे, regular है, बहुत अच्छा, सभी बच्चों ने बहुत अच्छे से आंसर किया है नीचे, बहुत बड़ी एकदम, ऐसे ही आप आंसर करते रहो, पूरी उम्मीद है आप से कि इस वार आप सब का exam 100% qualify होगा, करते रहो, अब यहाँ पर आजाते हैं, अब यह कहरा है भाईस अब यहाँ, आरेंज दा गीवन कमपाउंड in correct order of the bondingर, अब इसने सारे के सारे कमपाउंड यहाँपर चेंज कर दे, अब सारे कमपाउंड गोंड चेंज कर दे, उसमें आया एक, बह पोर माइनस, SNCL2 C2H2 CO2 CH4 BF3 OF2 PH3 NH4 NH3 only PH4 BCL3 and the OCL2 सबसे पहले तो यहाँ पर ढूंड लो भी किसमे आदमी में क्या क्या है जैसे कि यहाँ पर देखो सब का है बटाजेशन BH4 की बात करें तो BH4 की बात करें तो BHA4 का हावड़ेशन क्या हो गया बटाजी यहां पर BH4 का हावड़ेशन SP3 नीचे लिखा हुआ है ठीक है अगर किसी का आपो समझ में हानग आ रहा है तो आप Comment में छोड़ सकते हैं ठीक है आप comment छोड़ सकते हैं तो जो भी होगा उसको ठीक करें king उसको बताया जाएगा आपको कमेंट में आंसर किया जाएगा आपको ठीक है तो आप उसको कमेंट में छोड़ो तो SP3 आपका यह हो गया SP2 that is SP2 SP2 कैसे हुआ SN कहो एक सीता जी सुनो पिरभू तो CL और CL तो तो टोटा इस्टेरी फेक्टर कितना हो 1 2 3 3 का मतलब क्या हो गया SP2 डारट निगालो आप बिल्कुल एक सम्भाइबर कहीं कलती नहीं होगी C2H2 acetylene है तो C और C एक hydrogen और एक hydrogen अब इस carbon की balance ही कैसे तीन से आप सिंपल सी एक sigma bond एक sigma bond that is SP2 oh sorry SP that is SP CO2 is also SP यह तो बच्पन से जानते CH4 SP3 BF3 is SP2 OF2 is also OF2 like the OH2 OH2 का क्या होता है SP3 होता है तो OF2 का भी क्या होगा इस यह ड्रैग हो आ गया यह ड्रैग हो नहीं फोर SP3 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 BCL SP2 अब मैंने बेटा सब सबसे पहले ना आपको class में आ जाते के साथ ही सबसे पहले मैं आपको order बताया है कि बहीं किसी चीज को bond angle के ट्रम में लगाना है एक questions बहुत आता है तो आपका जो order होता हो पहले क्या होता है सबसे पहले आप hybridization को देखोगे hybridization is must hybridization के बाद में आप NBEPR को देखोगे फिर आप BSEPR को देखोगे और सबसे end में आपका drag हो आ जाएगा BCBSEPR में आप number of loan pair के base पे भी चले जाओगे number of loan compare जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे बोन एंगल आपका काम होगा आप देखो यहां पर आप यह देखो कि सबसे ज्यादा बोन एंगल यह पहले से पढ़ते आ रहे हैं तो SP SP और दोनों के दोनों ideal है इन दोनों का बिल्कुल एकदम equal होगा अगर मैं यहां लिख दो equal to CO2 यह दोनों यहां पर आए अब इसके बाद number आएगा SP2 वालों का यह वाला SP2 आइडियल है यह दोनों के दोनों आइडियल है तो यहां पर जो आइडियल है उनका दोनों का equal हो जाएगा अब यह एक SP2 इसका कम हो जाएगा online are you getting my iPhone अब बारी आगे वही सारे के सारे और ड्रैगों को सबसे बाद में रख दो पीस सबसे बाद में अब बारी आगे है सबके सब SP3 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 सबसे पहले तो जो रेगुलर SP3 है आप उनको सबको रख दो regular SP3 कौन कौन नहीं अब BACPR की बारी आगे लेकिन एक item है जो यहाँ पर NVPR दिखा रहा है वो है OCL2 अब OCL2 है तो simple सी बात है OCLCL तो इसके जो electron होंगे यह ज़ादे इस्टेकली क्या करेंगे करेंगे एक दूसरों को रिपैल करेंगे रिपैल करेंगे तो बोन डेंगल सबसे जादे होगा तो OCL2 क्योंकि SP3 है तो SP3 में NVPR क्या जाएगा सबसे पहले आ जाएगा अब उसके बात देखो आप एक यह regular है एक आपका यह regular है दो regular हो गए तो एक NH4 प्लस और इधर आप equal to PH4 प्लस यह दोनों के दोनों regular है और यहां पर कौन-कौन से regular है CH4 भी regular है CH4 प्ह भी regular है अब उसके बाद मैं regular कौन सा है भी एच फौर माइनस भी रेगुलर है इन चारों को एक को लो जाएगा उसके बाद आ जाएगा कम बाला कोई SP3 का कोई बचा यस OF2 एक लोन दो लोन पैर NS3 एक लोन पैर यह तो सब 0 लोन पैर वाले होगे अब यह एक लोन पैर वाला एक्जमपल यहां पर आ जाएगा सबसे बाद में PS3 आ जाएगा आई होप यह पूरा पूरा ओडर आप समझे होगे ले नेक्ट पे थोड़ा साफ भी लिखा होगा यहां तो देखो यह पूरा पूरा ओडर यहां पर लिखा हुआ है आप इसको एक बार समझने की कोशिश करो I hope you are getting my point बहुत अच्छे साथ ने इस point को समझा होगा कि that one is the C2H2 और CO2 दोनों SPSP हो गए और दोनों regular है तो बरावर SP2 without loan pair तो इन दोनों का equal हो गया SP2 with one loan pair तो यह यहां गया OCL2 NBPR का case आ गया BH4 minus CH4 minus PH4 यह तो बताए भी हमने यह सारे के सारे इक्वल होगे क्योंकि SP3 without loan pair SP3 one loan pair OF2 is two loan pair that is रहा हो अगर कौन से समझ में आया होगा तो आपको बड़ी रहत मिली होगी आज यहां पर आपको लगा होगा कि आप कुछ आज नहीं चीज यहां से सीख करके जा रहे हैं खेर चलवा आगे चलते हैं अरेंज तक करेक्ट ओर देखो जैसे कुशन आगया बोन डेंगल गाता हो अब अच्छे यहां पर आइस करेक्ट अप्लोई रहे हो नहीं आप यह देखो पूरे कंपॉन में सबसे अलग चीज किया है सबसे अलग चीज पूरे कंपॉन में सिर्फ एग वह वह है क्लोरी और विरों में इन दोनों का किंप इसी की वज़े से चो डिफरेंस कि रहे हो रहा हुगा अब बॉल्ट कि देख लो कि है अगर अच्छा रेक्टों नेगेटिव है तो उतना ही अच्छा स्का हैटर होगा परसंटेज एस हैटर होगा हेट करेगा कहेगा भाए बाइए भाग ज percentage s character और इसके percentage s character के अगर तुलना करेंगे तो cl वाला जो होगा उसमें जो bf bond होगा इसमें s character जाद होगा आई तिक जब इस bond में s character जाद होगा तो इस bond का bond angle भी जाद होगा तो हम कह सकते हैं theta 1 is greater than theta 2 समझें के नहीं समझें क्लियर हुआ concept के नहीं हुआ अब इससे आगे की बाता जाती है हमने निकालने के लिए formula बढ़ाता यह formula भी पढ़ाता और एक हमने shortcut भी पढ़ाता दोनों चीज हम से हम अब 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 निकाल रहे हैं ठीक है hybridization is equal to hysteric factor balance इसले लेक्ट्रोन पर इस मोनोबैल इस पीशी माइनस के टाइनिक चार्ज पिलस एनाइनिक चार्ट डिवाइड बै टो यहां पने पड़ाई नहीं होगा तो इस पे प्लाई नहीं होगा तीक है जीनों के जो होगे ग्रेंड नंबर greater than seven यहां पर यह अप्लाई नहीं होगा तो इन कंपाउंड होके hybridization आपको कैसे निकालने है तो simple तेको hybridization क्या है हम लोग तो theoretical बढ़ते हैं लेकिन एक experimental phenomena कैसे बन जाता है जब हमने CS3 radical का ASR data लिया तो CS3 की जो structure हमको मिली वह हमें एक planar structure मिली जब हमें planar structure CS3 radical की मिली तो इसका मतलब क्या है कि इसमें SP2 hybrid हुआ होगा SP2 hybrid हुआ होगा तभी तो वह planar हुआ होगा इसका जो radical है यह कहां रखा हुआ है प्योर पी और वाइटल में रखा हुआ है यह बात आप समझेंगे भी इसका radical मतलब कहां गया है प्योर पी और वाइटल में जैसे कि यह वह CS3 क्लियर रेखता हम CS3 CS3 radical है तो CS3 तो आपको यहां से बन गया है यह radical हो गया और structure planar क्यों आ रही है क्योंकि वह SP2 hybrid है तो यह जो जब कोई loan pair या single hybridization में involved भी ना हो रहा हो तो वह geometry पे कोई फर्क नहीं डालेगा मानलों कोई loan pair या single electron hybridization में involved भी नहीं हो रहा हो तो वह geometry पे कोई फर्क नहीं डालेगा अब इसी काम को हमने यहां किया जब scientist ने देखा वह CS3 radical यह है central atom उन्होंने CS3 को replace किया side atom से CF3 SIS3 तो यहां पर हमें देखने को मिला experimentally that is primidal safe that is primidal safe अब इसका region सीधा सीधा क्या निकल के आ रहा है इसका region यहीं निकल के आ रहा है कि भी C पे जब fluorine हमने लगा दिये silicon के साथ में H लगा दिये तो hydride माइनस बहुत अच्छा बना तो यहां भी डेल पोजेटिव करेक्टर आया यहां भी डेल पोजेटिव करेक्टर आया तो जब इन पे डेल पोजेटिव करेक्टर आया ठीक है तो F is more electro negative था तो C पे डेल होता है तो orbital hybridization में involved होने की कोशिफ करते हैं इसलिए CF3 की से प्रामीडल प्रामीडल सेफ हुई तो जो CF3 का जो radical है आब यह जो radical है यह कोई pure orbital में यह SP3 orbital में सिस्ट्री के जो से प्रामिडल से इस से मैं पता बढ़ता है कि यह जो रैडिकल है अब वह प्योर पी और वीटल में नहीं है वह स्पी त्री ओर्विटल में है आई होगी जैसे कि यह इस त्री रैडिकल दबी एस त्री जाइस त्री यह तीनों के तीनों आपके इस त्री ने स्ट्री बोथ और प्रामिडल फ्लॉरी आने से लिखो सीएस थी रैडिकल था यह तो प्लेणर था किसी वच्चोषचे में से पूचा की से और प्लॉरी उप्रिटिव थे स्ट्री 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 होगी यह वी रिजोर्ब इम से पूचा की स safety möglich शरेत ब्हुर्स यह सली की ट्री पाधिये स्म् JIM रिस्टोर्शन तो होगा ना ऐसे यह वाली स्पीसीज आ गई अब तक और और इलेक्ट्रों स्पीसीज में पूला अभी तो हमने उपर कौन सा लोन प्यर है यह आपका हाइबरिड और इसका मतलब क्या है कि यह कि यह जो लोन प्यर है और बुदफ्ट की हो कहता है क्या है कि यह जो लोनपेर यह प्यूर्प्यूर बीटल में अब ऐसा क्यों हुआ सिंपल सी बात है ऑक्सीजन की एलेक्ट्रों नेगेटिविटी क्या होती है हाई होती है अब हाई होगी तो वह सारा का सारा हेट होके कहां पुछेगा इस रैडिकल में पहुंचेगा यहां पर तो कोई है नहीं पुछना पड़ेगा उसको तो यहां पे एस और बिटल करेक्टर जाएगा लेकिन यहां पे एक लोन पेर भी तो रखा हुआ है ना यह लोन पेर क्या होता है परसेंटेज एस लविंग होता है इसको एस करेक्टर से प्यार होता है तो जितना यहां से निकलेगा उतना यहां समा जाएगा इसके हिससे में एस करेक्टर आएगा ही जिसकी वज़े से इसका है आपको SP2 मिलेगा और इसका यह जो इलेक्ट्रोन होगा यह प्योर प्योर विटल में अब यही कुश्चन देखो बिटाएं कि यहां से ना कितना प्यारा कुश्चन नहीं बन जाता है अगर मैं आपसे हाले की लिखा हुआ है नीचे आप इसमें सारे देखो पड़ सकते हो CLO3 has SP hybridization O की electron negativity, atom is the heat percentage S character, so more S character is in odd electron orbital clear एकदम, hence all electron is involving hybridization, जो odd electron होगा वो कहां involved होगा आपका? hybridization में involved होगा, साफ साफ एकदम लिखा हुआ है दूसरा, CLO2 radical has SP2 hybridization, odd electron pure P orbital में बैठा होता है पिलकुल एकदम, क्यों बैठा होता है? CLO2 में जो lone pair है, उसको S character से प्यार है तो जो percentage S character, वो दूर करेगा अपने पास से, जो oxygen के पास से percentage करेगा वो पहले lone pair हो जाएगा, ना कि odd electron को जाएगा क्योंकि lone pair प्यार करता है, ना कि odd electron प्यार करता है S character से, वो तो मजबूरी का नाम, मजबूरी का नाम महत्मा गादी तो यह जाना पड़ेगा, वहाँ पर गया, वहाँ पर lone pair नहीं थे यह lone pair है, तो यहाँ percentage S character को यह पहले करेगा ठीक है, तो lone pair जाएगा, ना कि odd electron को, clear एकदम, क्यों lone pair प्यार करते है percentage S character से, ना कि odd electron से, odd electron pure P orbital में बैठा होता है, अब देखों, ही से question आ जाता है, question क्या आ जाता है, कि अगर हम इसको dimerize करने के लिए जाएं, और इसको dimerize करने के लिए जाएं, मतलब CLO2 से हम CLO4 बनाएं, और CLO3 से हम CLO6 बनाएं, इसका rate suppose K1 है, इसका rate K2 है, बताओ कौन सा fast होगा, जल्दी से answer करो, comment में, which one is fast, इन दोनों में जो fast होगा, वो कौन सा fast होगा, इन दोनों में अगर हम fast की बात करें, तो कौन सा fast होगा, तो simple सी बात है, यहाँ पर यह SP3 hybrid orbital में है, तो मैंने क्या बता है, जब भी जो भी चीज hybrid orbital में होगी, वो पहले overlap होने की कोचिस करेगी, उनकी overlapping सबसे इतनी अच्छी नहीं होगी, जितनी hybrid orbital में होगी, सो CLO3 जो होगा, वो एक dimer बनाएगा, जब कि यह dimer नहीं बनाएगा, इसके मुकावले, K2 का जो rate होगा, वो बोल चकते हैं, K2 का जो rate होगा, वो fast होगा, as compared to K1, आई हो कि यह आपको बहुत अच्छे से समझ महाँ, नीचे पूछ भी रखा होगा यह question, हम उसको clear भी कर देते हैं, best theory उस पर लगेगी, जो radical hybrid, फिल्कुल एक दम, best theory आपको लगाने है, तो best theory तो आपकी तभी लगेगी ना, तो उसको, उस पर तो best theory लगेगी नहीं, ड्रोगों की तरह act करेगा, अब जैसे इसमें पूछ लिया, order of bone angle किसका जाद होगा, तो यह SP2 hybrid है, SP3 hybrid है, और hybrid इसमें इसका bone angle जाद होगा, clear एकदम, भागी आप इसको कार सकते हैं, चल तो यहां के नीचे, यह simple question है, यह question आपके लिए छोड़ा हुआ है, मैंने, यह question भी NO2 minus, NO3 minus का मैं आपके लिए छोड़ता हूँ यह वाला भी, इसको पढ़ना हो, इसको सारा region एकदम यहां पर लिखा हुआ है, आप इसको बड़े राम से कर सकते हैं, देखो, dimerization की बात आती है, कि भीया, किस में dimer पह पहले होगा, तो अभी हमने पढ़ाना कि यह प्रामिडल होता है, यह hybrid orbital में होता है, यह pure P orbital में होता है, जिसकी वज़े से, जो आपका dimer जो बनेगा, वो पहले C2F6 का बनेगा, ना कि इसका बनेगा, तो जो K2 का जो rate होगा, देखो, नीचे देवी रखा है, केटू का जो rate होगा, वो fast होगा, देखो, यह question number 46, जल्दी से निगहा दो रहा हो, एक बार पढ़ो, कौन जल्दी dimerize होगा, कौन जल्दी dimerize होगा, CLO2 में odd electron pure pure orbital में है, इसके साथ-साथ lone pair रोगता है, odd electron को bond बनाने से, क्योंकि lone pair चाहता है कि percentage x को मैं ही रखो, अपने पास, अगर bond बनेगा, तो वो percentage x करेक्टर मागेगा, तो CLO3 में odd electron hybrid orbital में है, hence K2 is greater than K1, हमने आपको भी यही बात बताई थी, तो कौन डाइमर बनाएगा, कौन डाइमर तो NO का डाइमर इसलिए नहीं बनेगा, क्योंकि वो प्यूर प्यूर विटल में है, क्लिर एक दब तो आपको इतनी बात सबसे जादा अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है बेसी सिटी जादा है, क्योंकि compound में बोल्डर इंवर्जन भी आएगा, इसको हम भी थोड़ी देर बात परेंगे, ठीक है बॉल्डर इंवर्जन का रीजन यह है कि यहाँ पर क्या होता है कि अगर हम इसकी आख भी साफ बशलालएगे, यहाँ पर यहाँ पर यह मूवय नहीं हें चेंगे क्योंकि यह लोन पेपर उपर के तरफ तो यह एजी ली अवेलेवल नहीं होता है यह एजी ली अवेलेवल होता है कि लिए रखदाम तो यह थोड़ा वाल डबगी बात थी अगर माल लो दो चीज होती है कि PCL5 है है अब यहां पर कुश्चन यह उठता है तो हम क्या करते हैं जब भी ऐसी कोई कंडिशन फश जाती है सोलिड का है निकालने में तो हम कंपाउंड जैसे PCL5 है इसी को हम तोड़ देते हैं इसको दो जगया बना दो PCL5 में एक सील जोड़ दो ठीक है एक दूसरा PCL5 और उठाओ ठीक है दो PCL5 के मोलिक्यूल लो PCL5 एक सील जोड़ेगा तो क्या बन जाएगा PCL6 माइनस बन जाएगा और यह जो सील आया तो यह समझ दो यहां से गया है दूसरे सील से गया है तो यह क्या बन जाएगा PCL4 पिलस तो यह आपकी एक आयनिक इस्ट्रक्ट्चर बन गई कि नहीं बन गई PCL5 माइनस सोली स्टेट में जो बना रहता है वो इन दो फों में ह होता है PCL4 पिलस PCL6 माइनस अरिगेटिक माइप और पीचल 6 माइनस आप देख सकते हो छह इसका इस्ट्रीक फेक्टर आएगा यह जैसे पीट्रीट्रीट इसका चार इस्ट्रीट आएगा यह जैसे माप पीवी एक्जांपल आप उसको इसको एजली कर सकते हो इसे आप प प्राइद सेंटल अगर मालो एक से ज्जादर सेंटल एटम है तो यह ऊक्पाउंट आपके तीन टाइप के हो सकते हैं यह इंप पॉई जिन यहुट्रीजिंग लीगेंड की तरह काम कर रहा हो एक जो आपका सिमिट्रीकल हो जैसे आएए आई-आई-ईटू के लियर तो बेटा जी यहां पर कभी भी हूमेलिटिक किलिभेज तोो होगा नहीं है कि आप क्या करो। यह जो ठीजिंग आपको दिखाई दे रहा है। इस ब्रीजी की लिगेंड को आप ऐसे तोड़ दो, एक तरफ तो जादे पार्ट चला जाए, एक तरफ कम, जैसे कोई पार्टनर से तोटे तो एक तरफ जादे पार्ट चला जाए, एक तरफ कम, जहाँ पार्ट जादे चला जाए, आप उस पे माइनस लिख दो, जहाँ पार यह बनाता है यह बनाता है यह बनाता है कि इसलिए ब्लकुल हो गया इसलिए बिल्कुल एक दो सिंगल हो गया कि बाइञ ये वाला हो गया कोई ब्रीज़ यह नीचे वाला एक्जम्पल देखो यह कोई बिल्रीजिंग लीगेंड अक्सिजन तो हमने यहां से ब्रेक कर दिया तो यह क्या बन गया एंटोटू प्लस बन गया यह एंटोटू थ्री- बन गया आप इसमें लगा एंट पर पाँच इलग्ट रों ठीक है बैलेंशेंट पाँच एलेक्ट्रों हो गए आपका वन एस्टू टू एस्टू एटू एंड़ टूपीट्री आपका से पोजेटिब कर दिया और दो के साथ आपने बना दिये सिंपल एक दम तो तो स्वाविडेशन हो गया इन ओ थ्री माइनस हो गया थो आप इसका सॉली स्टेट में बता होगे स्पी अन्धा एस पी पो सेम चीज आपको यह बताई कि आप इसको ऐसे मत तोड़ो इसका एक लीगन यहां से एक लीगन उठा के आप इधर जमा कर दो तो वही चीज तो बता है यह एक लीगन उठा के जमा कर दिया जिसका जमा किया वह माइनस और दूसरा पोजिटिव जैसे C-L-O-6 को तोड़ना है C-L-O-6 आप ऐसे नहीं तोड़ोगे इसका एक oxygen उठाके आप इधर दोगे तो यह क्या बन जाएगा है C-L-O-4- थी क्या बन जाएगा C-L-O-2- तो C-L-O-2- पिलस और C-L-O-4- निकालो जल्दी से चलो निकाल देते हैं यहां पर नहीं निकालना तो हम निकाल देते हैं है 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 जी एलोटू और C-L-O-4- का हाइवडाजेशन क्या होगा जरा देखो बिटा यह सी एले सी एल के साथ एलेक्ट्रोन है साथ एलेक्ट्रोन एक पोजटिव एक बहर चला गया देट वन दो आपने जोड़ दिया जैट इस पी टू एस पी टू थी इस टेरिश्टर है एक आपने जोड़ दिया बाकी Oxygen जोड़ दिया तो यह बिल्कुल एक दाम बन गया तो इसका SP3 होगा इसका SP2 आयोप आपको यह बात बहुत अच्छे से समझ में आई होगी चले आगे दा N2O4 solid की बात करें तो N2O4 जब solid की बात करेंगे तो अब इसमें भी क्या करना पड़ेगा कि एक oxygen को आपको इधर से इधर ले जाना पड़ेगा तो एक NO3 माइनस बनेगा एक NO पिलस बनेगा अर्य गेटिंग माइपों नॉट और डायाटम मोलिक्यूल का हम अभडाइजेशन नहीं निकालते हैं कम से कम अभडेशन निकालने के लिए मोलिक्यूल आपका triatomic आपका होना चाहिए ठीक है सिर्फ NO3 का अभडेशन होगा SP2 सेम यह थाड़ केस हमने आई टू सोलीड होता है कर कोई आई टू सोलीड का पूछे तो आई पिलस इसमाई टू एड गिया इसमाई टू एड गिया इसमाई टू एड गिया इसमाई थी पि उस ब्रीजिंग को आप यहां से ब्रेक कर दो तो एक तरफ CLO3 प्लस चला गया एक तरफ CLO4 माइनस चला गया चलो आप इसका इहीं पर हमाई बड़ेशन भी निकाल के दिखा देते हैं CLO3 पोजेटिव अब गेटिंग माई पोईंट और नौट तो CLO3 पोजेटिव आपका कितना हो गया कि C L पे साथ एलेक्ट्रों थे एक लेक्ट्रों गायब हो गया धैटिज ओक्सीजन गविए पोड़ेशन थे टो कितना है यह दिखा जैटिव आपको एंजोईन दिस वीडियो और आपको लेक्ट्र नमबर एट में पूरा इंट्रेष्ट आया होगा ठीक है अब हम चलते हैं छट्र नम नाइन तरफ लेक्ट्र नम नाइन की तरफ लेक्ट्र विए polarization है गया तो एक-एक लाइन पढ़ेंगे एक-एक चीज को समझेंगे और आज पूरा polarization पर प्रकाश डालेंगे क्लिए एक न इसका सैइज बड़ा होता है तो इसका नुकलिएस अपने आउटर्मोस्ट एलेक्ट्रोन को अच्छे से बाइंड करके नहीं रख पाता मैं सिंपल सी बात है कि किसी का साइज बड़ा होगा किसी बहुत बड़ा भार होगा लाइकमबानी हो गया पैसों को से बांग ने कर पाएगा कोई पैसा कहीं जा रहा है सेम ही जहां पर रहे यह सब्सक्राइन का साइज इतना बड़ा हो गया तो अब यह इसको कंट्रोल नहीं कर पार रहा है बहुत किना मंठोन उनuler इलेक्ट्रोन को एक करेगा कैटाइन का क्या है जो phenomenon है यह दो ट्रम से मिलकर के बना, एक Polarizability कर ले न, Polarizability and Polarization power. Polarization एक एक लग चीज है, polarization के अंदर दो ट्रम आती है, Polarizability और Polarizing power. इन दोनों phenomenon को मिलाके, एक word कहा गया है जिसे हम polarization केते हैं. polarization वाली बात क्या है, कि एक केटायन में कितनी ताकत है कि सामने वाले को पीड़ दें जैसे कि मेरे अंदर कितनी ताकत है कि मैं जाँ और सामने वाले को पीड़ दूँ अब दूसरी प्रजिबिल्टी भी है कि सामने वाला कितना पिड़ सकता है जैसे मेरे केपेशिटी तो बहुत जाद है मैं मार अब लेकिन सामने वाले पर भी डिपेंड कर रहा कि उससे कितना पिट सकता जैसे होता ने कोई किलास में एक बच्चा होता था जो सबसे पहले बस भाई सा वहां के दिखा दो तो डर जाएगा और गए बच्चा होता था उसे कितना ही माल लो उसे कोई फरक ही नहीं पर लेकिन वाली बात टीचर तो अनंद टाइप तक मार सकता था गोवर्डमेंट इसकोल में पड़े थे तो टीचर एकदम अनंद टाइप तक आत करके एकदम ढंग से खेल लेता था लेकिन हो आपी दो बच्चे होते हैं तैब सामने वाला कितना पिट तकता था एक तो हम थे भाई सब मार लो जितना मारना है पीट लो जितना पीटना पीटना पूरी भरास निगालता था एक बच्चा और सामारे साथ में ठीक है अब जैसी इंटीचर एकदम से कुछ बोलता था वह तो एकदम हाज जोर के खड़ा हो जाता था गुरू जे छमा कर दो हम कल काम कर लाएंगे तो एक पॉलाइजिंग पावर होती है पॉलाइजिंग पावर होती है कौन कितना किसको अट्रेक्ट कर सकता है दूसरी पॉलाइजिबिल्टी होती है वो कितना अट्रेक्ट हो सकता है कैटाइन पीट रहा है तो कैटाइन की पॉलाइजिंग पावर देखी अगर polarization पूछा जाता है तो cation and nion दोनों को देखते हैं आप इसे की polarization पूछा है तो आप सिर्फ cation को देखोगे तो cation और nion को देख करके ही polarization आप बता होगे the distortion in the shape of nion by cation is cold polarization that is the real definition the distortion in the shape of nion by cation is cold polarization जहां polarization पढ़ते हैं तो compound को three configuration पढ़ता है एक to noble gas configuration जैसे की जिसके balance cell में 8 electron हो दूसरा pseudo noble gas configuration जिसके balance cell में 18 electron हो और तीसरा non novel gas configuration जिसके balance cell में 20 electron सबसे पहले तो आप इमकी पहचान करोंगे कि लिए एक प्रिजाशन पढ़ते हैं तो तीन टाइप के लेक्टानिक कॉन्फिगेशन आएगे जैसे कि एक एक एन ने हो गया देज एक एन एक आपका सी उप्लस एउप्लस एजी पिलस जैडन टू प्लस ओल आर स्टीडो नोबल गैस कॉन्फिगेशन थर्ड आपका यह हो गरूप 11 के यह आपके स्टू नोबल घैस कॉन्फिग्रेशन हो गए खेले एक दम गूरूप सैकेंड के और यह भी नोबल घैस कॉन्फिगेशन प्लस टोडव के तो सीडू नोबल गैस काुऊं आप इससे मैच कर सकते हैं एक दम तो यह बड़ा मेटर नहीं है सिर्फ इस एक तम आप यह जो प्लाजिन ठीओरी यह मोश्ली जाड इफ़क्टिफ पे बेस्ट होता है तो सबसे पहले आप स्यूडो नोबल को प्राइटिव हो जो सीडोनोबल हो जिनके बैलनस इलमें स्थारे लेक्ट्रोन होंगे उनका जैड़ इंन सब से जाद्रा रहा हो यह नहीं कि आपने फोल गुरुप का उठाले जब सेम पीरिट के बीच का हो रहा हो तो यह आपके इसके बेस्ट पर भी आप polarization का अंतर कर सकते हैं जब thermal stability का comparison करेंगे तो based on polarization तो समसे primary factor जो देखेंगे वो जैड इफेक्टिव देखेंगे thermal stability यह तब valid है जब NIN सेम है अब कैटाइन डिफेरेंट है तो समसे पहले configuration देखेंगे फिर उनका जैड इफेक्टिव दो चीज़ हो सकते हैं एक तरफ तो वो कैटाइन तो को क्या रखे कैटाइन एनायन को सेम रखे कैटाइन डिफेरेंट करेंगे जब भी वो एनायन सेम रखेगा कैटाइन को डिफेरेंट करेगा तो आप इस order के base पर उनकी polarization बता सकते हो अगर वो सेम पीरियड के हैं तो clear एक दम लेकिन एक दूसरा काम भी हो सकता है कि अगर वो कैटाइन सेम रखे और एनायन को चेंज करें आप देखो यहां पर हमारी चीज़े कहां फस्ते हैं जब आप इसको भी पढ़ते हैं एक तरीके से जहां पर हम फस्ते हैं कहां पर कैटाइन के लिए आप देखोगे polarizing power directly proportional to jet effective बिलकुल एक दम अगर किसी का jet effective ज्याद्ध होगा तो उसकी पीटने की चंता ज्याद्ध होगी polarizing power directly proportional to charge बिलकुल एक दम यह यह अधर फेक्टर है उसके बिचार जितना ज्याद्ध पावर इस इन्वर्सली प्रपोर्शनल तो साइज सिंपल सी बात है साइज अगर किसी का ज्यादा पड़े बढ़ जाएगा तो जब कैटाइन भी बढ़ा होता चला जाएगा तो उसकी polarizing power का महती चली जाएगी polarizing power directly proportional to pseudo nobelies चार पॉइंट होगे हमारे कैटाइन को ले करके किसको ले करके होगे चार पॉइंट कैटाइन को ले करें अब एन एन को ले करके क्या चार पॉइंट आते हैं एन को ले करके आते पूलराजी बिल्टी डारक्ली प्रपोर्शनल टू स the car को दोःएंट बैन हैं और जिसका साइब जगा भला हो वह उतनी जल्दी क्या रि्स्टोर्ट होगा तो उसकी परचिबलटी उतना ज्यादा ऑगी on or getting माइटन और में तो यसा न अब दो वन्य दोचीज हम जिन पर कॉश्यन आते हैं उन प्था जिन. एक तो कॉश्यद पूछा जाता है thermal stability दूसरा question पूछा जाता है polarisation related to covalent character symbol सी बात इस compound का polarization जाधे होगा चोटा ketion होगा जितना मोटा जाधे होगा उतना polarization जाधे होगा जितना polarization जाधे होगा उतना covalent character जाधे होगा polarization alone is the not the parameter to define thermal energy along with polarization तश्चिशन क्यों पर प्रिफाइन कने का आप laufen मैंते तुझ शूरूरे का जो प्रों इस लाएक हिाट फिल्स्थ wont ड्रहुत और तुल उसके बाद में नोबल का नंबर आएगा अब यह मैं चीज आपकी यहां से सुरू हो रही है यहां पर क्या सुरू हो रही है देखो कोवलेंट कारेक्टरिस डार्क लेक्र पर्पोर्शनलल टु पॉले राइजेशन यह तो बात हमें बड़ी अच्छी लगी भी यह यह तो हम्ने अभी और इसके बेस पर एक्जाम। भी दिये जैसे जैसे आपका साइज आपका बढ़ता जा रहा है, साइज आपका बढ़ता जा रहा है, तुस नीचे की तरफ यह साइज आपका increase हो रहा तो की और लेक्टिस एनरजी की फस्काईएं थर्मल इस्टेवल्टी की बात करेंगे तो थर्मावल इस्टेवल्टी करण में दो वज़े से आती है एक तो पॉलिड़ाइजेशन की वज़े से हैं अगर हम और और बॉन्द की बात करें तो सबसे ज़्यादा आइनिक बॉंड ठा compound को thermally unstable कहेंगे और यद अगर compound जाधा temperature पर टूटे तो उसे thermally stable कहेंगे are you getting my point to know suppose charge एक factor है समझे माना suppose charge एक factor है अगर charge increase होगा तो lattice energy बढ़ेगी को lattice energy का आपका क्या होता है lattice energy charge के तो directly proportional होती है radius के क्या होती है inversely proportional होती है तो अगर हम कहेंगे यदि आपका charge किसी compound पर बढ़ा क्लियर दम तो lattice energy भी बढ़ेगी बहुत बढ़िया बात के दी बहुती सुंदर बात के दी लेकिन एक दूसरा भी तो आ गया अगर किसी compound पर चार्ज बढ़ रहा है तो polarization भी तो बढ़ रहा है polarization बढ़ रहा है तो थर्मल इस्टेवल्टी का मोरी आप देखो यहां पर दो तो लो गए एक चार्ज के बढ़ने से थर्मल इस्टेवल्टी बढ़ भी रही है एक चार्ज के बढ़ने से थर्मल इस्टेवल्टी कम भी हो रही है अगर उसे polarization के त्रॉंग नहीं देखे है यहां बच्चे सबस्यादे कन्फ्यूज होता है तो कई बाद चार्ज बढ़ने पर थर्मल इस्टेवल्टी को घटा देता है कभी बढ़ा देता है बच्चे कभी समझी नहीं पाते कब हमें चार्ज बढ़ने पर thermal stability बढ़ानी है कब घटानी है इसलिए जब thermal stability की बात करेंगे तो हमने इसी confusion से बचने के लिए NIN को दो तरीकों में बाढ़ दिया दो method में बाढ़ दिया दो types में बाढ़ दिया एक तो large NIN यह large NIN एक small NIN में O minus X minus N3 minus ठीक है ATC large में यह आपको सारे के सारे large के example लिखे हो है 4 large अगर कोई भी large NIN के time से में NIN change हो रहा है तो हमारा dominating factor होगा polarization चार्ज बढ़ेगा polarization बढ़ेगा thermal stability घटेगी और यदि कोई small NIN है तो हमारा dominating factor होगा lattice energy चार्ज बढ़ेगा lattice energy बढ़ेगी polarization बढ़ेगा अब आप जैसे देखो बहुत ही सुन्दर एक्जामपल यहां पर दिए गया है जो पहला एक्जामपल है पहला एक्जामपल है आपका arrange the following in the order of the thermal stability arrange in the following in the order of the thermal stability Li2CO3 Na2CO3 K2CO3 RB2CO3 CS2CO3 अब आप यहां पर आप देखो कि यहां पर हमारा NIN क्या होगा क्या है इसमोलर दा साइज ओफ दा कैटायन ग्रेटर बिल बीदा पोलिराइजेशन देर्फोर एलाइस 2CO3 है दा लोवेस्ट हमल आपका क्या हो गया साहरा का साहरा NIN क्या है आपका बड़ा वाला एनायन इस भीग एनायन इस भीग क्लियर एक दम और यह अलग अलग पीड़ के वैसे हैं तो यहां पर आप नोबल वाला कॉंसेप्ट नहीं लगा सकते हैं अगर यह की पीड़ के होते हो तो नोबल मॉबल का कॉंसेप्ट लगा देते हैं तो अब क्या होगा अनायन इस भीग ठीक है तो आप चले जाएंगे हम लेकले रिखता हम तो देर्फोर एलाइटू सीओ थीजियर लोवेश्ट थर्मल इस्टेवल्टि तो यह थर्मल इस्टेवल्टि क्या हो जाएगी लोवेश्ट हो जाएगी क्योंकि एनायन बड़ा है तो हम पोलराइजे एंगे पोलिवल्यजेशन सबसे ज़्यादा होगा तो यह थर्मल सबसे कम आई यह बात आपको समझ में आ गई होगी तो तर्मरी और चीज आप यह बात है बेटा हम आगे कह बाप रहे यह सब से चोटा होगा तो थर्मल सबसे कम इसकी होगी क्यों CO3 NIN CO3 NIN तो क्या होगा polarization factor होगा polarization factor होगा तो charge पर देख लो आप गेटिंग मैं पॉइंट और नोट तो साइज जो भी होगा पॉलेजेशन का फेक्टर यहां पर देगा जहां वाला question पूछ लिया CACO3 जैड़ अब यहां पर पॉलेजेशन वह मतलगा कॉंसेप्ट क्योंकि यह दोनों के दोनों एक पीरिएट की है अब जो जैडन हो गया जैडन तो होगे आपका तो पॉलेजेशन की बात जाएगी तो जैडन के अंदर पॉलेजेशन जादे होगा जैडन के अंदर पॉलेजेशन जादे होगा और ZnCO3 की thermal stability काम होगी कोवलेंट करेक्टर बूच लेगा तो ZnCO3 में कोवलेंट करेक्टर ज्यादे होगा और आप अच्छे से पढ़ रहे हो बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो मुझे को भी बहुत मज़ा रहा है पढ़ाने में अब जैसे यह वाला कोर्शन आ गया कि आरेंज दा फोलोंग और थर्मल स्टिमल्टी अब आपको यहां क्या करना है देखो N2 दे दिया है N दे दिया है यह स है कि मैं साइज के इनवर्सली प्रपोर्शनल हो अब जैसे जैसे साइज छोटा होगा लेक्टिस एनर्जी वहां पर ज्यादा होगी ठीक है साइज छोटा होगा लेक्टिस एनर्जी ज्यादा होगी तो यहां पर हम क्या बोल सकते हैं कि reaction of LiN3 to form to room temperature भी ठीक है तो यहां ज सबसे ज्यादा थर्मल स्टेवल्टी क्या होगी Li3N की होगी Li3N की थर्मल स्टेवल्टी क्यों सबसे ज्यादा होगी क्योंकि एन छोटा है छोटा एन है छोटा एन है छोटा एन है तो फेक्टर क्या हो गया हमारे पास लेक्टिस एनर्जी हो गया अब लेक्टिस एनर्जी किसके जाद होगी जिसके साइच छोटा होगा. है साइच छोटा होगा ए सायच छोटा किसे का लीधियम का तो लीथीयमiver so weekly सबस्केद अब इसका साइच छोटा होगा तो इसकी लेटेस चेली सबसे जाद हो लेट्टिस के डार्क लिपनच सबसे ज्यादा पाई आपको यह वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आ रहे होगी डियक्शन ऑफ एलाई पिलस के लिए एक्दम तोके अब आगे चलते हैं जैसे यह एक्जामपल दे दिया अरेज दा फॉलोइंग ओर अदर थर्माल स्टेवल्टी इन दोनों को थर्माल स्टेवल्टी होगी है अब यह अरुटा हो जाएगा अब यह अपना एक देगा यह जहां पर बड़ा एन दे दिया जब यह बड़ा एन ना आए तो हम पोलारीजिंग पावर के ऊपर प्रक्ष्चन अब polarization के inversely proportion thermal stability होता है तो आप thermal stability इसकी कम हो जाएगी इसकी जादे हो जाएगी आयोप यह बात आप बहुत अच्छे से समझ गियो अब जो भी questions है इनको आप बहुत अच्छे से यहाँ पर कर सकते हों के लिए रेखता है हाँ यह सिंपल आपको कोवलेंक करेक्टर के लिए मैं आपको पूबीता देता हूं चोटु कैटायन चोटु कैटायन मोटु एनायन जितना जादय होगा उतना ज्याधा कोवलेंक टिलिया और हां चल अब एक कॉंसेप्ट आता है हमारा को लेक्शन नमबर ये ठीक है अभी डाइपल मुमेंट हम नीचे वाले उसमें चप्टर पढ़ेंगे ठीक है हाँ अब आता है कुछ बच्चों ने पूछा सर्डिफरेंस बीच में एक लेक्शन के पीछे थोड़ा सा रहे गया था तो लेक्शन नमबर हम 10 पर आ गए तो जैसे कि कुछ बच्चों ने उसे पूचा कि सब डिफरेंस बीचे इस ट्रक्चर ये कहता है कि हमें पता होना चाहिए कि एक लोन पेर है और तीन एनेच बोंड है आप सिंपल सी बात है ये चार्ट ना मैंने आपको ध्यान से देखो कि अनसर सेब के बीच पर दे ना या जो मैंटर करें बीच ब आपको यहांग चीज होती है सेप एक चीज होती जमेटरी करें के लिए रिक्तशाए तो यहां पर हमने आपको एक पीछे चार्ट बनुअ रख खा है कि जो सेफ होते हैं जो मेटूरी होती है जो मैंट जो आती है वह आती है आपकी बोंसимु लॉन पिर सध्य यह ये स्टेरिक बनके साथ चाहिआ बताया गगी तो यह थोड़ी सी चीज यहां पर मताई गए तो यह थोड़ी सी चीज हां पर बताई गई थी उसके बाद गड़ागा एक चेप्टर रहा है ठीक का separation यहां बोन तूट के नहीं जाएगा सिर्फ चार्ज को सेपरेट करके देखा जाएगा यह नहीं कि आप डाइपोल मुमेंट का द्राव ने बोन तोड़ गया चार्ज को सेपरेट किये जाएगा अब यह ठीक है तुम बंदे हुए तो घर में हो घर का इतना हिस्सा तुम् सेपरेशन माइनस से पिलस की तरफ बिलकुल एक दम चार्ज का सेपरेशन माइनस से पिलस की तरफ होता है लेकिन पुराने जमाने से लोग से तक आपकेद को से यांव होता है जब होता है तरह से तक का आइनस से पिलस की तरफ लेकिन पुराने जमाने से लोग परेश से माइनस इसकी तरफ भी दिखाते हैं चार्ज का सब्सक्राइब तो केमिस्ट्री में एक अलगी नौम बना दिए कि लैस इलेक्टो नेगटिव से हाई इलेक्टो नेगटिव तक हुआ चार्ज सब्सक्राइब लिखते हैं चुले तो रिसेच पेपर की बात हो गई आप ज्याद है न क्ति क्लिए लिखता है च्छोटा कि फोर्विला अपर हम सकते हैं तो हम इसम देखर की वैलिजू है तो हम कह सकते हैं मुञ इफेक्टिव तो हम कह सकते हैं मूञ टो ऑ ठीटा की Genius के क्या होगा इंवर्सी में पॉर्शनल होगा आरे熱 चैज होगा ब संसे ज़्यादा चार्ज र। ऑन gebe सब्सक्राइब करें लिए अगर चार्ज के इसाब से तो है इसके यह तो उसमें डायपोल इतना जाद हो रहा होगा तो इसमें डायपोल इतना जाद होगा डिस्टेंस देखें चार्ज इंटू इस्टेंस अब बता है ना भी चार्ज इसटेंस के डिर्क्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस आप से देखें तो अपनी तरफ जाद है हम फेक्टर में से फर्स्ट प्राइटी चार्ज को देते हैं देंडिस्टेंस को देंगे यह बात इसलिए एच फ का डाइपोल क्या इसलिए बीएफ तरी का डाइपोल मुमेंट जीड़ो होगा क्योंकि रिजल्टेंड वेक्टर यहां पर आप इतना समझे लो कोई भी मालो आइडियल जो मैट्री है एक स्कॉर्ण प्राइमिडल को छोड़के आइडियल जो मैट्री जो भी होगी जिस पर लोन पेर द इतनी सी बात आप समझे यह कों सा पोलर होगा कौन सा नोन-पोलर होगा सीच होगा इस सारे और ओप्शन करके आपको दिखाये हुए हैं ठीक है कि और आप पढ़ए हमारे पीडियएफ से तो यह वड़े आपको बन जाएंगे चलते हैं ऑगे मिहां पूछा हुआ है दैपोल मुमेंट का इतना जाद हो रहा है तो यह हो गया तो यह हां चार्च टू के वेश सब्सक्राइब तो यह तो इलेक्ट्रों के बिस्पी वह प्लोरीन में ज्यादा चार्ज सेप्रेशन हो रहा है देन हच तु हो गया देन अगया तो ओडर ओफ डाइपोल मुवमेंट आप ऐसे भी निगाश रखते हो oh nice और अगया गया भी होता है और आपको पोलेंट करेक्टर निकाल निकालने फोर्माड अपिस फोर्मुले को आप क्नेक्त निकाल सकते हैं ठीक है, ऻोड़ा का लेंधी है, आप इसको करणा एक बार, एक बात आती है, hydrogen bonding, भईया, interaction जो होते हैं, वो दो टाइप के होते हैं, एक जो, dipole dipole interaction होता है, एक बंडर वाल forces होते हैं, बंडर भाल forces में आपका iron dipole interaction होता है, और dipole dipole interaction, अब समसेफ़ बात आती है, hydrogen bonding होते कि बंडर्वार्वार्वाल्पोrics इसमें निक भी होता है डाइपल डाइपल इंड्रक्षन के साथ सर्फ यह सथ ऐधोड्रोंड स्ट्रॉंग क्यों एक ट्रॉन को मद और बैद में जादा उसकी बार्डिक उन्दीब की वजए से और जादा इलेक्टरोन की तरह जब वह एक पुरा पूरा टॉन बन गया नौँ सोच एक आदमी के पाद में हैट्रोजेंट इसके फ्एक इलेक्ट्रोण है इस पेट्रो अकी प्रॉटर लागा तो अब इसके साथ तो कोई ना कोई हर कोई जुड़ जाएगा देखा जाए तो हम एच एच नहीं रहे गया एक प्रोटोन बन गया और जो प्रोटोन का इंटरेक्शन होगा वह किसी आयन डाइपोल या डाइपोल इंटरेक्शन से भी ज्यादा होता है वह एक चार्ज बन ग से चेंज होकर बैपर फ्रेस में वाटर ही रहे देट मोलिक्यूल के बीच का बंडरवाल फोर्स तूट गया है अगर कोबलेंट बोन्ड ही टूट गया तो वह मोलिक्यूल बैटर मोलिक्यूल ही यह वाटर रहता है लुक्रिड पर रहता है इसके बीच के जो फोर्स वो डूट में स्टार्ट होते हैं इनके बोन्ड को ही तोड़के फेस्ट चेंज होता और इनसे मैल्टिंग और बोल्डिंग पॉइंट का पता चलता है मैल्टिंग और बोलिंग अगर है हमने देखा है आठ किलो जूल से जादा जो बंडवाल फोर्स पाई जा रही है वह पाया जा रहा है उसको अलग से पढ़ना सुरू कर दिया अगर देखा जाए तो यह एक टाप का बंडवाल फोर्स है लेकिन हमने जिस कंपॉंड में देखा है वी एनरजी आठ कि सब्सक्राइब जितना थोड़े बंडवाल फोर्स तोड़ दिये तो मोलीकुल थोड़ा दूर दूर हो गया मतलब लुकिड में चला गया और आप जब आपने सारे ही भी भी बंडवाल फोर्स आपने तोड़ दूर दूर चले गए तो बैपर फेस में कनवार्ट हो जाता ह है किसी कंपाउंड के अंदर जितना ज्यादा मास होगा उसका बंडवाल फोर्स कंपाउंड में उतना ही ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा उस कंपाउंड का बोईलिंग पॉइंट होगा अगर आप से कोई पूछ लेगे हीलियम नियोन आरगन और जीनोन में किसमें ज्या का होगा कि जीनों का मास जादा है जिसका मास जादा है अब बात आती है भी यह एच और भी सिंपल यह भी एलेक्ट्रो नेगेटिव एटम होना चाहिए यह जिससे दोनों से जुड़े हैं क्लियर रिखता हूं अब कौन हाई होगा कौन लो होगा ठीक है उसकी हम यहां पर ब को लोंगी करेक्ट इन जर्नल ए ओप्शन इज करेक्ट भई एक्स क्या होगा कि दिशोशें इनर्जी जाद होगी यह तो एक फोर्स है यह लेकिन एक इस केस को छोड़ देना इसमें एक्स और वाई दोनों बरावर होती है यह केस आप लग से याद रखोंगे क्लियर दम सींपल है जब तक सामने वाले को यह एक तरसकिव तर्फ रखißt केटिमें हुआ हेरा जब यह रहग नगे टाफ यिजक टुर्कुन कंब जाए गा जब mająली यह एक्ड़ी लगव्की बाम से जोड़ा होगा एं ईसमांव इसमांवाली ऑल्चिछकुा यह एक्ड़ी पोलज attentive डायमंड दिखाई देगी, प्रोटोन दिखाई देगी, सामने वाली species इसको तुरंट accept करेगी, उतना ये अच्छा उस species के साथ में hydrogen bond बनाएगा, पहली चीज़, तो जितना ज्यादा electron atom atom A होगा, जितना लैस electronegative atom भी होगा, उतना अच्छा hydrogen bond होगा, ये अच्छा hydrogen bond होगा, ये proton दिख रहा है, तो ये जितना लैस electronegative होगा, अगर ये भी हाई हो जाएगा, तो ये अपने को भी छोड़ गया सकता है, तो अपने से bond तूटेगा, फिर तो ये type color बन जाएगा, इससे अप पर ये हो गई है, which of the following is the best, जो covalent bond से जुड़ा हुआ है, उसकी तो electronegativity high होनी चाहिए, तब बेस्ट है, और जो dot dot bond से जुड़ा हुआ है, उसकी electronegativity low होनी चाहिए, तब बेस्ट है, आप देखो, यहाँ पर इसकी electronegativity क्या होगा, जो किस से जुड़ा होगा, हाई electroneg सबसे कम है, तो f वाले की जो bonding होगी, सबसे बेस्ट होगी, I hope you are getting my point, आपने बहुत अच्छे से इस point को समझा है, कि लिए रख़दा, अब भी चोवदा, फोल गेंगे ज़दा, best hydrogen bonding, तो best hydrogen bonding का, आप इस पे खिताब देखो किसको दिया जाएगा, best hydrogen bonding का, यहाँ पर, यह भी होगा, यह बी होगा, तो best electronegativity item से यह हुआ, तो दो option कट कर दो, अब जब यह दो सेम होगया, तो यहाँ देख यह तो किसी दो गुरू विदेशी यह वाली आपकी होगई, that hydrogen bonding, यह आपका ketone होगया, यह आपका chloroform होगया, इन दोनों के बीच में हाइडोज, तो यह आपकी intermolecular होगई, intermolecular hydrogen bonding, के लिए एक दम, ऐसे ही आपके बहुत सारा एक्जामपल यहाँ पर दिये होगा, कौन यह nitrogen क्या होगा, elektronate atom से जुड़ा होगा, यह oxygen आपके hydrogen bonding करेगा, तो यह जल्दी से water molecolis से जल्दी जुड़ जाएंगे, लोगों को लगता है कि छोटा है, water molecolis को घेड़ लेगा, यहाँ पर तो आपका बंडरवाल फोर्चस लगा है, यहाँ पर आपका hydrogen bonding लगा है, तो NH NH4 is the more, NH4 plus is the more soluble in H2O than N, N इतना अच्छा soluble नहीं है, जितना अच्छा NH4 plus है, ठीक है, which of the following is more soluble inverter, आप आप यहाँ पर देखो भी कौन best soluble है, तो RHOH bond को इससे यह atom A हो गया, यह atom A हो गया, atom A is better, high electronegative, atom A is the less electronegative, तो यह अच्छा soluble है, तो alcohol पानी में अच्छे से इसका भी आप ऐसे ही एक केस होता है, तो density of ice में आप कभी-कभी molecule भी पूछ रहेता है, कितने molecule होता है, कितने नहीं, यह question CSIR में आया हुआ है, इसका structure कैसा हो जागा, फ्लोरिंग पर दो लोन पर रहेंगे, लोन पर रहेंगे, तो यहाँ पर थियोरी लग जाएगे, तो य सब्सक्राइब का कौन सा स्टॉक्चर करेक्ट है, यह वाले स्टॉक्चर है, ठीक है, यह question पूछा हुआ था, C वाला, कोई लोन पेर का हमने के, वाल्ड रहें वाल्ड पर पढ़ा ही चुके है, कि बेसी सिटी में आपका क्या होता है, क्या नहीं होता है, यह 10 लेक्चर थ आया है, हाफ आवर का, लेक्चर 2 का एक वीडियो आया है, 3 का एक वीडियो आया है, 2, 3 का एक आया है, 4, 5 का एक आया, 6, 7 का एक आया है, ठीक है, यह आपका 37 मिनट का वीडियो है, यह एक गंटे के दो वीडियो है, तो यह धाई गंटा और तीन गंटे और आज का एक डे में आपकी पूरी पूरी जी पूरी कंप्वी देखना हो देखना हो चार Ghan असली यह लेक्चराए में थे लेकर में कम्प्लीठ बोन्डिंग यह का वर बीटी वाला पार्ट पोरा काblesा है आप इसको देख सकते है आप इसको कर सकते हैं और इसमस्त्य सबसे पहले चलते हैं अपने कहा सबसे पहले केमिकल बोंडिंग सबसे पैले यह हमने लेक्शन नमर में पढ़ाता इसको पूइंट रठी कर लेता है आपको अबर लेपिंग एरिया देट इस वान तूफोर ठीक है एससालवेज सिग्वाबोंड यह सारे पुइंट हमें किलियर है यह हमने लेक्षर नमबर टू में यह सारा का सारा पड़ा था याद हो तो आपको आपको रिवाइज कराता हूं लेक्षर नमबर टू में हमने मिला करके पड़ा है सारा का सारा थिरी और फोर में मिला करके पड़ा है यह सारा ड्रेगों का एंवी पी आर का पांच और छे में मिला करके पड़ा है परसेंटेज करेक्टर छे में मिला करके पड़ा है बोंड एनरजी ओवरलैपिंग यह हमने लेक्षर नमबर साथ में है तीक है हमने पढ़ा है साथ में का यह भी आपको PDF में अवे लेवल होगा जब आप इस पूरे नोर्स को पढ़ोगे तो देन यूवी फिल फाउंड ना कैमिकल बोल्डिंग जो एरी एज़ गाइज यह सारे लेक्शन ना शेयर करना मत बुलना यह फुल एक देन एक देन एक्टिव है वह से मतलब मैं कहीं बोल होगे चैटिफर का एक्जाम हो आपका हायर एजुकेशन लेबल पर आपका कोई भी एक्जाम हो पार्ट वन में इससे बहार कोश्चन नहीं आएगा आयो प्योंट आपने पहुत अच्छे से इसको समझा होगा और इसी के साथ मैं अपनी बारी को ब्राम देता हूं थैंक थैंक यू सो मच अब हम चलते हैं अपने सेकंड लेक्टर की तरफ जो हमारी सीरी चलिये केमिकल बॉन्डिंग की मैं एजुकेटर कुल्दीब गर्ग आपका स्वागत करता हूँ और आज मेरा स्टार्ट हो रहा है केमिकल बॉन्डिंग का लेक्टर नमबर टू मैं आपको इच्छोटा सा अपना इंटोड़क्शन यह पर देता हूँ इभी तोक आप मैसल मैसल्ग्टर कुल्दीब गर्ग I am the educator on this platform that is India largest learning platform मैसल्ग्टर कुल्दीब गर्ग an academy educator in CSIROGC in NET since February 2020 PhD in Chemical Science from CSI Renphil I am taking Molecular Engineering from IIT Delhi MSC in Chemistry from CCS University many times qualified national level exam CSIROGC NETGATE I have teach these 20 topics on this platform यहां पर मैं chemical bonding अभी आपको पढ़ा रहा हूं YouTube sessions में यह आप 20 topics मेरे साथ complete कर सकते हैं on academy पिलस और iconic subscription लेकर के भी अभी फिलाल हमारा जो चप्टर चला है वो बोंडिंग पहला चेप्टर हमारा यह बोंडिंग चल रहा है तो इस बोंडिंग चेप्टर को मैं यहां पर complete कर रहा हूं YouTube session पर तो उसका लेक्षर नमबर टू है तो हम चलते हैं अब लेक्षर नमबर टू की तरफ ओके तो नाओ लेक्षर नमबर टू अब लेक्षर नमबर वन हमने पिछले जो लेक्षर था उसमें हमने complete किया है बहुत अच्छे थे लेक्षर नमबर वन में हमने सारी चीजें पड़ी थी जो बेसिक्स थे यहां पर हमने complete किये आज हमारा जो सेकंड चेप्टर है जो सेकंड चैप्टर है डैट इच कोल्ड ओवरलैपिंग तो हमने पहले चैप्टर में हमने सारे और्विटल सीखे थे कौन सा और्विटल कैसा दिखता है किसकी शेप कैसी होती है तो यहां से नमें स्टार्टिंग करें की तो सारी चीजों का दूसरा लेंचर नमबर तू कैमिकल बोंडिंग लेक्टर नमबर तो है अगाशा नमब तो तो अगया जाता है जो हम मेजर करते हैं थे बोंड की स्ट्रेंथ को बताया हमारे पास तीन थरह के मोंड हो थे जबनलीब सिग्मा पाइएंड डैल्ट अब कब sigma बनेगा कब pi bond बनेगा कब delta bond बनेगा तो हम इस चीज़ पर प्रकाश डालते हैं तो सबसे पहले हम sigma bond sigma bond क्या होते हैं? sigma bond वो होते हैं जहां पर overlapping area या overlapping zone भी हम उसको बोल देते हैं जहां पर one जैसे कि यह कि दो से दो S orbital आपस में मिले और केवल दोनों लोग जो भी नहीं उन्होंने एक zone बनाया उनका अपना एक zone बना ऐसे ऐसे दो nuclear axis हमने किसी भी एकसिस पर डाल सकते हैं इस पर तो किसी दी एकसिस से इंटर नुबिलियर एकसिस डाल लेंगे चाए एकस हो चाए ज़ा बाई हो जयडो तब भी आपका में से sigma bond हो पार यहां पर दो फेस के हम बात कर सकते हैं अगर हम constructive face होता बीवीटी में नहीं करेंगे इसकी चर्चाह हों कहा करेंगे एमोटी में करेंगी जब पिलस-mínस बंके अबी तक हमें सिर्फ इतना ज्ञान एश थीरिके साफ से कि पिलस-पिलस फेश को मिलाना माइनस माइनस फेस को मिला तबी हमारी ओवर लेपिंग हो और ने निगेटिव ले सकते हैं यह को इधर से हुआ को यहानरा पर वालजी इंगेelf निया को वेहान से क्όल के यह फुल्द कितुन सब्सक्राइब नहowen यहां जोन की आया सकते हैं कि अस сделखना पडइगा यदि हम नीचे अठा़ कौलब कर देते हैं कि एकस लेंगे y लेंगे या जैंगे तो इंटरनुकुलिर एक्सिस यहां पर हम एक्स लेते हैं तो हम इस ओर्विटल को पी एक्स लेना पड़ेगा अगर हम पी भाई लेंगे तो यह चेंज हो जाएगा तो वही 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 दिसक्ता अभी नीचे करेंगे सारे एक और सबस्क्रा पर टो तो पील कैसे जूद सकते तो पी ओर्विटल साईवाई जूद सकते जब साइडवाई जूदंगे तो इतले पसी बीकम दा ओवर्लैपिं कि में पोड़ा वाभिक में नाम आपको नाम निए डाला जश्ट मैंने वहापपर पी के बीको हिनाम निदाले वहाज जो डिका है अब हम कर दो डोनी को मिलते हैं तो दोनों नुकलिएस सबस्क्रेद्स पास होती जो एक्सेसज है त्यस जाती उसे-इंटर-Nookle dł eso केंसे मिलेगा नहीं कभी बहा टाशेर्वन करें तो मिलेगा नहीं कभी जब पाइब बंड मिलेगा आपको P orbital से को बिले रहा यहां पर आयां पर एकस्से कोई इस यहां पाइक से पास होती है रही है यह को पोजेक्टिव वाले पार्ट को पोजेक्टिव वाले सब्मौम्हाइब एक जोग यह बना तो हम कह सकते हैं तो हम कह सकिता हैं पी से विट से पियोन बना इससे भी फाइब बना िसको नाम भी जattering का है ऐसे हमाद्र हो सकता है अगर हम देखें गूब अब सम्वोगल मां डबनबल है यह सिंगल फेस को पोजटिव नेगेटिव फेस के साथ में ओवरलैप कराया एक जोन बन गया तो इसी को हम बोल सकते हैं देगा टू जोन फिलस पिलस मांच मांच तो हम कह सकते हैं यहां पर दोंड बनी दोनों पाई बॉड और दी पाई नहींद यहां Major तो पहले मैंने आपको सारी बस्टाइए किवए ग्री आववंगे रिए अब उसके दियाुं आफ नाम भी इंए मेंचे बताएंगे कौन सी एक्सिस पे कौन सा बनता है यह बहुत जरूरी है पढ़ना यह सबसे ज्यादे इंपोर्टेंट रोल पिले करता है कि यह कुश्चिन आया भी हो आए कही बार बड़े-बड़े एक्जाम में कि किस एक्सिस पे कौन सा बनेगा चले आगे ना बिटमीश यह एक डी ओर benefiting cloud का कुंडली से कुंडली मत मिलाई positive बाले से positive बाले मिला एक एरिया यह दूसरा रें गए बन गया negative बन गए लोगो नेकिटेपले से इस को यह दो Nucleos से जाती हुई यह एक और की इंट नीकुलियर एक्सी है तो ओवालापिंग एरिया दो वे हमारे दो वह प्रॉप नाच गोर्म का डी पाइस और दी से फाइ बी यहां पर हम ने इन चीज चीछ पी पाइ बनी पाइब और दी पाइब पाइब बात करें तो यह बनाएगा डीपए बनाएगा डीपए डीपए बनाएगा और डीपए बनाएगा है ठीपए भान इस सब्सक्राइब के देखा उप प्रप्ति की तरा भी हुए है यह की ऑर बितल आपका यह है जो बिल्कुल इस तरीके से लगों यह जो भी यह पॉजेटिव लोग हो गए यह जो बिल्कुल इसके उपर सहा एसे हाथ से तूसरी लोग आ के साथ सूटалась हो रही है यह दियूबितल उप्र विपकर एक दियूSpilething nowutet के साथ दूनों हाथों को ऊपर रखते हैं नेकेटीफ से मैच हो रही है फिर पोजेटीफ से मैच हो रही है जाकिन को हुपर नागेटीव शूसुक्त है ठीक है तो यह हांपस overlapping area आपके कितने होगे four overlapping area हो गया है तो that four overlapping area इसी से बनता है हमारा डेल बॉंड तो आप अच्छे से समझेगे कि bond कैसे कैसे बनने है अगर कोई single bond होता है that is sigma एक sigma double bond होता है एक sigma अब ऐसा नहीं है कि देखो यह theory BBT कहती है कि अगर कोई double bond होता है पाई भी होता है जो कि एक sigma बोन जो बनता है वो पाई भॉन्ड भी हो सकता है we are talking about only BBT अभी हम BBT की बात कर रहे हैं तो BBT की जन्रेल बात करते हैं तो हम कहते हैं जो single bond होता है जो double bond होता है सिग्मा और पाई होता है एक ठीक है C2 में पता पड़ेगा कि जो दोनों bond है जो double bond है दोनों के दोनों पाई बॉन्ड है यह भी पूरे पूरे पाई बॉन्ड से बना हुआ एक पाई बॉन्ड उपर एक पाई बॉन्ड उपर एक अलाग चीज है वह MOT में हम जो BBT के जाएंगे उसको जाएंगे वह MOT में पढ़ेंगे तो प्लीज जैसा होता है मैं यूटूब पे मुक्सवच पढ़ने के लिए तो आते ही आता है लेकिन पढ़ने के सब कि एक पार्टिकल आएगा तो यह बात मिल्कुल हखीकत है मिल्कुल के मिश्च भी पढ़ते हैं हम ल दिया है चलो आगे चलता है इसी के साथ यहां पर हमने देखा कि सिंगल डबल बॉन ट्रिपल बॉन में एक सिग्मा एक दो पाई और अज आपको क्वाटरफोल बॉन होगा मैक्सीमम एक एक जम्पल देखा गया है जिसमें पांच बोन पाएगा है यह एक्जम्पल पूछ पाऊ धुकाऊंच XML पाऊनपाइगा है अब बात करतें इंटर नुकलियर एकसी कैसे ब Baker कैसे नहीं इंक्षी सोथी है उसको इंटर नुकलियर एको surtout करहा हो और शेंग हालग कि यसी सबसे पहले क्या तो में जई तो नहीं करेंaba किसी ओर को मेंशन कर दिया तो आप उसको internuclear exis मानोगे अगर internuclear exis मेंशन कर रखी है तो उसी को मानेंगे जो दे लग ए बिलकुल यह बात हमने बील्कुल अभी ताजी ताजी आपको दो भी बहुत बोली भी है कोई डाउट भी नहीं है अगर हम बस सब पहले देखो हमने आपको पहले होता है अगर PX orbital माल नो यह कोई हमने एक एकसिस लिए एक एकसिस पर एक हमने P orbital बना है तो कौन सा P orbital बनेगा PX बनेगा बिल्कुल along the axis होते हैं PX orbital दूसरा orbital भी इसी axis पर आपको बनाना पड़ेगा along the axis PX orbital तो मैं जब इन दोनों लोगों को मिलाएंगी तो सिर्फ एक ही तो overlapping zone area बनेगा डाटिश को सिग्मा बनेगा अगर PX का मिला PX के साथ किया जाएगा डाटिश को सिग्मा बॉंट इसको समझ रहे हों कि लिए रेक्दाब दूसरा अगर PX को PX को हम Y-axis पर मिला है सपोज यह X-axis है यह कोई आपकी Y-axis है यह हमारी Z-axis कि लिए रेक्दाब तो पी एक्स तो आपका यह बनेगा अब इसको बीच में यहां से भी लिए सकते हैं इसको थोड़ा सा मैंने इसको मैं से भी दिखा सकते है कि सपोज यह आपका X-axis होगी इसमार यह आपकी Y-axis है तो पी एक्स यह बनेगा करी बनेगा तो यह जाएगी अब दूसरा और विटल भी X-axis पे रखा होगा तो दूसरा और विटल भी पी एक्स पे रखा होगा Y-axis यह जाएगी जब इन दोनों के बीच में मुलाकात होगी तो यह साइड़ वाइज होगी के नहीं होगी जब साइड़ से ओवरलैपिंग होगी तो यह दो ऑवरलैपिंग जोन बनेंगे के नहीं बनेंगे मैंने इसको एक्स मान लिया जिससे औ पी एक्स और पेपर मेंशन कर दे कि वाइज इंटर्नुक्लियर एक्सिस से जाएगा इट विल इन पाई बॉंट सेल चीजद अगर पी-ए-क्स आपका जर्टिंतर्नुक्लियर से जाओ सपोर्ज मैंने इसको एक्स माना डोद्र भी तो मान सकता तो जर्लबाए जद से भी जाएगा डी यह च्छी आखना है कि अगर री एक्स और एक्स और याज़ी यह एक्स भी ऑनुप गलेज़मों सेम इक्सिते सिग्मा वह जनुट ऐसे जिसने का सब्सक्राइब ग्रोटेज़ में तोभर काइस कर सकते हो प्य से जो वाक्षिपोंन बनेगा और बागी दोनों एक्सिस पर पाई बोन बनेगा तीसरी पर अब पॉयंट पर लिख सकते हैं तो अब सेम चीज अब यहां पर भी आ जाते हैं तो आइसा भी कर सकते हैं कि हम PX Axis को S Orbital के साथ भी हम करा सकते हैं विल्कुल एकदम फिरी आप सर अगर PX को S Orbital के साथ में करें देखो अब सपोज यहां से कोशन बन सकता है कि यह PX Orbital है इसको S Orbital पे X Axis से ही किया तो ठीक है सिग्मा बन बन गया लेकिन इसको अगर Y Axis पे कर दिया होता वह यह PX Orbital है यह Y Axis है और Y Axis पे हमने S Orbital को इसके साथ कर दिया थी कि कर दिया अच्छी बात है जब overlap करेंगे तो यह positive होगा तो यह positive होगा तो मैंने S Orbital पोले कर पोजेटिव लिख लिए है तो जब S Orbital को पोजेटिव लिखोंगा तो condition क्या होी यह पोजेटिव होगा यह S orbital पोजेटिव लोग तो मिल गई लेकि यह नेगेटिव पोजेटिव भी मिल गई जिसकी वज़े से क्या हुआ जितना bonding character आया जितना constructive character आया जितना ही destructive character भी आ गया तो bonding भी बन गया उसका anti-bonding बन गया तो देट bond is cancel out तो कहेंगे नो बॉन्ड फॉर्मेशन इसलिए कहते हैं यदि किसी भी और्विटल की बात करें तो पी और्विटल घ्यान देख समझे इस बात तो अगर S orbital के साथ overlap हो रहा और उसको कोई bond बनाना है तो यह बात भी यहां से निकल के आ गई यदि कोई भी PX orbital है या PY orbital है PZ orbital है इसको S orbital के साथ में overlap होना है तो इसको अपनी ही axis पे इंटर निपिलियर एक्सिस पे ही जाना पड़ेगा तभी सिगमा बोन्ड का फोर्मेशन होगा अधर बाई आपको यह बात बहुत अच्छे से समझे में आई होगी अगर नहीं आई तो कमेंट आप कर सकते हैं ठीक है नीचे घी स्कॉर्त यहां पर रहुंगे यहीं डिएग स्कॉर उच्बार तमण गे करके स्कॉर्माइडी की सांसरॆं क्यों कि यहीं लोग आपकी व प्लाएगी तोुक्र यहीं लोग हो पाएगी तो इतनाई रिए पहल य-axis पाएगी तब भी आपकी एक ही लोब हो पाएगी क्योंकि x-square y-square y-axis अब आपने ले ली तब भी आपकी एक ही लोग हो पाएगी लेकिन जब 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 आप जब जब आपस पे ले जाऊँगे तो जब ये- उपर की तरफ होगा तो यह एक्स वाई प्रेथ लेगो नीचे भी आपका क्या हो एक्स वाई स्वाई प्लेड शनी है जिई बिध्क अगर हम dxy dxy को मिलाएं अब देखो यहां पर चीज़ें बदल जाएंगे इसको मतलब यह नहीं कह सकते कि dxy dxy को मिलाएंगे तो आपकी x-axis पे जो मिलेगा वो आपको sigma bond मिलेगा अब यहां पर यह पाई हो जाएगा लेकिन z-axis पे आपको इस चीज़ को भी मांगे दिखाते देखते यह नहीं कि जब dxy dxy को मिलाया गया क्या चीज़ होते हैं अब आउपपर कर देगी px p y p z तो इस टाप यहां पर चीज़ें कि यह बदल जाए नहीं कि जैड एक्सिस पर यह उप पर चारों की चारों मिल गई भी लेकिन ऑऊ इक्सिस पर पे क्या हूं यह एक्सिस से जी के यह ऐसे हैं फोल्ट कि को बिकूश गोर्द यह ने उलमाने सरे गहां तो बेटा जी आई होप आपको CSI ने पूछा था एक बाग कि डेल बोन फोर्मेशन किस से होता है और आंसर में सिरें डी एक्स वाइड को करेक्ट ओप्शन कर दिया था बट डेल बोन फोर्मेशन डी इस स्कार वाइड स्कॉर से भी होता है यहां पर जो डेल बोन का फोर्मेशन होता है और उसने पेपर में में नहीं किया था तो करेक्ट ओप्शन दोनों थे डी एक्स वाइड फिर बाद में करेक्ट ओप्शन डिक्लियर किया था चलो जैसे मैंने यह एक्जमपल में आपको दो देई चुका हूं कि अगर पी एक्स को जाना होगा और यदि इसको सिग्मा बोन बनाना होगा तो एक्स पर ही बनाना होगा देख़ए यह बात हमने करें पी एक्स है एस वर्बिटर के स जरनली हम क्या देखते हैं स्ट्राइंद में तो इच्ष्ट जो हम सिकेंगे वो फाले सिगमा और पाई के लिए सिखिंगे इसके लेसी किड़ी। यह जोटा है लेकिन इसके अंदर डारक्शनल्टी नहीं होती जैसे आपने पी का देव और दूसरी उसकी डारक्शनल्टी साइज जितना कम एनर्जी का होगा उतना ज्याद है अब पेपर में कुश्चन यह आता भी प्रावर्टी किसको दी जाती है अगर साइज छोटा है तो सबसे पहले आप साइज के बीस पर ही आप उस और लैपिंग स्ट्रेंथ को बताऊए सेकिंड आप डारक्शनल्टी बता तीसरी चीज आ जाती है इंकलाइंड नेचर अब इंकलाइंड नेचर होता गया है चलो इस बात को हम सबसे लास्ट में पढ़ेंगे पहले इन दोनों पर प्रकाश डालता है ठीक है हम सबसे पहले साइस देखेंगे फिर डारक्शनल्टी फिर इंकलाइंड नेचर तो कि यहां पर क्या हुआ है उसने एंड की वेल्यू नेचर अगर एंड की वेल्यू देता तब इता है हमें क्या पता है एसे से कों से और्विटल्स के यहां जो आंसर बैस्ट हो जाएगा डैट को पीपी की ओवर लैपीं तो यहां पर एक में डार्शनल्टी नहीं दोनों मे आसे और सबसे लाष्ट में क्या हो जाएगा एस एस की और यहां को नहीं था तो इंकलाइक नीचर वाला इस इसह यूपने डे até नहीं तो नीचे हम अटकर थे सबसे पहले भी इसको सबसे बाद मिले जाओ यह इसका एक्जिस्टेंस नहीं तो इसकी तो इसकी तो सबसे कम होगी तो सबसे कम में रख दिया यह अब आते हैं यहां पर जहां पर एकी वेलू दी हुई है देखो सबने की वेल्यों लि कुछतने दी यह सब आक़ा धिरत हने अब ओन यहां पर दे रख्याम है अब आफ में से तो वन एया अब 2 पी में इसको अपर नमबर पर यह नबर पर तू एक सागी है को नहीं आप बाद कि तू एस तू पी और डूपी तू पीए भाव उस तो शिवस्टवाइब T20 बहुत समझदार बच्चे क्या करने वाले को कुए तो पी दोनों आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया है आपको अपर कोई दिक्कत है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं कि वानेस दोनों में कॉमन है और हाँ ठीक है अब बात आती है हमारे पास इनक्लाइन नेचर की अगर हम इनक्लाइन नेचर की बात करें जब पी और विटल पास आते हैं तो इनके नुक्लियस भी बहुत पास आ जाता है यह जतालं मुट्राइन सब्सक्राइब है यहात झोर यह और किसी से दोस्ति अच्छी ना किसी से दुस्माजी अच्छी एक मतलब मैं कि दोस्ती बहुत जाते है तो भी घाद पास आ जाते है और रख। जब दूर चला जाए किसी काम का नहों तो वह जाद लिकत होती है तो सेव कॉंसेट यहां पर आपका अप्लाइक किया गया है पीपी में क्या हो गया है कि जब पीपी की ओवलेपिक हो ते दोनों नुकुलियस इतने जादे पास आ जाते हैं यह पोजेटिटिव पोजेटिव इस वाले केस में क्या हुआ कि यह दोनों एक दूसरे के इतने दूर हो जाते हैं इतने दूर हो जाते हैं कि इनके बीच में फोर्स ऑट्रेक्शन ही नहीं रहता है अब यह प्रण बनाते हैं के नुकुलियस को जादे दूर चले जाते हैं तो यह भी सही नहीं है यह ठीक नहीं दिस्टेंस से मैटर करती है तो देन डी पाई डी पाई यहां पर मोंड क्या हो गया कि एक बोर्स तो बिल्कुल सीधा ख़ाती और बिटन तो बिल्कुल इन सी होता है यह थोड़ा सा क्या होता है तो अब यह जो डिस्टेंस है एक मैंटेंग डिस्टेंस है ना तो बिल्कुल पास है ना दूर और यह जो ऑवरलैपिंग होती है यह इसी को इन प्लाइंग निचर का लिया है जिसकी वज़े से जिसकी वज़े से बीपाई पीपाई बो लडाई तो कभी नगभी होगी तो सबसे बेस्ट मोंडिंग आपकी डीपाई पीपाई सेकिंड आपकी पीपाई पीपाई अब इसी को हम देखते हैं कि इसलिए पीपाई पीपाई को हमारे हाँ पहले प्राण दी गई है आप देखो पोस्ट्ञ भाई आ गया है औरे इनको आरेंज़ करदो जो आपकी ऑवर लेपिंग के ओडर में तो जरा देखते हैं सबसे पहले टू पाई टू पाई टू पाई ठीडीपाई ठीडीपाई ठी एहां रहा है तू यहुत पाई टूपाई यह टूपाई टूपाई लोगन की वेल्यू सब से कम है तो सबसे पहले तो यह आजाएगा अब टूपाई फीपाई भाई तो पहले प्राइटी यह है पिर इसके बाद में आपका थूव अब अब बचे ये 3, आप बहुत अच्छे से समझदार हो, तीनों का N-Number बिल्कुल सेवे हैं, तो सबसे पहले Ppi Dpi को priority, then Ppi Ppi को priority, then Dpi Dpi को priority, बहुत अच्छे से questions हमने कर दिया, overlapping आप कभी भी दोगा, नहीं मिलेगा, ये lecture आप जरूर बढ़ना है किसी के साफ, ठीक है, जोगी ऐहां पर नहीं को बढ़ेगा तो स्ट्रेंथ कम्होंगी जैसे जैसे की Estevelle बढ़ती जा रही हैस्टें कमो रुटा है जब आपका डेल हिंगा तो जैसे स Ad brag बढ़ एगा तो निरी दोड़ा रहती तो एहां पर जमा마ग जहां डेल ग दोड़ा फोगब सब तन एमसेने सब्सकेश प्रणाव इसी के साथ हम ने सैंड लैक्टर को भी खतन कर दिया हैै तो भी दूसरी लेकेश्टर में हमने सबसे अब कर देब कि और और बेख्टेट करता हूं और और यहां पर पिछले चार साल से अनकेडमी पर अपनी सिवाय दे रहा हूं के लिए मैं यहां पर अब तक 20 टॉपिक्स आप लोगों को पढ़ा चुका हूं अपने रिकॉर्ड डॉन लाइफ शेशन्स में यहां पर अब मैं जो यूटूब पर मेरा जो वीडियो चल रहा है वो केमिकल बांडिंग आप लोगों को कंप्लीट करा रहा हूं और अब तक पूरी करूंगा कि यूटूब शेशन में भी सबसे पहले यहां पर क्रूंडिंग करते हुए चलेंगे चलो सबसे पहले बोन दिखने में यहां पर पहुंच गए इन यह कंशन में पर पहूंच गये तो सबसे पहले और जिवारे इन के दिमाग में पॉसिबल हो सकता है और आपका इसकोरफ़ाइन के बाद में यह आपका तेडरा टेंप इनुने सोचे सथे जाए अगर ती चप बी बराबावार रखी जाए चारों कि भी नगी लिघ procedure is Possible. ठीक है तो जब इसमें तीर इस पॉसिवल्टी की बात करें तो इन्होंने थी फोर से इन्होंने डाइकलोरोमीथिन बनाया जब डाइकलोरोमीथिन को देखा कि अगर उनकी स्ट्रक्चर स्कॉार प्लेनर ये प्रामिडल होती तो इस पार में भी आपको दो टाइप का को इस के तो पॉसिबल ती तो इतना हमें पता चला तो स्ट्रेप्चर स्ट्रक्चर जो होई ट्राइप्र हो यहां से अब पहुचिए ठीक है तो उप से लिए पढ़ा है अब तक इसमें सारे में जू लिख्थ और आपक को आपका यहींतर निक्ता है कि अब यहे तो उसी की में रूप रेख आप लोगों को यहां पर रख रहा हूं अगर हम छोड़ी बात करें जनली पूस्ते हैं तो चारों बोंड लेंद एक जैसी है तो पॉस्टिवल स्ट्ट्टर सामने आए इस बात की पुष्टी साइंटिस्ट वेल ने की थी ठीक है साइंटिस्ट क अगर आप जहां से दोखो तो अगर यहां पर बनाना भी स्टार्ट करें इस टेक्चर के साथ तो इसके अंदर छे एंगल होते हैं कि यह आपके टैट्रा एंगल दूसरा एंगल के लिए तीसरा एंगल और यह तीन तो एंगल उपर दोगे चोथा एंगल पांच वांगल और यह पीछे से बूंड रहा जो आएगा च्छा एंगल तो निकाल कैसे देगो तो सिंपल सी बात है कि आप नंबर ओंड एक फॉर् पांड जाते हैं। लोगे सब्सक्राइब 30 को दिखाइब दिखाइब देरोंगे तरफ से पांच नीचे की तरफ से तो दस नाइन टीक होगे सब्सक्राइब निकलते हैं तो टोटल जो मों भी सिंख्या होती है यह कोंटी वन पाई जाते हैं इस वाद की पुष्टी जो करता है यह फॉर्मूला करता है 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 यह जो फिनोमीना यह फिनोमीना है इसमें पर चीज नहीं है तिक इस यह फिर जीए फिरी वी तो हमने जब देखा कि छो चीरी बोंड है तो सारे के सारी इकवल है जोंटे से एंगल है बड़ जम करने पहुंचे तो ठीक है हमने एक electron को excitation theory से आगे भी पहुचा दिया अब जो चाल hydrogen जुड़े तो चाल hydrogen कैसे जुड़े 2s और 2p के 3 orbital 2s का एक orbital तो एक hydrogen का जो overlap हुआ वह 1s और 2s के बीच में हुआ बागी का जो overlap हुआ 1s 2p का हुआ 1s 2p का हुआ 1s 2p का हुआ यहीं तो कहना जा रहे हो hydrogen का 1s और 2p orbital का बन गए अब इसका मतलब क्या हो गया अगर हम अभी तब overlapping के concept पे ही बैठे रहते हैं तो overlapping का concept ही कह रहा था है कि CH4 के जो 4 bond है CH4 के जो 4 bond है इसमें एक bond की overlapping है 1s और 2s की बागी सब की overlapping इसकी है 1s और 2p की 1s और 2p की 1s और 2p की जिसकी वज़े से 3 bond तो मजबूत होने चाहिए थे और 1 bond भी होने चाहिए इस्ति हमें ग्लीट कम होनी चाहिए मखल़ मद पाह्ती बाइब होने चाहिए यह कंवहर होने के वह होने चाहिए इक bond का कि ज味 Kia 7 ऑनप ज्रसफी ज्यादा होगी और युशली इसको रिसाच्टस करने के लिए आट ईनर्जी देनी बढ़ेगी इस बट ऐसा नहीं हुआ CH4 के चारों बोन्ड की जो एनरजी थी वह सेम थी अब इसका मतलब क्या हुआ कि अभी तक हमने कुछ गलत पढ़ा है overlapping is not a completely concept overlapping के बाद भी कुछ ना कुछ concept छिपा हुआ है तो वह concept क्या छिपा है that concept is the hybridization कि अब किसी भी concept की नीड है compound की geometry किसी और concept की नीड है compound की geometry को explain करने के लिए polling आया और उन्होंने बीबीटी दी बीबीटी एक hypothetical hypothetical theory और means compound बना हुआ है जब हम बस सोच बता रहे हैं कि ऐसे हुआ होगा जब orbital एक ही सोच है और सारी theory भी एक सोच है तो सारी theory भी अपने आपने कहीं नहीं है यह सोच है बीबीटी ने कहा कि एच ने different orbitals से बाउंड बनाया और यह सब सेम energy के हैं तो कहीं ना कहीं orbital की energy में यह प्रम आ गई हैं क्या redistribution होगा और एस एस ना रहा पी पी ना रहा एस और एस ना रहा पी और पी ना रहा दोनों मिलके अब यह और बीटल ना तो एस रहा न पी पी रहा यह और बीटल अब सब्सक्राइब करने के लिए होता है यह नहीं कि किसी ना किसी जोमेटरी को टेन करते उस जोमेटरी से है लेकिन रियल फैक्ट ही है कि कम पाउंड अपको जिसमें आके चेहर पर बैठाओ तो किस पोजिशन में चेहर पर बैठाओ इस सभी जो अब जो भी हाइविट होने होंगे जो भी अड़ी मुड़ी होगी वो इसके हिसाब से मुड़ी होगी मेरे सदेल की सिंबल सी बात है चले आगे को करेक्ट ओप्शन दी ठीक है एक ओशन आपको समझ में आ गया होगा अगर हमको जो मेंटरी के एंगल नहीं पतांगे तो वी केंडोट कैंक कैल्कुलेट आई सोमर ठीक है तो आई समर की बात है किसी भी चीज को जम जो मेंटिक आई समर देखते दो दो चीज़ों पर डीपेंड करता है एंगल डाइटरल एंगल यह फूरा सा अलग हो गया है कशली है एक काल्गूलेशन वह जो मुक्स में दिए खिए आपकते में जो फोर्मिला उता है कि निकालते हैं इसको इस इस से निकालते हैं इस अटार इस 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 तर्फरक्टर तो हम लेते हैं किसी भी कंपाउंड ले वैलेंच सल के लेक्ट्रन यह मोनोबलेंट स्पेसिज लगे होगी उस मोनोबलेंट स्पेसिज को माइनस कैटाइनिक चार्ड पिलस निक चार्ड दिवाइड बाइट तो यहां हरे आदे से हमें एक इस्टेरिक फ्रेक्टर बहिए जाता है चार्ज ओफ गैट n एकल तो .. genetically थाथ लिए धु के लिए मैंड उफ मेड बेटा किस में लगता है क्यों है कि अस्टेरिक नब्र जो ह待ता है मैंड गूरूप में वह सोता है last March य। इस निवन कि म CEO पड़ती है तो, तो मेंटन रिजैन लिए या नियमंग कि अपकर कोको भी जांगे इसको बादा ने फिर आलों अभी हम यह पीलोंग का या फिर ये यहां फिर या पृश्टेजैन स्टेरिक पूला जाएगा हां कोडिनेशन होगा तो कोडिनेशन मी हैंबरेशन होता है तीन होगा तो यह हैब देख सकते कि स्टेरिक पांच होगा तो तो SP3D होगा, 6 होगा तो SP3D2 होगा, 7 होगा तो SP3D3 होगा, 8 होगा तो SP3D4 होगा, ठीक है, PCL5 के अंदर group hybridization पाया जाता है, क्योंकि non equivalent structure होता है, देखो non equivalent structure का मतलब क्या है, आप कहते हैं कि PCL5 के जो agile bond होते हैं, और equatorial जो होते हैं, जो चोटे होते हैं, जो इस group पे होते है जो पर होते हैं, वो agile होते हैं, अब यह जब energy का redistribution होगा तो तो बरावर होगा, अब जब बरावर होगा तो दो bond है, बरे क्यों रहे के तीन छोटे क्यों होगे, यह तो कहीं और यह गलत है, तो यह जो hybridization है, यह कहीं न कहीं problematic है, इसलिए सब्सक्राइशन को दो जगा तो एक तो equatorial carbonization जिनकी energy same है, that is called sp2, state factor 3 आया, 3 पे sp2, और जब state factor 2 हुआ, तो it may be pd also, इन दोनों को pd, pd, x, l, k, d, z, square होगा 100%, तो यह sp2 में कौन-कौन से चलेगे, px और py चलेगे, इन तीनों को मिला के बनता है sp3d, are you getting my point or not? इसलिए जब कमी pcl5 को गरम करते हैं, तो इनक इतनी अच्छी नहीं होती, यह दोनों के दोनों तूट जाते हैं, यह दोनों तूट जाते हैं, तो pcl5 is converted into pcl3 and gives the cl to gas, आयोग यह point आप मेरा समझे होंगे, तो अब यह सारी चीज़ पढ़ भी है, ठीक है, अभी फीक है भी हम आ जाते हैं, मैंने एक चलीता बताया कि हाँ कोई एक combination hybridization नाम की चीज़ होती है, उसको में भी आगे पढ़ेंगे, फिराल is steric factor, हलाकि एक steric factor से भी easy formula है, कि आप कैसे किसी compound का hybridization निकाल सकते हो, जब मैं आपको problem कराऊंगा तो उस easy method से भी करा दूगा, यह थोड़ा का formula होता है, जो authentic तरीके से लिखा होता है, लेकि म आपको करा दोगा, इन सब species जो को monovalent species माना जाएगा, क्योंकि इसे single bone से जूड़ी होई है, किसी भी central item से, जब यह single bone से जूड़े होंगे तो इनको सब को monovalent माना जाएगा, balance cell के लिखकोंड बैलीलिये होगा तो 2 मान होगे, बैरोन मान होगे 3, carbon होगा तो 4, nitrogen होगा तो 5 oxygen होगा तो 6, fluorine होगा तो 5, Geno होगा तो 6, man group में mostly यही चलते हैं, 3D second period के atom, geometry is due to the stability, not due to the hybridization, यह थम्या आपको था, geometry जो आती है, stability चाहती है, hybridization दे जाती है, but hybridization is used for the explaining geometry, hybridization को use किया जाता है, explaining geometry, man group का मेन आपको पीछे में बताया था, एक चीज होती है, geometry दूसरी चीज हो एक चीज होती है, geometry और second is safe एक से तीज ही, मैं जिफ बहुत ज्यादा छोटा हो गया, इस निफ को थोड़ा बढ़ा कर लेता है, यहां पर writing हमारी थोड़ी ही अच्छी हो जाएगी, ज्यादा अच्छी तो नहीं होगी, बट निफ को बढ़ा कर दिया, पहले से writing अच्छी हो जाएगी, तो यहां पर ह टो। जौन टोंड हरो है, तो जौन टोंड होता हैं, और से जौन डोन टोंड पेर से आती है, यहां रोन टोंड पेर सेथो сок में ग्ंडिकी आयोदा हूं मैं आख हृट को नून टोंड आपके 6 होगे, Monobalent Species कितरी होगी बेटा, 2 Monobalent Species होगी, Divide by 2, कोई कहथा है, 6 और 2, Divide by 2, that is called 4, Stereo Factor 4 का बदो है, that is called SP3 Hybridization, यह बहुत आपके सिंपल तरीके से निकाल लिया, SP3 Hybridization होगा, तो Geometry आपकी Tetra Hydle होगी, बट जो सेफ होगी, वो आपकी Band सेफ होगी, इसका भी हम आपको तरीका बता देते हैं, अभी आपको Sword Notes पर जो हम लेकर के जाएंगे, तो यह भी हम बता देगे, किसमें क्या होगा, Simple एक दम, ना, Transition Metal Complex में ऐसा कुछ नहीं है, इनमें जो Geometry होगी, वही सेफ होगी, जो Transition Metal के हम बात करेंगे, इसको हम कॉनी नीचने पड़ते है जो आपकी Geometry होती है, वही आपकी सेफ होती है, इसमें 6 बोंड पे यह रहे हैं, तो Geometry भी Octohatal और सेफ भी Octohatal होगी, यह चोटी सी बात हम नहीं होता है, पहले Hybridization में फोकस करते हैं, उसके बाद हम सेफ में फोकस करते हैं, ठीक है, तो Hybridization का यह लैस नमबर ना, दो या तीन पोइंट देखने हैं, जब लैस नमबर ना मिले तो Second और Third पोइंट देखना है आपको, जैसे आपको हर किसी मिल जाएंगे, सबको सेंटर एटम का निकालना है, सेंटर एटम का आपको Balance, तो सेंटर एटम यह आपर तो आए नमबर ओफ लैस नमबर में तो पांच और तीन जाएंट लीका भी आपकर सेंट निकालना है, तुरसरे तो लीका यह नित्रोजन है.. नाइट्रोजन के पास बैलेंस है ना पांच और नेक्तरम होते है होता है तीन है निक्न को जोड दो.. आप एक लोनब पेर और नाप्ट पेर तूसरे सेंट इन बोनड पेर निक्ट पेर शीस करने हम ऑप है अच्छा लगा फोर्मुला बढ़ी है मजा आया हम को पढ़े हैं को इंद नाऊ तो हम क्या करेंगे जो है कु WE السब अब करें करें कारम भक्का करवन living लगाँगों चार हमने है अब 15 वाथ बाता है चार बोन्ड पेर तो 4 इस टेंथ फेक्टर और उन पेर पिलस बोन्ड पेर तो चार लोन पेर बचाई नीचे और भी एक्जामपल कर लेते हैं हम बात कर लेते हैं तो है और ऑक्षीजन हुआ और छे पीछे भी आपको निकल जैए 6 पिलस 2 इकल टू चार आ गया अगर आप से कुछ जोमेटरी कूछें सबकितों जोमेटरी सबक्राइब दूसरे तरिक यहां पर आपके नग्या निचे आपके पास और ने इलेक्टरोन दो है यहां पर जूड़ गए अब आपके पास दो योंड पेर बच्छे दो जोड़ चाहर हुआ Saucy यहां पर चेंच होगी जैसे सिरी का भी सी एच फ्लोड़ नहीं है को इसकी बायरो बैलनस की जादे वह मना जा रहेगा तो carbon की balance च्टेट जाद होती है तो C O C L 2 अब आप यहां से इस carbonation बड़े राम से निकाल सकते हो कारौं पर तो कुछ बचाहीं निए सब्सक्राइब टेकि यहां पर यहां पर निगाल सकते हैं कि क्लिकेसे स्यावार तूर इसको निगाल सकते हैं आप रिकाल सकते हो पिसी पी दिखक्त आरी तो हर पेज़ पर से हमें एक ले लेते हैं कोई भी एक ले लेते हैं जिसे यहां से आई अपर अठा लिया आई अपर आपके साथ होगे तीन मॉनोगे जुड़े हुए तो साथ तीन दस दिवाइड वाइड वाइड तू इसको सजा दिया तीन फ्लॉरीन आपने उससे जोड़ दिये सिंपल एकदम तीन फ्लॉरीन जोड़ दिये दो लोन पेर बच्चे तीन सिग्मा बोन दो और तीन पांस तो पांच इस तरीके से सारे कॉश्चन निकाल सकते हैं बोड़ा ही एंजी कुश्चन मुझा जाता है कई आपने यहां रहा तीthyode के साथ मीमा ट्रुड दिये माइनस नों चाहिके पांचका मतलब है श्याए C सब्च क्तर है थीःट। पर बात करेंगे सेथ क्या होगी क्या नहीं हो क्लियर एकदम तो जितने भी कंपाउंड है इन सब का हाइव डिजेशन आप बड़े अराम से देख सकते हो किसी का भी हर पेज पर आप जिसका मन करें आप देखो आई तरी पिलस का यहां पर निकाल देते हैं तो बड़ा इजी निकाल सकते हैं देख सकता है आप इस वाले फर्मुलेस से भी है इस निकाल सकते हैं जो हमने आपको वीडियो के शुरू में अभगत करा आया था तो से सारे के सारे फ्रॉमुलेस हैं आप ऐक पिकाल निकाल निकाल दो 4 इ्लेक्टfish होते हैं, आपने यहां पर आड़ कर दी है तो कितना हो गई? कितना हो गई the इक तरफ से चलाएं पहले डिक करने हैं क्वेश्य नहीं होगा कि सितने भी सेटेट के हैं सी एड नो इनका अब और बता सकते हैं ठीक है पाईवॉन देखके आगर किसी में कोई पाइब नहीं है तो उसमें बोलेंगे स्पी तू और इसमें दो पाइब और पूरा देख सकते हैं वह स्परीट से बंते हैं जो और सिग्मा बोन हाइबरिड जिसञे सिलिकेट्स हैं सिलिकेट्स आपको कोई दे दे वह सारे सिलिकेट्स आपके होंगे जितने भी आपके फोस्पोरक ऐसीड है और ऑक्सी एसीड है कि वह आपके सारे के सारे क्या होगे SP3 होगे केवल SO2 और SO3 को छोड़ते हैं कि अब जटने भी आपके सलफेट है वह सब SP3 होगे जितने यह है वह भी आपके SP3 होगे इन मोलिक्यूल में आपके किसी का भी हावडियाशन आप निकाल लो वह आपका SP3 ही आएगा यह है यह है दूसरा नहीं है तो यह पढ़ते ओर लेक्र क्यों की कुछ चीजों के हविडाशन निकाल नहीं सकते लाइज जैसे सोली डिश्टेट वालों के हविडाशन निकाल सकते हैं उनको पढ़ने का लग मैंतर है ठीक है हम जिनका अब चलते हैं अब चलते हैं अपने सोट नोट्स की तरफ क्योंकि यहां पर हम सीखेंगे कि सेथ क्या होती है यहां पर हक्रों सोटनोस सब से नहीं समय स्वाफ करते हैं यहां पर सबस्राइब औरस पढ़े के और वेट्ट होता है है यह बहुत सब्सक्रेगे ऐसे रेखनर टीनिया की हम प्रेने उमसे सबसे और यह नहीं सरुट नहीं पर सबक्रूब बात करते हैं ऑड़iete यह तरी थीडिक है फोर ओवरलैपिंग फोर तो ऑफ एसे सालो चुब यह पॉइंट हो गया स्पीक के साथ में एक्स पे सि प्याउड पॉइंट पिदेड से लग के साथ पाइप य एक्सिस Yani कावंच करेगा अब सिमिलरली प्य प्य की एक्सिस पर आपका सब्सक्रज़ पर बनाइगा इसी प् ROBिल सक भी चरत है कि दुब के सांगा है कि कि प्लीसे लिए सfounder प्लीकित पर की आप बनेगा जैड़ पर आपका डेल बनेगा इसमें य। तो पाई के आलोंग्स पर किलिया रिखता है और य। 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 य९। चोटे-चोटे से पोइंट ना पेपर में बड़े काम आते हैं आप इनको बना के देखोंगे तो आपके सारी प्रोविस्टों हो जाएगी सब्सक्राइब आपके इसके आपको क्लियर होगे जैड एकस पर आलोग सिग्मा बनाएगा यहां पर नहीं होगा यहां पर दी यह आपका फिर से पाइब बनेगा यह वाला अगर इस कॉम किसी से करेंगे और इस कॉम के से पाइबॉंड को फॉर्मेशन होगा यह आई होप कि इस सेकंड लेक्चर आपका थोड़ा सा ओवलाप इंदे कॉन सेप्ट हो रहे नीचे सेकंड लेक्चर इसका प्लेटिंग नब है कि कौन होगा सबसे पहले हम साइज देखेंगे स्ट्रेंथ के लिए साइज अगर सेम है तो हम डारेक्शनल टी नेचर देखेंगे इसी पर आपका पूरा ओवलापिक्स तरिफ इतनी लैंड में आपका ओवलापिक्स हता है आयो प्यूर एंजॉई केमिस्ट्री वैल मच हम मतलब कितने तूधा पॉइंट एक दम चीजों को पड़ते जा रहे हैं हमने सोट भी हमने लॉंग नोट्स भी पड़े हैं हम सोट नोट्स भी आपको बना करके आप प्रोवाइड करना रहे हैं कि भी देखो यह सोट्स भी है एक्जाम नहीं आपको काम आएगा पीचे लिखे है जिस आपको दिया हुआ सब कुछ आपको रिवाइच हो जाएगा अगर आपने सोट आप देखो हांड़ाइजेशन में यह आपको नंबर ओफ एंगल निकालने का फुर्मूला होता आप देखो इस्टेरिक फेक्टर में अगर आपका दो है और दोनों के दोनों जाएंगे तो सिंपल इसको बात है तो जो मेंटरी होती है वही सेफ होती है अब इसमें एक लोन पेर आगया एक लोन पेर जोमेटरी तो ट्राइगलन प्लेनरी रहेगी और आपकी सेफ क्योंट हो जाएगी आफ निए Sumple सी बात है हमें कि बहुत जोगा तो इक टो उन ऊपो रिपेल करते है चार्म में फिर तीन केस हो जाएंगे चार में जी लटे डेसमें केस हो जाएंगे चार में यदि जीन लून पेर है तो आपको पता यह भी टेटादल ना यह विल लून पेर आपको नेंक एक् पांच के अंदर पांच की बात करें तो इस टेक्स पांच में यहां पर complete नहीं लिखा हुआ है तो एक वर्ड यादर कलो आप CT लाई मैं आपको बता दें था एक वर्ड यादर कलो CT लाई यह बड़ा इंप्रोटेंट रहे ला है ना अगर देशों are बहुत होगा अगर अगा यह लोट बगा है मारी तो इसको ंड़े हैं सीक्ट्रेंश हो अ है अगर यह बहुत हैं यह ता दोस्तों यह हमने केबल दो स्लाइड के अंदर दो से धाई स्लाइड के अंदर यह हमने पूरा पूरा कर अपना सोग नोट से जो हम अभी तक कितनी अभी तक पढ़े है अभी तक पिछले लेक्टर को आप देख सकते हैं यह यई के लिघ्टर नुबर पीद्ट अगर देखे जाएं इतनी स्लाइट को 55 स्लाइट को हमने स्रिफ पीज पर लेकर किया किसी को कहते हैं किसा इस्वार्ट स्टर्डी इस मार्टिष्टर ने कम रहे हैं तो एसी ही वीडियो के लिए हमार साथ जोड़े रहे हैं हमार साथ बने रहे हैं लेक्चर बच्छा जल्द ही लेकर किया हुगा बहुत जल्द ही लेकर किया हुगा बिल्कुल देर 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 हुगा थैंक यू थैंक यू सो मच काई हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं डॉक्टर कुलदीब गर्ग आपको मैं कैसे और क्या-क्या टॉपिक में पढ़ाने वाला हूं यहाँ पर यूटूब सेशन में जैसे कि हम देख रहे हैं कि यहाँ पर मैंने अनकेडमी प्ल सबसे पहला टॉपिक में तो आपको 100% जैराफ होगा और मैं यहाँ पर यूटूब पर अपने सेशन स्टार्ट कर रहा हूं सभी टोपिकों के डिटेल समें एक दाम तो सबसे पहला टोपिक मैं यहाँ पर उटा रहा हूँ अनकेडमी चैनल पर कैमिकल बॉन्डिंग तो मैं आपको आज मैं बताऊंगा कि हम लोग यहाँ पर कैसे कैमिकल बॉन्डिंग पढ़ने वाले यह जो पहला चैप्टर है हम इसको कैसे कंप्लीट करने वाले इस फर्स्ट चैप्टर को और हम हमारी स्ट्रेटिजी क्या रहेगी और हम क्या-क्या यहां पर कवर करेंगे तो गाई सबसे पहले हम चलते हैं अपने इस टोपिक की तरफ केमिकल बॉंडिंग की तरफ और हम कैसे कैसे पढ़ने वाले इन सब चीजों को डिटेल में करते हैं और यह 20 के 20 टोपिक मैं आपको य यह यह कि च्ट्रेटिजी क्या रहेगी आप इसको ध्यान से समझ अगर आपने यह नहीं समझोगे तो आपको आगे के लेक्शर में समझ में नहीं आएगा तो यह लेक्शर वाण ही जरूरी आप लोगों के लिए तो इस पर फोकस एक दम बनाए रखें तो जैसे कि मैंने डाला हुआ है chemical bonding lecture 1 तो सबसे पहले हम lecture 1 लेकर के चलेंगे तो यह chemical bonding को मैंने दो पार्ट में डिपाइड गया है one is the BBT part second is the MOT part तो पहला part 1 है हमारा chemical bonding BBT वाला पार तो जो पहला lecture है उसमें हम बहुत ही basics यहां पर पढ़ने वाले wattage bond bond एक attraction है atoms के बीच लाइक बिल्कुल ए सब्सक्राइब होगर कि कौन किसके साथ overlaip करता है बलला एरिया कितने होते हैं कौन से overlapping best होती हैं कौन सी overlapping best नहीं होती सारी चीज हम यहाँ पर कहां पर overlapping होगी, तो कौन सा bond बनेगा, अगर ये दोन orbital overlap होगे, तो कौन सा bond बनेगा, तो इस सारी चीज हम second lecture में cover करने वाले है, उसके बाद पोचिंगे हम lecture third में, lecture third होगा हमारा पूरा का पूरा concept of hybridization, hybridization क्यों होता है, कैसे होता है, किन molecule में hybridization की क्या-क्या probability होती है, ठीक है axial bond, equatorial bond, ये सब क्या है, hybridization कैसे निकाला जाता है, hybridization निकालने का sort method भी होगा, even हम hybridization को भी दो तरीके से पढ़ेंगे, bond का hybridization अलक पढ़ेंगे, इतने सारे जितने भी आपको पीछे दिखाएगे, सब आपको कराए जाएंगे, सारे के सारे examples आपको कराए जाएंगे, even हम bond क भी hybridization पढ़ेंगे, bond के अंदर जो आपका जो hybridization होता है, उसमें excitation energy का use होता है, कौन-कौन electron excite होंगे, कौन-कौन electron excite नहीं होंगे, excite होने के लिए कौन से penetration effect, selling effect कैसे कैसे लगते हैं, one electron system के लिए energy level क्या होता है, multiple electron system के लिए energy level क्या होता है, फिर वहां से में excitation theory पे पर जबाएंगे, तो हम पढ़ेंगे periodic contraction and the charge contraction, दो टाइप के contraction होता है, जहां पर electron को excite किया जा सकता है, periodic contraction के थरू और charge contraction के थरू, उसके बाद हम आजाएंगे, कि आपकी जो compound की जो stability है, यह SP orbital है, फिर हम यहां पर मैंने जो PCI-D जिकर की, आप से की दो टाइप के hybridization, एक central में, जो single bond है, उस bond के अंदर क्या hybridization है, तो bond का hybridization अलग पढ़ेंगे, और हम central metal का hybridization अलग पढ़ेंगे, और उसके बाद हम यहां पर पढ़ेंगे, जो हमारा अगला lecture होगा, उसमें हम पढ़ेंगे BACPR theory, कि भई हमारा अब जो lecture 6 पे हम आ जाएंगे, कि इस S करेक्टर की व lecture आपके वहां पर चल रहा होगा, और यहां पर भी हम सारी bond length, bond length, bond energy को हम यहां पर calculate करने वाले हैं, इसी के साथ bond angle theory भी आपकी यहां पर आ जाएगी, ठीक है, तो यह हाँ, इसी के साथ पढ़ेंगे, BACPR in continuation चली रहा है, उसके बाद जो lecture number 9 होगा, lecture number 8, lecture number 8 में, जब हम वाले हैं, then हम जब lecture number 9 पर कहुंचेंगे, lecture number 9 में हम पढ़ेंगे polarization theory, polarization theory के साथ साथ में, solar state का hybridization, जो old electron species हैं, उनका hybridization, जिनका hybridization पर नहीं निकाल पाए, उन सब species का hybridization हम यहां पर निकालेंगे, और उसके बाद में, हम जो सबसे last में पढ़ेंगे, पढ़ेंगे हम आपका vector, ठीक है, तो जो आपका polar compound कौन होते हैं, कौन polar compound नहीं होते हैं, shape, structure, geometry, ठीक है, इन सब चीजों में क्या आंतर होता है, और पिलस हम पढ़ेंगे polarity, polarity मात है आपका dipole moment, ठीक है, तो यह सारी चीज हम यहां पर cover करने बाले हैं, इन 10 lectures में, आप मेर साथ videos में बने रही है, और जब इतने सारे page का, कितने page का, लगबग number 200 page का यह आपको नोर्स में आपको provide करा दोगा, ठीक है, पढ़ाने के बाद, पढ़ने के बाद 200 page का hydrogen bonding भी आएगा, इसमें hydrogen bonding भी हम यहां पर पढ़ेंगे, बार्टर की density, कोन बार्टर मोलेकुल में कि questions, CSI, NET में, AJT साया हुआ है, ठीक है, तो उस सारी चीज हम यहां पर cover करने वाले है, इसके बाद, बाल्डर इन वर्जन के हम पढ़ेंगे, last topic होगा, हमारे BBT का, BBT के बाद हम स्टार्ट करेंगे, MOT, लेकिन अब यह हम यह पर नहीं रुक रहे है, अब जब हमारे लगब 10 लेक्चर लगेंगे आपके, every lecture जो होगा 30 से 40 मिनट का होगा, तो सारे 10 लेक्चर आपके वहाँ पर लगेंगे, उन 10 लेक्चर को समझने के बाद, हम ने यहां पर सिर्फ 6 स्लाइड रेखी है, जो exam point of view से बहुत important है, जब आप इन 6 स्लाइड को देखोगे, तो आपको points में बना करके, मैंने आपको एक चीज़ देखे, SPX के साथ में, X-axis के अलोग sigma bond बनाएगा, Y के साथ में भी sigma bond बनाएगा, तो जितना भी उस notes में लिखा हुआ है, उसका short notes मैंने यहां पर ही ready किया हुआ, सिर्फ 6 स्लाइड में, slide number 1, slide number 2, slide number 2 के हम पढ़ेंगे strength of overlapping and hybridization का जो भी concept है, number of angle निकालने का formula भी देखो, आपको लिखा हुआ है यहां पर, ठीक है, और किस steric number पे, क्या geometry होती है, क्या safe होती है, यह मैंने पूरा का पूरा data एक slide पर लाकर के देती है, कि आप पर stake number 2 आया, 2 bond pair है, 0 loan pair है, तो क्या geometry होगी, क्या safe होगी, तो आप यहां से न electron hydrogen, and determine the bond angle, to determine the bond land, to determine the bond energy, आप किन-किन factor को आप priority दोगे, और then polarization, यह साहरा का साहरा हम यहां पर complete करने वाले है, तो guys, आप सब को बहुत मज़ा आने वाला है, तो यहां पर हम स्टार्ट करते हैं, आज सबसे पहले, lecture number 1 से हम यहां पर स्टार्ट करना जा रहे है, तो lecture number 1, य तो जैसे कि हम जानते हैं कि यहां में यहां पर तीन question पूछेंगे, तीन question सबसे पहले क्या आता है, कोई भी आप से generally question पूछ रखता, वही वार्ट इज बोंड एक attraction है, बिल्कुल एक दम सही बात, बोंड एक सिर्फ attraction है, atom के बीच, ठीक है, बोंड बोंड नहीं होता है, इस पर एक attraction होता है, force of attraction होता है, आप किसे कैसे जुड़े हुए, आपका अपने माबाप के साथ में एक attraction होता है, आपके बच्चों के साथ में एक attraction होता है, ठीक है, तो वह जो attraction है, that is called bone, why bone, we assume that attraction is stability, इस attraction से stability मिलते है, जैसे कि हम अकेले कहीं जा रहे हैं, अपने daddy के साथ साथ कहीं जा रहे हैं, तो daddy के साथ एक bond बनते हैं, तो हम we assume कि हम stable हैं जादा, तो वही चीज, bond इसलिए कि हम बनाते हैं कि हम एक stability को gain करे, stability is attained by decrease in potential energy, stability कि कि हम potential energy को क्या करें, decrease करे, clear एकदम, how bond, stability is attained by decrease in potential, potential energy decrease होने की जो mechanism है, उसको हम bonding कहते हैं, potential energy को हम bond dissociation energy की term में बढ़ते हैं, किस की तरम में बढ़ते हैं, potential है, bond dissociation energy की term में बढ़ते हैं, dissociation energy 50 kJ per mol है और तो H2 की bond dissociation energy 25 kJ per mol होगी क्योंकि H2 का bond order 1 है और H2 का bond order 1 है तो simple bond order 1 हाफ तो bond dissociation energy क्या हो जाएगी हाँ? And bonding को denote करने का best representation होता है bond dissociation energy अगर आप किसी की bonding को explain करना चाहते हो, bonding को आप दिखाना चाहते हो तो उसका जो सबसे best तरीका होता है, वह होता है bond dissociation energy, आई हो पहली slide आपको बहुत अच्छे से समझ माई होगी, simple, अब दूसरे तरफ चलते है, bond dissociation दो तरह के इस होता है, एक होता होता है homolytic cleavage, एक होता है heterolytic cleavage जाता है, जो दो पार्टनर के बीच में bond का cleavage हो, मतलब वह company आपकी बंद होई, तो क्या होगा भी जितना भाई, ठीक है, अपना हिस्सा तु ले जा, मेरा हिस्सा मैं ले जाता हूं, अपना हिस्सा तुम ले जाओ, मेरा हिस्सा मैं ले जाता हूं, खतम काने, इसको बोलत हैं, जहां पर charge का separation हो, एक positive बने, एक negative बने, उसको हम बोलते हैं, heterolytic cleavage, जहां पर radical form होते हैं, उनको हम बोलते हैं, homolytic cleavage, दोनों तरह के bond dissociation energy में energy different होती है, mostly हम homolytic cleavage को ही bond dissociation energy में यहां पर पढ़ते हैं, जहां हम covalent bond को तोड़ते हैं, क्योंकि सारी की सारी covalent bond पर Factor होते हैं, जैसे SCL दोनों तरीके से टूक सकता है, SCL आपका यहां भी टूक सकता है, तो homolytic cleavage भी होता है, heterolytic cleavage भी होता है, तो जन्नली, हम अब कैसे cleavage हो रहा है, यह following factor पर depend करता है, जैसे temperature पर depend करता है, कि mostly जो homolytic cleavage होते हैं, वो higher temperature पर होते हैं, in comparison to heterolytic cleavage, SCL क तो अगर हम high temperature पे तोड़ा जाए तो homolytic cleavage होगा, अगर low temperature पे तोड़ा जाए तो heterolytic cleavage होगा, जो polar solvent होता है, वो heterolytic cleavage को prefer करता है, और जो आपका non-polar solvent होता है, वो आपका homolytic cleavage को prefer करता है, तो इन दो factor में depend करता है, इसलिए हम यहाँ पर generally हमांगे चलेंगे, कि हमार जो bond का जो breakage हो रहा है, क्योंकि covalent bond है, हम उसको homolytic cleavage मान करके चलेंगे, chemical bonding में जब भी bond dissociation energy की बात करेंगे, जब भी bond dissociation energy की बात करेंगे, तो homolytic cleavage की बात करेंगे, क्लियर एकदम, आई हो किसना आपको समझ में आया होगा, इसनी बात आप समझाँगे, कि हम chemical bonding में जब भी bond dissociation energy की बात करेंगे, तो homolytic cleavage की बात करेंगे, आई हो सीधा सीधा लिखा हुआ, हम सरी bond energy नहीं लिखते, क्योंकि bond energy, bond dissociation energy भी हो सकती है, क्लियर एकदम, हम सरी bond energy नहीं लिखते, क्योंकि bond dissociation energy भी हो सकती है, इसलिए bond energy नहीं लिखते, क्योंकि हम bond dissociation energy की बात कर इसलिए उसको चलो इफ कंपाउंड है हाई बॉन डिशुशन एनर्जी दें कंपाउंड बिल बी इस्टेबल या लैस रियक्टिविटी यह कोश्चन सबसे अच्छा बनता है बिच ए करेक्ट ओप्षिण बॉन डिश्योशन एनर्जी देखो इसका करेक्ट ओप्षिण क्या होगा? आप खोद इसका आंसर निकाल लेगे stability और reactivity stability और reactivity कोई fixed relation नहीं होता है अगर कोई compound stable होता है तो जरूरी नहीं कि वो reactive नहीं भी हो सकता है इसका हम बहुत अच्छे से एक example लेकर के भी समझेंगे भी आगे है यह bond दो तरीके से टूट सकता है दूसरा thermodynamics तरीके से टूट सकता है हम temperature dependent चीज़े पढ़ते हैं और electrical के बेस पर इनकी reaction नहीं पढ़ते हैं क्योंकि electrical के बेस पर हम reaction जो परते हैं वह आपकी electro chemistry पढ़ते हैं generally हम temperature based reaction को यहां पर बोलते हैं इसलिए हम इसको thermodynamic stability बोलेंगे reaction towards and activation energy और इसी stability की ट्रम में इसको kinetic stability कहते हैं कोई reaction यहां से यहां हुई कोई reaction यहां से यहां हुई कोई kinetic stability ज्यादा है कोई kinetic stability का में ले बाइल और इनर्ड मोलते है reactivity depend on activation है तो आप आप दो दो चीज होगी अगर आपको उपर वाली question का भी answer नहीं मिला है मुझे पता है तेकिन आप यह समझो एक चीज तो है bond dissociation energy bond dissociation energy in the term of the thermodynamic stability clear एकदम even reactivity is the part of the activation energy जितनी पीक उपर होगी उतनी एक्टिवेशन energy ज्यादा होगी जितनी पीक उपर होगी मालों यहां से देख रहे हो आप यह पीक जितनी ज्यादे उपर जा रही है उतनी ज्यादा आपकी activation energy ज्योंगी compound उतना ज्यादा inert होगा बीडी का मतलब के पूरा का पूरा bond तोड़ तोड़ना है पहली बात तो bond dissociation energy का मतलब समझोंगे यह रही है कि H का देखो single bond आपने एक बंट तोड़े रैडिकल जैसे O के बीच में दो बॉन्ट होते हैं दोनों के दोनों ब्रेक होंगे ज़ता है तो उने average निकालेंगे तो इसका जो contribution सेट अबन भाई था एक भूंट यह एक तो single हो गया ऑब बन भाई थार्ड बन भाई थार्ड तो कितना हो गया यह double bond आपके हैं अजसका इसका दूसा तरीका क्या है कि जितना bond order आप कैसे निकालोगे जितने total bond है, कितनी resonating structure है, divide करतो उससे भी आपका bond order निकल के आ जाएगा, अब चलते हैं अपने पहले वाले questions की तरह, अब simple सी बात है कि thermodynamic stability is directly proportional to bond dissociation energy, bond dissociation energy and bond dissociation energy directly proportional to bond order, therefore stability of graphite, stability of graphite is the higher than stability of diamond, region bond order, अगर देखा जाए कि thermodynamic stability में graphite और diamond की बात करें, तो graphite is the more stable than the diamond, but reactivity of the graphite is the high than the reactivity of diamond, because graphite is double bond character, pi bond break easily first, reaction भी सबसे जल्दी graphite पर देगा, तो यह जरूरी नहीं है कि कोई compound, आपको पहले वाले का answer मिल गया होगा, कि अगर कोई compound, अगर हम पहले वाले questions की तरफ चलें, तो जो first question था हमारा यहां पर सबसे पहला जो यहां पर उठाता वोई चीज हम आपको बताने की कोई करें, if the compound has high bond dissociation energy, that compound would be, वो stable भी हो सकता है, वो less reactive भी हो सकता है, so we can say that both are correct, clear रहता हम, तो दोनों के दोनों options यहां पर हमारे correct है, कि वो भाया only first भी हो सकता, stable भी ह हो सकता, वो less reactive भी हो सकता, तो bond dissociation energy का मतलब, stable नहीं है, और यह भी है कि वो less reactive भी हो सकता है, clear एक्दम, तो यहां पर हम आगे चलते हैं, ऐसे ही यहां पर option, which is more stable, अगर हम stability की बात करें, तो bond dissociation energy के base पे stability की बात करेंगे, तो दोनों stability आएंगे, थर्मोडायनमिक stability आएगी और दूसरी हमारी के आएगी, कानेटेक stability आएगी, हैंग हो गया है, क्या, यह कहां से जाएगा, मारकर नहीं आ रहा है, आगया, अगर हम बात करें, एक second, यह चला गया, अगर हम इन दोनों में बात करें, अगर इन दोनों में बात करें, which is more stable, तो CH2 double bone, CH2 stable यह CH3 single bone है तो आपको लग रहा होगा कि यह वाला इस्टेवल नहीं, यहाँ पर सबसे पहले हम bond dissociation energy बात करें, यहाँ पर दो बोन टूटेंगे, कारवन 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 का बोन टूटेंगा, तो simple bond dissociation energy ज़्यादा है, तो more stable that one, कि लिए आप bond order के बेस पर, बट यदि अगर यहाँ पर बा अगर देखा जाए तो और विटल कुछ भी नहीं है, और विटल एक हाइपोथेटिकल कॉंसेट है, हाइपोथेटिकल कॉंसेट है, हाइपोथेटिकल कॉंसेट है, क्वांटम में वी है, मोडल में हमने electron के particle nature ना बताके, बेवनेचर को बताया, क्योंकि हमने quantum mechanics में electron को particle nature न इस equation में हमने कुछ constant रखे, NLM आपको याद हो, आप पढ़ते हो, इसको NLM constant आपको पढ़ते हैं, चार पावली, एस्कूजिन, प्रिंसीपल, यह सब आपके चार लों आते हैं, उसमें NLM करके आते हैं, यह equation solve कर रहे थे, तो जब हमने constant रखे, तो हर orbital के लिए इस equation से contour diagram हमको मिलता है, उस diagram की जो save बनी, उसी को हमने orbital बोलना save कर दिया, मालो, S orbital की जो हमारी जो contour diagram आया, वो spherical type का है, तो उसी को हमने क्या बोलना शुर कर दिया, orbital diagram बोलना सुर कर दिया, electron density का graphical diagram को contour diagram कहते हैं, जो हमें sodinger wave equation से मिलता है, तो सिंबल यह आपको सिर्फ समझना है, आ सर्फ पर ले मिली, वो आपको spherical save मिली, इसके आगे चलते हैं, अब कौन सी, कुश्य नहीं होता है, जाने स्री पर आ ज्जेश के दो पार्ट होता है, अआई नीचे वाला पट, उप्पर वाला पार्ट भी आपका s-orbital को represent कर रहा है, नीचे वाला पार्ट भी आपको s-orbital को represent कर रहा है, बस एक face, यह हमारी लायन है, इससे ही उपर वाला पार्ट एक positive face है, यह एक negative face है, बोथ हार और्विटल तो ये दोनों और विटल हैं लेगिन अब द्यान दकना जब भी दो सेम मिलेंगे वही बोंडिंग करेंगे जैसे कि पिलस के साथ हैं पर पिलस मिला इसलों हमारे क्राइब बॉंडिंग माइनस फेस के साथ में माइनस फेस को मिलाओंगे तो ही आपकी क्या बनेगी वहाँ पर बॉंडिंग बनेगी आई होप इतना आप समझ गया होंगे हाउ मैनी ओर्बिटल और हाइड्रोजन एटम चलो इस पर तो हम सबसे बाद में करेंगे किसी बता देते किसी भी एटम के प हैं तो कि किसी भी एटम की बात करएंगे तो हम कहेंगे कि इस इस एटम के पास में इन्फैनाइट और्विटल है। किसी एक और्बिटल में एलेक्टोन की फिलिंग हो, और्बिटल उनके पास अपने पास में इंफाइनाइट होते हैं, अब इनकी संक्या कैसे निकालते हैं, तो इनकी संक्या के लिए हम आर पास फोर्मिला होता है, 2L पिलस 1 का, ये बच्छपन शाप पढ़ते आ रहे हो, L is the आई जी मोटल क्वांटन नंबर होता है, value of L, S के लिए 0 होती है, P के लिए 1 होती है, D के लिए 2 होती है, F के लिए 3 होती है, तो number of P orbital की अगर हम बात करें, अब आपको यह तो क्लियर करना पड़ेगा ना कि कौन सी एक्सिस फिक्स ना करें तो जैड को आप इंटर नुकलियर एक्सिस कैसे मानी जाती है जैड को आप इंटर नुकलियर एक्सिस मानों अगर कोई एक्सिस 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 फिक्स करके देखना है तो आपको उसी एक्सिस पर बोंड बताना है कौन सा बनेगा यह हम थोड़ी देर में पढ़ेंगे के लिए हम तो हमने पी के तीन और्बिटल बनाए पी एक्स पी यंदा पी जै जहां सेंट ओफ सिमिटरी प्रजेंट होती है उसको हम जी रिट कहते हैं अप सेंट ओस्मिटरी क्या होती है पहले आप इस बात को समझो इस बात पर थोड़ा सा प्रिकाश डाल दें मालों यह चली मालां कंण ते सेंटर अप एक किलोमीटर दूर गगें गया तो यहां पर कोई रामलाल बैठा है इस सेंटर से इनवर्स कर देबर भी डारखस में एकस गए जसक डार्टिसमेंगे और दोनों की से मिल dau उसी को क्या कहते है एक जैसे कि और प्लस था तो यही सेंटर पैसा तो से स्ट्रक्चर में आपको देके को पी और से इधर की एक्सिक में तो यहां पर पोजीटिटिफ फेस मिल रहा है इस पोजीशन में तो यहां पे नेगेटिव फेस मिल रहा है तो फेस ही चेंज हो गए आपके इन्वर्स जाने में दैट इज कोड अंजी रेड तो यह ध्यान रगना एस ओर्बिटल जी रेड होता है पी ओर्बिटल अंजी रेड होता है इसके लिए सोथकट भी आपका होता है कि यह इस वे में चलता है उसके आगे हम बात करें डी और्बिटल दो टाइप के होते हैं एक होते हैं एक होते हैं अपके कितनी टाइप के होते हैं देखो अपका थोड़ा सा कि आप questionnaire नोट जाए वह आपका हैं अब दोसरे होते हैं आपके बिट बीटं बार एक्सिस आप आप आलोंग रखक goofy से को मतलब है कि जो एक्सिस के सास्साथा हो जैसे कि आब थे जाएगा पिके में आपकर प्रक्राश्व Nevada और दि में आपको डबल डबल से होती है, डबल जैसे कि आप जिम में आपने कभी देखे होगे, वो ही डबल वाली सेफ है यहाँ पर, तो between the axis का मतलब क्या है, that is between the axis, कि ये z, ये x, इन axis के बीच में आएगा, इन axis के बीच में आएगा, अब क्योंकि ये g-rade होगा, तो g-rade होगा, center से इधर positive ज को x y x, अब जितने between the axis होते हैं, उतने ही along the axis भी होते हैं, या on the axis भी गोल देते हैं, इनको along the axis भी बोलते हैं, along the axis का मतलब क्या, भी आपने एक बार पहले x y लिया, तो x y पे along the, अब देको ये axis के साथ जात, ये axis है, ये axis पे और बिचल बना ये, तो 3 orbital ये, इसके साब से तो D की कितने orbital होने चाहिए थे, D की beta 6 orbital होने चाहिए थे, अब भया IPC आगे, नहीं, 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 वह वाला rule है ना, 2L plus 1 वाला, भया वो चलेगा हमारा rule तो, उस rule को हम तोड़ ही नहीं सकते हैं, ठीक है, तो इन्हों ने उस rule को माना, तो अब Z को intern nuclear axis मानना था, by convention, तो Z को internuclear axis मानना, इन दोनों orbital हो को, इन दोनों orbital को merge कर दिया गया, यह भी Z axis पे देखो, पिलस पिलस था, यह भी Z axis पिलस पिलस था, तो इन Z, Z वालो को, क्योंकि Z को पहले priority देंजिंए, internuclear axis मानना, इस सबाए बहाई, इस को औरział और को इसको और रख दिया, जब इसको ऑपर तो आपस प ketchupास बना देटेंटेंटा यह चारों लोग को यॉट कुंद लोगोसेत्व एससे बना देटेंगfight तो इन दोनों को आपने लगाओ मैंतर linear combination atomic orbital से ये x-axis वाला ये y-axis वाला इसकी से थोड़ी सी बढ़ जाती है और z x-axis वाला ये और y-axis वाला ये मिल के क्या बना लेते हैं ये आपका nut बना लेते हैं आ यहां पर एक डग था या एक नट था पहले वाला यहां पर एक डग था या एक नट था पहले वाले में आई तो आपने देखा हो तो बीच में सिर्फ एक आया तो यहां पर दो बन जाते हैं तो इन तीनों orbital की shape तो ये वाली होती है x पर पूछा x पर रख दिया y पर पूछा y पर रख दिया z पर पूछा z पर रख दिया एक orbital होता f x y z और बाकी के तीन ओर्विटल होते हैं यह है कि लिए एक तो इन तीन होती है यह आपकी अंजी रेड होती है होता है यह इस आपका जी रेड होता है pゃ्कव अंजी रेड होता हैम असर से बीटव पुस्वार में दोनों जो लोग ती आप उपर देको अगर अगर सेंटर से यह जा रहे हैं तो यह पूकर से से आप सब यह हाँ चैप्टर आपने बहुत ऐगे सिस्वाम कि आपको समझ बहुत रहे हैं नहुसर्ट की है के नहीं कि इन तीनों की जो हुदी है एफ सबस्कांद and fz x square minus y square इन तीनों में भी आपकी एक डग आती तो paper में एक question आ सकता है एक question आ सकता है कि इन orbital में कितनी डग होती है कितनी lobes होती है तो यहाँ पर 6 lobes and the 1 डग और उपर के जो 3 orbital आपने पढ़े थे वहाँ पर 2 lobes और 2 डग थी आपने धियान से देखो तो यह question यहाँ से बनता है और इस वाले और cubic method में जो होता है यहाँ पर कोई भी आपकी डग नहीं होती है तो अगर question पूछा है फोरबेटल से आने वारे time में क्योंकि मैं जब भी आपको चीजे पढ़ाता हूं मैं हमेसा चीजे आगे करके पढ़ाता हूं थोड़ा सा चीजों को length में ले करके जाता हूं जिससे कि बच्चा यह नहीं कि जो previous year में paper में questions आया है उनी पे dependent हो अब हम अगला lecture अपना start करेंगे second lecture हमारा start होगा आगले वीडियो में आप यहां समझें जहां अगले वीडियो में पढ़ने वाले overlapping, sigma bond कैसे बनता है inter nuclear axis तो यहाँ पर पहले chapter में मैंने आपको एक बार revise कर देते हैं पूरे chapter को बहुत तेजी से ठीक है उसके बाद हम आएंगे second lecture और देखेंगे कि हमारे short note में आज के lecture से कुछ related था या नहीं था या सिर्फ आज का lecture सिर्फ समझने का था हमने सबसे पहले पढ़ा यहां पर तीन टाइप के बोंड था है bond is attraction बोंड की अगर हम बात करता हमने यहां पर तीन टाइप के बोंड को ने bond is attraction why bond, how bond, potential energy potential energy को bond dissociation energy के टर्म में पढ़ेंगे sorry कहां चला गया बहुत जाद नीचे चला गया bond dissociation energy के टर्म में पढ़ेंगे bond dissociation दो तरह का होता है homolytic and the heterolatic हमने कहा कि जो temperature पर high temperature पर कराते है हो homolytic कराते है solvent पर डिपेंड करता है जो polar solvent होता है उनमें homolytic होता है यह सारी थियोरी यह सारी बात है आपको organic में भी काम आए गी कि यह radical कहां बनेगा कारो कटन कहां बनेगा तो यह term सबको पता होने चाहे कि homolytic अछी रिडिकल जो बनता है वो आपका सब्सक्राइब करते हैं यहां पर हमने दो एक्टिविटी को बताया था यह एक्टिवेशन एनरजी पर डिपैंड करती है और थर्मल इस्टेबल्टी जो आपके जो बॉन डिस्टेबल्टी हो तो दोनों टाइप के के इस्टेबल्टी को हमने डिफाइन कर दिया बातों वह फिर दोनों से बताते हो एक्दम ऐसी हमने यह पर ग्रेफाइट का डायमेंड निकालना बताया कि बॉन डोंड नवर आपको कैसे निकालते हैं इस्ट्रक्टर से भी आप निकाल सकते हो ठीक है और दूसरा आपको CS2 CS यह तरीके बताया और बाकि फिर हम आगे थे अपना ओर्बिटल्स पर कि बही ओर्बिटल्स क्या होते हैं एक hypothetical concept होता है कंटू डागराम से हमको मिलता है फेस बताये दोनों के दोनों एस ओर्बिटल होते हैं यह bonding कहां से होते हैं जब सेम फेस हों के तभी bonding बनेगी hydrogen के पास में infinite orbital होते हैं 2L plus 1 के base पर हमने orbital होती संक्या define की है value of i, i कितना होती है, s के लिए 0 होती है, p के लिए 1 होती है, d के लिए 2 होती है और f के लिए 3 होती है, 4p orbital और हमने आपको सब की safe बताई, इसकी double होती है, यह ungerade होती है, p orbital ungerade होता है, s orbital g rate होता है और हमने आपको center of symmetry बताई, d orbital हमने 5 orbital बताई, 5 orbital में बताई कि इन दोनों orbital को mix कर दिया जाता है इन दोनों जबी तो देखो, 4 orbital हमें एक जैसे दिखाई पड़ते हैं, dk, 5 orbital हमें सा different सा दिखाई पड़ता है तो यह region यह ही है, कि इसमें 2 orbital mix होते है, linear combination, atomic orbital के method से, क्योंकि हमें number of orbital 5 बनाने होते है clear एक दम, तो by the convention, f orbital की भी हमने आपको सबकी से बताई है, किसमें कितने डग और कितने लोप्स होती है, तो आप बता सकते हो कि इन तीनों में 2 लोप्स होती है, 2 डग होते हैं, इन में कोई डग नहीं होती, 8 की 8 लोप्स होती है, अगर इनकी, ओ, sorry, इस वाले में 8 की 8 होगी, आज का chapter ये वाला इतना ही था, दूसरा वीडियो आएगा, बहुत जिल्दे आपको दूसरा वीडियो मिलेगा, दूसरे वीडियो में हम परेंगे, overlapping, sigma bond कैसे बनता है, ठीक है, आप चलते है, short notes में हम देखेंगी, कि आज के lecture में हमारे काम का क्या है, short notes के अंदर, short notes में हमारे cable आज का lecture basic था, जो second lecture होगा, second lecture से दिखो overlapping area से दिया हुआ है, तो यहां से start होगा, सिर्फ एक basics थे की orbital क्या होते है, क्या नहीं होते है, exam में हो सकता है कि पहले chapter से क्यों कोशन देखने को ना मिले, सिर्फ एक basic बताने के लिए था पहला chapter, I hope आपने वीडियो को एक दब enjoy किया होगा, thank you, thank you so much. Hello, hi guys, myself Dr. Kuldeep, एक बार फिर से आपके साथ chemical bonding के लिए जुडा हूँ, अभी तक हमने देखे हैं कि हमारे 5 lecture complete हो चुके है chemical bonding के, तो आज चटा lecture चलने वाला है chemical bonding का, और myself Dr. Kuldeep, I am the educator on this platform since February 2020, I am PhD qualified from CSRNPA, in molecular engineering from IT Delhi, MSc in chemistry from CCS University, media time, many times qualified, net, J.R. Afanta, gate exam, अगर मैं बात करो कि मैंने अनकेडमी पे पिछले चार सालों में किया किया है, मैंने पिछले चार साल में अनकेडमी पे ये सारे टोपिक बढ़ा दिये हैं, ये सारे टोपिक पूरे डेटेल में बढ़ा दिये हैं, आपके सभी के PYQ लगवा दिये मैंने यहां पर और ये सब आपको प्लस, आइकोनिक और स्पेसल क्लास में मिलते हैं, स्पेसल क्लास बिल्कुल फ्री है, स्पेसल क्लास में आप मेरा रिएजेंट देख सकते हो, जो मैंने पूरा एक्दम डिटेल में करा हूँ हुआ, 20 लेक्चर आप 20 ल लेकर के चलना हूँ, जो हम क्लास में बच्चों को भी प्रोवाइड कराते हैं, वही क्लास में समया पर, आप लोगों को उसी नोट से हम पढ़ा रहे हैं, तो अगर कैमिकल बोंडिंग कोई बच्चा मेरे साथ पढ़ना चाहते हैं, तो यहां पर मेरे साथ जूड़ सकता ह तो यह सबसे पहले, इस 20 टोपिकों में हम सबसे पहले में लेकर चलना हो, कैमिकल बोंडिंग को आप चल रहा है, लेक्चर नूमबर 6, तो अब यह हमने देखा पिछले 5 लेक्चर हम पढ़ चुके हैं, तो आप लेक्चर नूमबर 6 पर आगें, जैसा कि मैंने फर्स लेक् अब इस प्रेटिंग फोड़ी सी खराब है, तो मैं थोड़ सद पिन बोल्ड करके पढ़ाता हूं, तो हमने परसंटेज एस करेक्टर की बात की थी, तो परसंटेज एस करेक्टर मैंने आपको भी निकालना ज्यादे बढ़ा हो गया, आप ठीक्याँ, तो परसंटेज एस क यह आपको याद होगा उसी के बैस में आपको यह नुमेरिकल में आपको लाश कलास में करा दिया था अब हम आप डिसकस करेंगे कि हमने जो कुछ भी उपर पड़ा है उसका हमारे हमारे यहां केमिस्ट्री में उसका क्या है तो जैसे कि हम बात करते कि वाई विच आउट ओफ इज़ी आपकी बैसी इसकी इसी किस निकल कर आता है आप इसको पूरे का उप पड़़ा का प्रवांद्व में लिखा होगा तो एक आपको शोट में लिख देता हूं जिसमें जि hybrid orbital में होगा वो easily donate होगा जो orbital pure S में होगा वो easily donate नहीं होगा अब NS3 और PS3 में होता गया है क्योंकि N का side छोटा है तो यह जब side छोटा होता है तो यह HH बहुत पास आ जाते हैं तो यह दूसरों को repel करते हैं तो इनको यहां से यह S character चाहिए होता है अपना born angle बढ़ाने के लिए क्योंकि hydrogen इतने पास आ जाते है nitrogen का side छोटा होने की वजह से तो जिसके जैसे इस S character को इसमें आना पड़ता है मतलब इसमें P character जाएगा मतलब यह जो orbital हो गया यह hybrid orbital हो गया मतलब ns3 में जो lone pair है वो सब्सक्राइब हो एक hybrid orbital में अगर हम पीएचितरी की बात करते हैं कि बिल्कुल यहां पर सब थेओरियों वह लिखा हुआ है अगर मैं पीएचितरी की बात करो पीएचितरी का साइज होता है बड़ा जब बड़े साइज पर यह hydrogen जुरते हैं तो इनके बीच में ओल लेडी बहुत ज्यादे गैप होता है गैप होता है तो यह क्या गरता है यह इस से lone pair को डिमांड ही नहीं करते तो यह वाला lone pair pure s orbital में होता है जबकि आपका जो ns3 का जो lone pair होता है वह hybrid orbital में होता है तो hybrid orbital के electron को easily donate किया जा सकता जैसे कि आप यह पर देख रहे हो इसका nitrogen का साइज छोटा तो इनके बीच में repulsion जाते होता है पोस्पोरस का साइज बढ़ा हुआ तो अब 90 डिग्री पर जो है चाहेंगे तो इनके बीच के क्या होगा डिस्टेंस बढ़ गया repulsion कम लग गया अब इस इस एंगल को बढ़ाने के लिए यह एस करेक्टर के डिमांड करते हैं जबकि एस करेक्टर के पास होता लौन पेर के पास होता तो लौन पेर को हाइब्रिड होना पड़ता है इस कंडिशन से इस्ट्रकली रिडिस्ट्रिबूशन के लिए मैंने आपको पहले कला तो मैंने यही चीज यहां पर ने सारी बताईए तो बेसी सिटी में कभी इलेक्ट्रों कॉनसप्ट नहीं देखे नाइट्रों पेर जा कहां से रहा है हाइब्रिड ओड़ विटल से या अनाइबर्ड यहां पे एलेक्ट्रों का कॉनसप्ट लगा देगे कि नाइट्रोजन की ज्यादा है नाइट्रोजन अपने पास इलेक्ट्रों को खीच के रखएगा इसलिए अन्दर गलात हो गया ना यह concept नहीं है कि लोन पेर जहा कहां से रहा इस बार में डेपेंड करेगा अगर लोन पेर अन हाइब्री और बिटल से जाएगा तो बहुत मुश्किल से जाएगा science NS3 is more basic than PS3 यह कोश्चस बहुत पुछा जाता है बच्चों ऐसे ही percentage as character से मैंने आपको acidity का भी बताया था कि जैसे कि हमने होता है कि यह यह compound बहुत ज्यादा acid होता है यह वाला compound आपका बहुत ज्यादा acid होता है जितना percentage as character बढ़ा क्योंकि यह sp-habidization आया percentage as character बढ़ा acidity बढ़ी यहाँ पर percentage as character कम हो क्योंकि sp2 है तो 33% रह गया तो acidity क्या होगे decrease होगे वेटा तो यह acid line is more acidic थो हम बोल सकते हैं कि जो percentages character है जो character निकाल रहे है bond का तो वह यहां भी help कर रहा है ड्रेगों कंपॉंड क्या होते हैं चलो ड्रेगों की बात करते हैं थोड़ा सा application ड्रेगों का आ में कौन आते हैं फोस्पोरस आते हैं सल्फर आता है यह side atom should be small hydrogen को हम consider करते हैं मैंने जभी hydride बोला था आपको एक्टरण पे lone pair should be present on the central atom central atom पे lone pair होना चाहिए और hydro और क्या होना चाहिए बाकी की small होना चाहिए side side तो यह PS3, AS3, Sb3, BS3, SS2, SE2, PS2 all are drags में आते हैं compare the bond energy अगर हम इनकी bond energy को compare करें जितना s percentage कम होगा उतना bond angle कम होगा simple सी बात है s percentage कम यह तो बहुत देर से पढ़ते आ रहे हैं simple SP, SP2, SP3 को यह आप लेकर देख सकते हो अगर किसी को कभी example निकाल लो s percentage कम होता जा रहा है तो bond angle कम होता जा रहा है तो अगर हम यहाँ पर देखें कि bismith का size तो आपका यह होगा, Sb का size यह होगा, As का size यह होगा, P का size यह होगा तो इसमें तो फिर भी थोड़ा सा repulsion मिलेगा, इसके hydrogen में तो बिलकुल repulsion नहीं मिलेगा, क्योंकि gap हो जादा है, यह तो फिर भी थोड़ा सा S-caracter की demand कर सकता है, यह bond फिर भी थोड़ा से S-caracter की demand कर सकता है, लोन पेर से, तो यह तो बिलकुल भी नहीं करेगा, As the size of the central metal is increasing the repulsion between hydrogen attaching decreases, तो decreases हो रहा है, so less requirement of S-caracter है, similar the bond angle, smaller the bond angle, तो जो bond angle का यहां पर order आपका हो जाएगा, तो bond angle का order आपका हो जाएगा, कि BIS3 का सबसे कम, PH3 का सबसे ज़्याद है, I think उपन ने bond angle पूचा था, मैंने वहाँ पर bond energy या कुछ और ट्रम मैंने पढ़ा था, S-corrector था, bond angle, ओक, ओक, bond angle लिखा है, compound or bond, bond angle यह था, वह सकता है, मुझे गलत करने मागा, bond angle लिखा है, ठीक है, तो मैंने पसाथ bond energy पढ़ा दिया था, जल्दो आजी में उसको, चला, आगे चलते है, percentage S-corrector applicable with orbital, देखो जैसे कि एक pure S-orbital होता है, यह pure S-orbital है, यह pure S-orbital ह जब यह S-P के साथ mix हो जाएगा, तो यह लोग थोड़ी सी S-orbital की, कोई 50% है, 50% P है, तो हल्की सी spherical आते होए, जैसे कोई चीज है, इस पेरिकल आते होगी, ही सही थोड़ी सी बढ़ी होगी, बस वोई चीज बढ़ी होगी, S-P-2 होगा, यह और बढ़ी हो जाएगी, S-P- पी S-orbital है, 100% करेक्टर है, अब यहाँ से यहाँ तक की distance देखो P-orbital की, इस से match करेंगे, जब S-P आया, तो यह distance P-orbital से कम हो गई, S-P-2 की यह distance बढ़ गई, और S-P-3 की तो distance सबसे ज़्यादा बढ़ गई, तो हम कहेंगे, जैसे-जैसे S करेक्टर बढ़ता जा रहा है, distance, bond angle भी बढ़ेगा, और even आप देख रहे हो कि S-corrector is decreasing, S-corrector यहाँ पे decrease हो गया, यहाँ पे 50% S-corrector है, यहाँ पे 50% S-corrector है, यहाँ पे 25% S-corrector है, जैसे-जैसे S-corrector decrease हो रहा है, bond length is increasing, जैसे यहाँ पे बिल्कुल भी S-corrector नहीं था, तो bond length सपचारता हो, हम इसकी इस से तुलना करेंगे, P-orbital से हम तुलना करेंगे, S-P, S-P2 and the S-P3 की, ठीक है, तो S-corrector के inversely proportional होती है, bond length, दूसरा, electron जो देखी जाती हो, central atom की देखो गया, पहले central atom की देखो गया, और जब हम S-corrector की बात करेंगे, तो side atom पर भी आएंगे, मतलब जब हमके bond angle की बात करेंगे, तो side atom पर भी आएंगे, अब आप given orbital में side atom के electron को सबसे ज़्यादा वो खीच के रखेगा, जिसके पास S-corrector होगा, माल लो कि यह atom है, जिसके पास S-corrector जितना ज़्यादा होगा, side के atom के electron को सबसे ज़्यादा वही खीच के रखेगा, जिसके पास जितना ज़्यादा S-corrector होगा, वो क्यो होगा, simple सी बात है, उस S-corrector यह electron कीच के रख रहा है, यह electron कीच के क्यो रख रहा है, क्यों की S-corrector ज्यादा है, जितना bend चोटा होगा तो उतना central atom उसcję और electron की थ्यान दिया जाए में एक arm की बात न करें सिम्पल central यह nucleus के पास होता रहा है तो इसलिए ये electron को बहुत तेजी से कीच के रहstवार तो सबसाद तो इसकी पाही जाएगी इसकी पाने के बाद में sp की पाही जाएगी उसके बाद sp2 की पाही जाएगी सब सबसे कम एलेक्टोरी, प्योर प्यॉर्पी और्विटल की तो यह चीज आपको ध्यान लगतने है, प्योर स्वर्विटल की सबसे जादे होती है यह थि जी तो यहां पर बाट आजाती है, तो यहां पे बॉन्ड एनरजी की बात आजाती है, तो वही Christmas है, पहले लेपिंग हमने पढ़ी थी वो तो मानेंगी मानेंगे बट अब इतना ध्यानक ना अगर कहीं hybrid orbital के energy आ जाए कहीं पर किसकी आ जाए hybrid orbital के नहीं तो hybrid orbital की जो energy होगी उसको हम पहले priority देंगे कि यह रिक्तम अन-hybrid orbital से तो मतलब अगर कोई आपसे पूछे ना लगेगी SP है और एक P orbital है यह ना P orbital है और एक SP orbital है किसकी बोन्ड एनरजी जादा होगी तो बोन्ड एनरजी SP hybrid orbital की हमेशा बोन्ड एनरजी जादा होगी अब उसके प्योर P orbital यह प्योर S orbital से लेकिन यह बात तभी तक सच रहेगी यह बात तभी तक सही मानी जाएगी जब उसकी N value सेम हो N value सेम का मतलब क्या है कि जैसे कि हमने आपको पहले एक दिया था जैसा 1s 1s है और कोई आप से पूछले SP भई P होगा तो OBS है तो 2P का तो कम से कम होगा ही होगा एक तो mentioning नहीं कर रखा है यहां पर mentioning करना चाहिए था ठीक है बनाने के लिए minimum रुका 2P तो होगा लेकिन 1s 1s है तो 1s 1s की जो overlapping होगी वह ज्याद होगी SP से मैंने क्या कहा सबसे पहला आप क्या देखोगे ओडर तो आप देखोगी देखोगे एंड की वैल्यू तो पहले से देखते आ रहे वो तो देखेंगी देखेंगे बस hybrid orbital को वहां priority देखेंगे जहां n की वैल्यू मरावर हो तो hybrid orbital को हम unhybrid orbital से पहले priority देखेंगे ठीक है आई योप यूर गैट जैसे की नीचे यह आपको केस दे रखा है यह पहली priority तो आपकी यह हो गई है आप गई होग़के सबस्ता दोन हों तो बच्त को आ यहां पर ड़िसा लगा देंगे यहां पर किलीर किया कि श्रवार सकता है तो rouge को नहीं सब्से नीचे बनस्पनस्वर सब्सें बस्त सब्सें और टो्म जालिगे जब एन key value स वी。 तो अब क्न सा घो ।ार्बविट्र जब सब्यारिक्टिमान। कि यह कॉंसेप्ट आपने बहुत अच्छे से चीखा होगा बच्चों को बहुत का निफीन होती है यह तो यह कॉंसेट मैंने बहुत ही अराम वहत अच्छे से बनाया है अब ऐसे ही मती लोंपेर आप लोंप यूजे डूबाक किस मेधा पसंद रहा था लोंपेर को तो स औरbeटल से प्यार है, to såou औरbeल से प्यार है तो हम बोल सकते हैं कि जो भी बोन्ड अपने चीज़ बताओ कि यह कोई multiple बोन्ड बनाना है यह कारवन से कारवन एक बोन्ड अब दूसरा बोन्ड कब बनेगा जब जितना बोन्ड चोटा होगा जितना बोन्ड यह चोटा होगा तबी तो multiple double bond और अच्छे से औलैप करें के भी तो कहते है झाल्ट हो जाता तो be friendships कम उजाते है तो जितने मॉल्टिपल बॉन्द बन आइंगे तो 's प्रकी होगी है झाल होते यह वात से योंटिपल बॉल्ट हो गया या सेंडल एटम तुमने उपर पढ़ लिए थी सेंडल एटम पर कैसे देखने हैं अब साइड एटम यह कोई एक एटम है यह दूसरा कोई बी एटम है यह चाहता है भी मैं इस इलेक्टोन को अपनी तरफ खीच के रखो यह इलेक्ट्रो नेटिविटी का सकती प्रिद्यतर करना अब यह एलेक्ट्रोन को कब खीच के रखेगा तियत अब खीच के रखेगा जब यह लेंथ जाद होगी यह लेंथ कब जाद होगी जब इसमें एस करेक्टर कम होगा इट मींज जो साइड का इलेक्ट्रो नेगेटिव एटम है वो यह चाहेगा कि इसमें एस करेक्टर ना करने में आप अपने पर प्राउड करने वाले कि आपको यह concept समझना आया चलो इंद तीनों को compare करते हैं यहां पर question है जिसमें आपको compare करना है यह थीटा 1 थीटा 2 थीटा 3 किसका bond angle ज्याद होगा ओला यहां यहां पर पी करेक्टर बढ़ा तो यह bond angle कम होगा के नहीं होगा एक तो ठीटा 2 सबसे कम पाई जाएगा यह एफ करेक्टर कह रहा है भी मुझे तो नफरत करनी है मुझे नफरत करनी है किस से एस करेक्टर से तो इसका तो आइडियल बोन अंगल हो गया तो एक आइडियल हो गया विससे compare कर लेंगे क्या तो इसका आपका आगया थीटा 3 सबसे ज्यादा थीटा 1 थीटा 2 और इसका सीधर एक्जांपल वस्वहीं से निकल के आता है कि इलेक्ट्रोन नेगेटिव एक्टम अंदर लोन प्यार और यह तो आइडियल एक जोमेट्री है आइडियल जोमेट्री तो 109 होगा अब इसी के बेश पर आप compare कर सकते हूं यहाँ पर मैंने आपको आंसर भी दिया है ठीटा 3 ठीटा 1 एंडर ठीटा 2 अब इन तीन एंगल को compare करना है एक ही compound के CH2 F2 है यहाँ पर इन तीन एंगल को हमें compare करना भी इन में क्या होगा कौन सा एंगल क्या होगा ठीटा 1 ठीटा 2 ठीटा 3 अब जड़ा यह सोचते हैं इन दोनों बॉन्डों में S करेक्टर का त्याग कर रखा है क्योंकि यह hate करते हैं side atom S करेक्टर को तो यहाँ पर P है इन दोनों बॉन्डों में P सबसे ज़्यादा है अगर मैं इस bond को A इस bond को B इस bond को C और इस bond को D नादू तो A और B में P करेक्टर जादा पी करेक्टर जादा है तो ठीटा कम होगा कहीं ना कहीं कम होगा किससे कम और फोड़ा होगा तो इन दोनों बंडों में आया होगा है इस में सब्सक्राइब कितना प्यारा कोश्चन था कैसे हमने उसको उडा दिया ठीक है अच्छा यह जो concept हमारे लगते हैं यह nvpr के सामने फेल हो जाते हैं एक concept हो रहाता है nvpr नोन बोंडिंग इलेक्ट्रों पेयर डिपरिश्चन इसके सामने देखते हैं इसको क्या है आरेंज दा ओर्डर ऑफ फोलो इंग लेंग अगर हम इन चारों को पहले तो समझाते हैं थोड़ी देर में पहले और भी कुश्चन हमारे सामने आगे इनका बोन लेंद्थ पूछ लिया है बोन लेंद्थ सेम आप एस करेक्टर के बेस्ट पर आप इस कुश्चन को कर सकते हैं जैसे कि सपोच की यहां पर एक फ्लोरीन है यहां पर दो फ्लोरीन है यहां पर तीनों फ्लोरीन इन तीनों फ्लोरीन का एस करेक्टर इसमें आगया जिसमें एस करेक्टर चला गया तो उसकी बोन लेंद्थ सबसे कम होगी देन दूसरा आगया देन तीसरा आगया यहां पर इसमें यहां पर बोन लेंद्थ का ओडर हो गया जहां बोन लेंद्थ आपका चला गया मतलब ज नहीं होता देखो यह मैंन करेक्टर नहीं होता यह मतलब बोल चकते हैं कि उसलों साथ निवाने वाला और भी होते हैं जब भी आप बोंड देखोंगे सबसे पहले हैं बेस्टे देन एनवी पी या देन बीस इपी या देन आप पर्सेंटेज अलगा वह यह भात अब ध्यान बॉल्ट लेंथ के और फेक्टर होते हैं अधर दैन परसंटेजिस करेक्टर शाइज जो फेट्टम बॉंड और तब परसंटेज़ करेक्टर रहता है यह बात आते हैं तो इससे पहले और फेक्टरों के बीस पीम नीचे स्टेडि कर रहे हैं हमने केवल एक एग्जम्पल compare the NN bond length भहिया यह NN bond length को compare करा रहा है nitrogen nitrogen bond length अब simple सी बात है कि यहां पर आपका NN YF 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 are you getting my point or not? इस bond length को यह compare करा रहा है यह चारों के चारों fluorine S orbital से hate करते हैं तो इनका जो S character होगा वो इस bond में आ जाएगा जैसे जैसे इस bond में S character आएगा वैसे वैसे इनकी जो distance काम होगी तो N2F4 की ही जो distance होगी bond length होगी NN bond की वो कम होगी जैने N2H4 तो कितना प्यारा question था अब यहां पर order of O bond length OO bond length का order पूछ लिया OO bond length का order पूछ लिया तो इसको हम यहां पर correct कर देते हैं OO bond length का simple OO FF तो यह तो दोनों का यहां पर आप hybridization भी देखोंगे that is SP3 that is SP that is SP2 यह उल्टा लिगा इज इधर आएगा तो इसका जो सही होगा इसको ठीक कर लो आप यहां पर C2F6 की bond length सबसे जादे होगी then C2H2 और F2 की bond length होगी और सबसे कम bond length होगी C2H2 की अर्यूटिक माई को नोट सबसे कम bond length होगी वह होगी C2H2 की यह ध्यान रखना है आपको अर्यूटिक माई को यहां पर आप सबसे पहले hybridization को देखोंगे hybridization के बाद ही तो जब hybridization सेम नहीं तो आप S character देखोंगे तो यहां पर S character क्या हो गया सबसे कम hybridization के सबसे ज़्याद है S character तो सबसे कम bond length ही किया गई हम S character तब देखेंगे जब hybridization हमारा सेम आ रहा होगा CS3 F CS3 CL में आपको bond length आपको compare करने है आप बच्चा कह गए फ्लोर किस की bond length C F की bond length C CL की होने बच्चे हम पर हिजाब लगाएगा तो S character होगा यह तियाग देगा electron को तो यह जादे नहीं यहां पर हमारा size आ जाएगा ठीक है और भी मैंने का atom का size bond order and the S character तावाएगा आपको bond order मतलब वहीं ठीक है तो hybridization से आ गया है यहां पर bond order SP था तो bond order नहीं होते तीन था दो था एक था तो size of atom को सबसे पहले priority देनी है इसलिए इसकी जो लेंट होगी सबसे जाद होगी देन आप bond order को priority दोगे सबसे लाश्ट में परसेंटेज कर्टों को दोगे आपको केबल आदे घंटे में कितना material कितना productive class आपको deliver की जा रही है यह lecture इतने बिल्कुल एकदम आपको सटीक इफ्रेक्टिव आइसिंक नहीं मिलेंगे आप जाओगे बहुत ठाब करोगे यूटूब पर mostly क्या होता है कि किसी ने पांच लेक्ट्चर बना दिये बाद के मैं यहाँ पर आपको complete lecture दे रहा हूं बिद material दे रहा हूं बिद effective study के साथ दे रहा हूं ठीक है एक new systematic way में आपको सारे के सारे lecture दे रहा हूं आप सुन भी रहे हो आप पड़ भी रहे हो जो बोल रहा हूं वो लिखी भी रहा है ठीक है तो वह CS3CVR की भी आप बोल रहा है त सबसे बढ़ रहा है और सबसे कम आपका ड्राइगों को आप पहले हैं लेकिन कुछ जगह NBPR का जिकर मैंने उपर किया था तो NBPR क्या होता है कि आपको जब आप BACPR लगाते हो तो लोन पिर का इंका रिपल्शन लगता है लेकिन जब NBPR होता तो साइड एटम के लोन पि कर स्कूल के इसने की जो क्या तो साइड एकम होना चाहिए वह थर्ड पीरियड करना चाहिए उस 거야 होना चाहिए बल्की होना चाहिए थर्ड पीरियड करना ओना तो इसकी तरह बल्की होना चाहिए liked c2h5 बɬसी dosically तो लोन पեान नहीं इस पर लोन प्ralड हुए तो वह अग वहूँ इन २रलब टन से जादा है सब्सक्राइगर तो ये वी आपका इसका बोन्ड एंगल लग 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 एक सो बारे क्या स्पास होगा तो मतलब एक जन्नल बोन्ड एंगल से भी ज्यादा पहुंच जाता है कि लिए एकदम मैं यहीं बतानी कि आपको कोशिस कर रहा था जब आपका सेंटल एटम सेकंड पीजेट का हो और थार्ड एटम कोई पीएचो सीटू एच्फाइवो टरसरी ब्यूटाइलो या कोई ऐसा हो किलोरीन ब्रोमीन आरदिन जाज़ा जिस पर लोन पेयर हो तो वहीं चीज़ में पास बात यह है कि जब वह रिपैल करते तो SP2 में खुद बहुंड अंगल हो तो यहां पर आपका बहुंड कर जो होना चाहिए अंगल 109 में तो SP3 आपका कर्षा है कर दो यह इसे नहीं लगेके जब उपर वाली कंडिशन होगी तो … यह त्ही पर नहीं लगेगा यह ध्यान लगे किसी भी कमपाउंड को जब सब से पहले आप उसका एंगल निकाल लोगे तो खुंची थीरी तो अंगिज़ी पहले लगा और सबसे पहले तो हार् वो अच्छे से समझ में आई होगी कि कब हमें किसका एंगल क्या बताना है पहले हाप आते हैं कोशन आप जैसे तीन यह कंपाउंड पूछ लिया कि इन तीन कंपाउंडों को आप अरेंज कर दोवाई साथ एंगल तो देखो यहां पर दो लोन पेर हैं यहां भी दो लोन पेर हैं यहां भी दो लोन पेर है तो पहले तो यह देखो कि इनका सबका ह्व इस सबका SP थिरी है है फ्रयतिं के वेसे पर हम इसको नहीं कर सकते लिए लेकिन पर दीखे कि यहां पर लग रहा है तो यह सबसे बड़ा होगा तो यह सबसे बड़ा होगा तो यहां पर क्या होगा प्रक्टर आपका बढ़ेगा जो ही बड़ जाए गा तो इन दोने बोंड के बीच के एंगल पर दिया है कर बोंड एंगल कैसे देखते हैं उसके प्रसंटेजी को देखो गे ठीक है उसके बाद अप आप NBPR को देखोगे, then आप BACPR को देखोगे, then आप percentages करेक्टर देखोगे, ठीक है, तो अब लोग, अब BACPR में आपको कैसे देखना है, BACPR में जो loan pair, loan pair repulsion होगा, उसको सबसे पहले priority, then loan pair, bond pair को priority, then bond pair, bond pair को priority, ठीक है, लेकिन यहाँ पर एक चीज का भी ज्यान नखना है, जब आपके सामने ये case पढ़ जाए, तो यहाँ पे bond angle, अब आपको कैसे loan pair को पहले priority देखो, loan pair और triple bond अगर हो, तो triple bond का repulsion जादे माना जाएगा, तो इसका repulsion सबसे जादे माना जाएगा, इसलिए theta 1, जब double bond और एक loan pair हो, तो इसका repulsion दूसरे नंबर पे माना जाएगा, जब आपको ये तीटा थी रही, फिर ये आपका theta 2 आगा, theta 4 आपका ये रही इसलिए यहाँ पर hybridization सेम है, और देखो सबका hybridization ये भी SP2 है, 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 तो उस case में triple bond का repulsion सबसे जादे माना जाएगा, देन आपका loan pair का repulsion माना जा ज्यान रखना है, तो हम पहले से बात करते हा रहे है, hybridization सेम हो, और here is the given compound of the bond angle, ये CH2, CL2, तो मैंने आपको बता है, कि CL2 ये F क्या करेगा, हेट कर देगा, तो यहाँ पर क्या हो जागा, पी करेक्टर बढ़ जाएगा, यहाँ पर पी करेक्टर कम रहेगा, S करेक्टर are you getting my point or not, जब भी BACPI theory लगेगी, तो lone pair देखेंगे, कोई electronic side atom नहीं देखना पहले, पहले आपको क्या देखना है, lone pair देखना है, ठीक है, जितना ज्यादा number of lone pair, उतना ज्यादा repulsion, उतना ही कम bond angle, like NS3, H2O, H2O में 2 bond angle होते हैं, तो यहाँ पर angle 104 चला जाता है, NS3 में 1 bond angle हो तो bond angle 107 चला जाता है, clear एकदम, अब जैसे यह आ गया, arrange the compound, arrange the given compound in the order of the bond angle, bond angle के order में देखो, यह drag हो गया, drag हो तो सबसे कम, यह SP2 हो गया, यह SP2 हो गया, यह SP2 हो गया, यह दोनो SP3 हो गया, तो BF3 का bond angle सबसे ज़्यादा हो गया, क्योंकि SP2 है, S character सबसे ज़्यादा है, PS3 सबसे कम हो गया, यह बात भी clear है, NS3 और H2O दोनो SP3 है, दोनो SP3 है, NS3 में एक loan pair है, H2O में दो loan pair है, तो सिंपल सी बात है, जहाँ दो loan pair होगा, तो वहापर ज्यादा रिपल्शन होगा, तो NS3 का bond angle उसके बाद, और सब बीच में क्या जाएगा, H2O जाएगा, सबसे कम PS3, यही आपको order मिल गया, यही चीज़ में आपको सिपाई है, यहाँ पर लिखा हुए, among the above BF3 है the highest bond angle, और PS3 ड्राइगो compound है, तो उसका bond angle सब से कम होगा, अब NS3 को और H2 को compare करेंगे, तो BASPER के basis पे compare करेंगे, H2 is more loan pair than NS3, more repulsion between loan pair and a loan pair, and the similar, smaller bond angle, because bond pair are pressed due to the repulsion, यही आपको lecture बहुत अच्छे से समझवाया होगा, and in the given compound in the correct order of the bond angle, आप कहरा वाई सब इन compound को correct order में लगा दो bond angle के है, यहाँ पर H2 दे दिया, यहाँ पर CH4 दे दिया, OCL, तो देखो यह दोनों case NVPR के आगई, आपको पहचानने पढ़ेंगे, NBPR का जो bond angle होता, सबसे जएदे होता, अब इन दोनों में भी compare करेंगे तो यह ज़्यादा भलकी group है, तो इसका bond angle ज़्यादा पाया जाएगा, तो OC2H5 ज़्यादा भलकी है, जो जितना ज़्यादा भलकी है, उतना ज़्यादा bond angle, अब इन दोनों में compare कर दे तो यह ideal hybridization है यह loan pair तो lone pair आपको repel कर देगा, यह ideal तो ideal वाले का सबसे ज़्यादा होगा, ideal वाले का सबसे कम किस का होगा, पिटा,ajatwood होगा, यह order आपको यहाँ पर दिया हुआ है, ideal वाला यह आगिया, यह ideal से भी ज़्यादे चलेगें दोनों के दोनों में बिज या लग रहा है, यह तो पैसिंपल को पहला पर पहले का श्याच्य को समझ आज हो दोनों में तरह किसका बोंड एंगल जाते होगा टी टावन का या थीटा डू इंगल किसका बांड ऑन फ्सक्राइब तो सिंपल यहाँ पर रिपल बॉंट रिपाल जाए तो नीचे की तरफ आए तो ठीटा 1, ठीटा 2 ठीक है अगर इस में compare करेंगे तो, ठीटा 1 यह नीचे की तरफ रिपेल करेंगे, क्या होगा ढिएगर था ठीटा 1 108 है तो, यहाँ पर कितना हो जाएगा एक सो सोले के असपार जाएगा क्यों हाँ पर डबल बोंड करें रिपल्चन लग रहा है आई हो इतनी बात आप समझ रहेगा है चलने आगे और इंगल के ओडर में कह रहा है देखो की सीएफ फोर कि जा आइडियल के लिए कोई लूण पेल नहीं होना चाहिए चारो एक ज्यासे होने चाहिए तो यह अइधियल हो गया अब यह भी होगा यह लौन पेल आजाएगा इससे कम हो जाएगा इस पर दो लौन पेल झांगे के विकाम हो जाएगा वच्छा ओए अप only pair अब इस को compare करेंगे एच टो से एफ देखो सी एफ-फोर तो सबसे जादे हो गया एए इनस थ्री पर एक लों पेर दूसरी नमबर पर आगे इन दोनों पर दो लों पर तो इन दोनों पर compare कैसे करना है ओफ के पास में F क्या है highly electro-native item है तो यहां से S character को क्या करेगा hate करेगा जब यह S character को hate करेगा तो यहां पे P character बढ़ेगा तो P character बढ़ेगा तो क्या होगा bond angle कम हो जाएगा तो इसका bond angle सबसे कम हो गया आई हो कि आप यहां पर इतना समझाओंगे क्लियर एक्दम ऐसे यह theory नीचे side item को लेकर करके समझा रखिए कि more bond angle ठीक है क्योंकि board angle क्यों होगा bond angle का P character तो वो theory भी हां पर समझा रखिए है ठीक आलग इसकी जोगत नहीं पड़ेगी तो मैं आपको बस इतना बजाना चाहता हूँ priority order चेक करने का आपको priority order क्या है सबसे पहले आप hybridization चेक करोगे then आप NBPR चेक करोगे NBPR में इसका size बढ़ा होगा उसको पहले priority दोगे BACPR में number of loan pair को ठीक है आप पहले इस formula को priority दोगे triple bond single loan pair number of loan pair को priority दोगे central atom electronically body bond angle बढ़ेगा side atom electronically body bond angle घटेगा BACPR में priority order follow करेंगे ठीक है और सबसे लाष्ट में आज आएगा percentage as correct जब ये सारे factor में से कोई factor में ना लगे सबसे बाद में आएगा percentage as correct ऐसा ही एक example हम यहाँ पर देख लेते हैं बहुत ही प्यारा example है ठीक है तो इस example को आपको करना इसको आपने किसके short notes की तरफ चलते हैं हम आपको short notes से भी लेकर के पढ़ा रहा है हमारे short notes में क्या क्या लिखा हुआ है तो उस चीज़ पर प्रिकाश डाल लेते हैं आपर हमारे short notes में strength of overlapping hybridization, drag, percentage as correct ठीक है यह सारे factor हमने अभी अभी आपको बता है यह factor हमने आपको होता है यह factor हमने आपको होता है less यह भी बता है bond energy यह factor भी हमने देखो आज भी डिसका अब देखो next lecture में जब आ जाएंगे तो हम और रियक्टोन species से यहां से आ जाएंगे अब यह तक हमारे जो lecture हुए है यह तक हमारे साथ lecture और नोस्ट हो चुके है साथ lecture की केवल तीन सिलाइड है हमारे पार सोफ note में एक दो तीन चार सिलाइड है साथ lecture केवल चार सिलाइड है माँ किया रखे है आप concept वहाँ से पढ़ो वो note आपको provide में करा दूगा उसके बाद में आप ही सोफ note आप एक बार जरूर देखो आप कभी दी भूलोगे bonding ठीक है guys I hope आपने बहुत अच्छे से enjoy किया होगा आज का लेक्चर ठीक है और मेरे को बहुत अच्छा लगा आप लोग इतने मन से पढ़ रहे हो एकदम ठीक है आप मेरे देख रहा हूं कि अच्छे views में यहाँ पर ले रहा हूं आप लोगों के ठीक है तो ऐसे ही व्यूज बने रहने चाहिए बाकि यह लेक्चर्स मिल्कुल फिरी हैं आप वीडियो को शेयर जरूर करें जतना जादर जाद ग्यान बढ़ने से आप दूसरों का ग्यान बढ़ने से भी आप लोगों को दौए मिलती हैं दौए मिलते तो आप लोगों का एक्जाम जल्दे निकलता है इसी किस अपने अपनी बारी को बिराब देता हूं भाई टेक केर